इसलिए सभी हमारे खिलारी को कली हमने बता दिया था और सबसे पहले तो मैं गुरूप C और गुरूप D के सभी टीम और टीम कैप्टन्स और टीम प्लियर्ज ने जो कॉपरेशन दिया है कल जब चार ओवर का बोला है समय की पाभंदी और मर्यादा के हिसाफ से एक भी औब् सब्सक्राइब को यही बोला सर कि यस आप आगे बढ़ो समय का प्रोब्लेम है हम अमारे साथ में हैं आप जैसा चाहो और कुछ फ्लियर होने तो यह भी बोला चार ओवर नियोंगा तीन ओवर में भी खेलेगे लेकिन आप बस मैच शुरू कीजिए आप हमार कोई भी आप को प्रोब्लेम नहीं होगी हम हमारे साथ में हैं थेंक यू सो मुझ गुरूप सी और गुरूप डी एक मिन तो तैंक ये सो मच विवान भाई, कल का दिन बहुत ही अच्छा रहा, जो शुरुवात की गई हमने, जो हमारी जो पारंपारिक शुरुवात है, उसी के तहट हमने सारी चीज़ों की शुरुवात की, रिभिन गाठ कर सबसे पहले तो हमारी टाइटल पार्टनर, कोमल हमने, उनको कोटी-कोटी प्रणाम करके, और उनके पूरे परिवार के साथ हम हमेशा रहेंगे, यही वादा किया, इसके बाद बगवान जी की पूर्जा अर्चना करके, हमने पहले मुकाबले की शुरुवात की, कल ठीक 9 बजे, और कल ठीक 5 बजे सारे मुकाबले समाप्त हुए, लेकिन कल जिस प्रकार से कमिटी ने पूरी तरह से काम किया, कार्य किया, विकरान भाई, विवान भाई, विशाल जी और पूरी फामिली, तो उसमें ये डिसीजन लिया गया, कि हमें 5 ओर के मैच अगर खेलने पड़े, तो हमारे 10 मैच कम्प्रीट नहीं हो पाएंगे, हमें जो प्री कौटर फाइनल मैच थे हम वो खेल नहीं पाएंगे, इसे ये डिसीजन लिया गया करल इवनिंग को, और उसके लिए मैं सदस्यगण का है, हर एक महानुबोगों का है, हर खिलाडियों का हमारे परिवार के सभी सदस्तों का मैं दिल से आभार व्यक्त करता हूँ, कि आपका इसी तरह का प्यार, आशिरवाद और साथ अगर बना रहे, तो अहिंसा ग्रुप के माध्यम से हम और अच्छी अच्छी टर्नामेंट्स आपके सामने प्रस्तुत कर सकते हैं, तो थैंक्यू सो मच्छ, फिर से एक बार आप सभी दर्शों का जो अभी अभी हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़े हुए है, उन सभी दर्शों का मैं स्वागत करता हूँ, कोमल कप 2019 सीजन 3 में, अहिंसा कप दोरा अहिंसा गुरुप दोरा ये सारी चीजों का आयोजन किया गया है, कोमल कप का आयोजन किया जा रहे है, थैंक्यू अभी जी जी, तो चलिए शुरू करते हैं, इंतजार की गड़ी खतम, सावलता स्पार्टन्स के कैप्टन और लुनावा के कैप्टन को टोस के लिए में ड आपका हर्दिक, हर्दिक स्वागत है, स्पार्टन्स, सावलता स्पार्टन्स, एंड लुनावा के कैप्टन का हर्दिक, हर्दिक स्वागत है, आई, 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 गुड मॉनिंग, गुड मॉनिंग, गुड मॉनिंग, जैहिन सर, जैहिन, आजकल गुड मॉनिंग का जमाना चला गया है मैं भी और मेरे कहीं सारे दोस्ते लोग भी हम गुड मॉनिंग इसको बेक्स एलिमिनेट कर दिया है अब पहला मेसेज करेंगे ना दिन का तो जहीं टाइप कीजेगा यह आज की नई स्टाइल है नई ट्रेंड है चलिए हम टॉस का बॉस निशी मैड केर ह तो इसी वीच लुनावा के कैप्टन ने लुनावा की टीम ने तोस जीत लिया है और उन्होंने निर्ने किया है गेंद बाजी का बुलिए पहले गेंद बाजी करके हम कम से कम स्कूर में इनको रोकना चाहते हैं और सामने आली ने अपने बहुत खास ही है वाज़ा हम एक अब फ्रीली खेलना जाते हैं कि लगेगे हमको कि हम एक आपस में खेल रहे हैं दूसरे के साथ थैंक्यू थैंक्यू चलिए तो लुनावा ने टोस जीत के सबसे पहले गेंद बाजी करने का निर्ने लिया है और चलेंज किया है सावलता स्पार्टन को पहले बल्ले बाजी करने का अभी जीत जी श्रीपाल भाई हमारे साथ है गए साल के हीरो श्रीपाल भाई आपको पहले बल्ले बाजी करनी है क्या सोच रहेगी और इस पूरे आयोजन के बारे में आपका क्या कहना है बहतरीन आयोजन किया हो गया है अपे हम चाहेंगे ज्यादा से ज्यादा र लेकिन क्रिकेटिंग परफॉर्मंस की जादा बोलती है, सो बहुत बहुत कॉंग्राजुलेशन्स श्रीपाल भाई टीम लुनावा के कैप्टन, सो ये नेने लिया गया है, लुनावा ने टॉस जीता है और उन्होंने पहले गेन बाजी करने का नेने लिया है, आमंतरित किया है, टीम सावलता स्पार्टन जिनको पहले बल्ले बाजी के लिए, तो ये हाल है, अब हम बढ़ते हैं विवान भाई के साथ, क्योंकि आज ठीक थोड़ी देर में हम मुकाबले की शिरुवात करने जा रहे, जिस प्रकार से कल सारे मैच खेले गए, सभी टीमों ने सबसे बहतर, अगर सर रहा, तो कल फील्डिंग का रहा, जिसमें सभी टीम्स ने बहुत बहतरीन फील्डिंग की, ये जो एतियासिक ग्राउंड है, प्रभोधनकर, ठाकरे, क्रिडांगन, इसमें क्रिकेट खेलने का एक अलग मज़ा है, कई सारी बड़ी परत्यों गिता होती है, इस बार हमें अनिल भाई और उनके साथ निलेश भाई, इन्होंने बहुत अच्छा सपोर्ट किया है, मारगदर्शन किया है, उनको फिर से एक बार मैं धन्यवाद करता हूँ आपके माध्यम से, आज दूसरा दिन है, और सभी जो हमारी प्रमुक दस टीमें है, वो पार्टिसिपेट कर रही है, ग्रूप C के फर्स्टाफ में मुकाबले होंगे, और उसके बाद दौपेर के सत्र में ग्रूप D के सारे मुकाबले होने है, सभी टीम के जानकारी के लिए फिर से एक बार मैं कहूंगा, कि चार ओवर के सारे मुकाबले है, चार गेन बाज आपको यूटिलाइस करने और तीसरा ओवर पावर प्ले होगा, जिसमें निर्धारित जो खिलाडी होगे, तीसगज डाइरे के बाहर, वो मातरत तीन होंगे, तो ये रूल्स है, बाके सारे रूल्स में कोई बदलाव नहीं, प्रो अक्षिन बिल्कुल अलाउड नहीं, कोई आपको वर्णिंग नहीं जी जाएगी, बॉलर डिस्कॉलिफाई हो जाएगा उस माच के लिए, और पाच रन पेनल्टी दी जाएगी, अगर उस नो गिन पर चौका लगा है, तो 5 प्लस 4 इस इकॉल टू 9 रन्स, तो ये जो दो एहम नियम है, उसके बारे में हम आपको जानकारी दे रहे, विवान भाई हमारे सार आपको कैसा लग रहा है कल से? ने रन आये है, वो रन काउंट किये जाएगे, so I kindly request you that please do not argue with the umpires and management committee, because rule is for one and all. नमबर एक, नमबर दो, कल भी हमने खेला, कल भी हमने कुछ तक्रिबन तक्रिबन पूरे दिन में 10 मैच पूरे किये है, एतिहासिक मैच किये है कल के, और सबसे पहले तो मैं ग्रूप A और ग्रूप B में, जो तीन-तीन टीम क्वालिफाई हुई है प्री क्वाटर के लिए, मैं उन तीनों छे टीमों को ग्रूप A और B को तहदिल से धन्यवाद देना चाहूगा और बधाया देना चाहूगा प्री क्वाटर के लिए, क्वालिफाई करने के लिए, दूसरी बात, आपको मैं एक बार, सावलता स्पाटन्स, सावलता स्पाटन्स और लुनावा के लुनावा के कैप्टन और प्लियर्ज एक बार, रून समझ लीजिए, सामने वाली जो साइड है, अगर आप डायरेक्ट मारते हो, पेड को लगके अगर अंदर आती है, तो आपको दोर के रन लेना होगा, पेड को लगके बॉल फिर से ग्राउन के अंदर रहती है, तो पेर को लगके वापस नीचे वाइट कलर का जो दीवाल है और उसके उपर जो ग्रील है, उसको अगर लगता है, तो फोर दिया जाएगा, पेड पेड अंदर है, बॉल इन प्ले रहेगा, तब आपको रन भागके लेना है, मैं फिर एक बार बता रहो आपको, जो सामने वा यहाँ पर जो लाइन है, यहाँ पर जो नेट है, यह बॉंडरी है, अगर कहीं यहाँ लगता है, मतलब इस तरफ अगर गेन लगती है, तो यह बॉल इन प्ले होगा, गेन लगकर अंदर आती, तो इट वी बॉल इन प्ले, आपको दोड कर रन लेने है, क्योंकि बॉंडरी किसी भी प्रकार से अगर आपको डाउट है तो अमपार के पास देखिए, अमपार जब तक डिसीजन नहीं देता है, आप अपना विकेट सुरक्षित रखिए और दौड कर जादा से जादा रन लेजे, यह बहुत इंपोर्टन रूल है, अभीवान सर, हम सेंटर विकेट पर करेंगे, पीछे की तरफ, on that side, वहाँ पे एक रन अल्रेडी डिकलेर जोन है, वो जहाँ पे ब्यू कलर का शेल्टर है, उसके बाजू में जो थोड़ असा मिट्टी और वाइट कलर के बैंचे परे हैं, वहाँ पे दो रन डिकलेर जोन है, अगर ओवर जादा चक किया है, इस क्वालिफाई किया जाएगा, बाकि हलका कुछ रहा, तो वन वानिंग के बाद में, वी विल, थैंक यू, थैंक यू सो मच, और अभी आपको कोई इशू है, तो प्लीज पूछ लीजे, येस, अगर किसी भी तरह से आपको कोई रूल्स के बारे में जानकरी प्राप्त करना हो, तो एक विकरांद भाई है, विवान भाई है, विशाल भाई है, एन आर, अंपार्स और अल्सो देर, चलिए हम रुक करते हैं, पिछ की हो, क्योंकि बहुत अच्छी पिछ नजर आ रही है, तो टीम फोटोग्राफ हो चुके है, श्री, टीम फोटोग्राफ सो चु रहे है, तो आउट दिया जाएगा, बिकोज बॉंडरी और 6 ये नेट के बाहर और ये है, तो आप यहां पे भी अगर लखके बोल आती है, तो 4 और 6 अगर नहीं किया जाएगा, आनी, आनी, अरे मतलब वोई स, वो ने आना किया, हाँ, यह वाली लाइन बॉंडरी है, तो यहां पर फोर और सिक्स होगा थेंक्यू, थेंक्यू सो मच थार्ड ओवर कंपल सरी पॉवर प्ले विवान भाई प्लीज आईए सेंटर विकेट पर चलिए हमारे साथ हमारे सब के बहुत ही चहीते जो आज पूरे भारत वश्च में जिनका नाम चल रहा है एक तो हमारे विपुल दाद है 70-70 स्पोर्ट से और इंसा ग्रूप के माध्यम से इस बार लाइव टेली कास्ट किया जा रहा है यूटूब चैनल पर तो थाइनक्यू फोर दाट बहुत बहुत शुक्रिया विपुल दाद हैं पूरी टीम जो डिजिटल स्कोर हमारे भावेश भाई और उनकी टीम BMS की तरह से ये सारे चीज़े किये जा रही है हमारे ग्राउंडा तक बहुत महनत कर रहे है जो कल शाम से हमने देखा कल मौनिंग से देखा बाल लेने के लिए भाग रहे है विकेट पर बहुत अच्छी महनत कर रहे है तोड़ी सी जो तैयारी है वो बस अभी कुछी देर में कंप्लीट होगी लाइन मार्किंग चल रही है निलेश भाई हमारे साथ पिछले कई दिनों से निलेश भाई ने बहुत अच्छा सपोर्ट दिया है और इस ग्राउंड पर टोर्नामेंट करना ये सबसे पहला तो बहुत अच्छा सपोर्ट रहा निलेश भाई का सो तैंकियो सो मच निलेश भाई एस अलवेस हमारे इस पूरी कम्यूनिटी के लिए जो अपने समाज सेवा के योगदान से सभी को प्रिवित करते ऐसे निलेश भाई वन सगेन अहिंसा ग्रूप की तरश से आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंकियो अभी जीट जी मैं फिर एक बार हमारे यूटूब से जो अभी अभी जुड़े है मैं सबसे पहले तो उनका अहिंसा ग्रूप कोमल कप 2019 में हर दिख हर दिख स्वागत करता हूँ अभी अभी हमारे बीच में सावलता स्पाडन्स और लुणावा का तोस हुआ जिसमें सावलता स्पाडन्स ने तोस जीत के सबसे पहले गेन बाजी करने का निर्नाई लिया है और लुनावा को चैलेंज दिया है बल्ले बाजी करने का चलिए मैं रिक्वेश करता हूँ सावलता स्पाटन से की यह मैच शुरू किया जाए अपने फिल्लिंग सेट करें और लुनावा के दोनों बल्ले बाजों को मैं पीछ पे बैडिंग के लिए बुलाना चाहूगा आपको सेकेंड इनिंग में बुला दे है फिलर फिल्लिंग के लिए बुला लेते है थोड़ी से मैंसे मिश्टेक हो गई है लुनावा ने गेन बाजी करने का निरने लिया है माफ किया मैं एक्स्रीमली सॉरी लुनावा ने टोस जीतके पहले गेन बाजी करने का निरने लिया है और वही पे सावलता स्पार्टन को पहले बल्ले बाजी करने का निरने दिया है सर आपने माफी मांगी ये बहुत बड़ी बात है लिए इन गल्तियां होती रहती ना सर गल्ती हो रहे इसलिए तो हम इनसान करके पैदा हुए ये तो हमारे भी मंदिर बनते ना इसके लिए सो कोई बात नहीं है लेकिन निलावा आपने टॉस जीता है आपको चार और पनरा म हारित आप हमको अच्छा सपोर्ट कर रहे है थैंक यू सो मच फॉर डैट और स्पेशली हमारे साथ जूड़ी कहे है राकेश भाई दो मिनिट आप दो क्या सब्सक्राइगे है इन बच्चों के लिए लुनावा टीम ये बच्चों के लिए पी जोरदार तालिया बजा है यार तांक यू सो मच यू ने चोटे, जाशे है यारन की स्मॉल स्टार्गे कांस लीटल स्टार्स उपलब्द हुआ है and these kids are so talented, हम देख रहे थे, उनके coaches है, काबिल coaches है, ध्यान दे रहे, यही सही हुमर है, coaching करने की, 10 साल, 12 साल के जब आप हो जाते हो, तभी से आपको leather cricket किलना बहुत important है, tennis cricket किलना बहुत important है, tennis cricket किलना बहुत important है, tennis grade से आपको bounce, पर उसो मैं देख रहे था, follow the blues, उसमें Virat Kohli को Sanjay Bangar प्राक्टिस दे रहे थे, tennis ball से, क्यों, क्योंकि tennis ball में इतना अच्छा bounce होता है, and उस bounce को खेलने के लिए, एक अलग हुनर की जरूरत होती है, undoubtedly leather cricket is the best form of cricket, but tennis cricket हा, आज पूरी दुनिया में बढ़ चड़ कर बोल रहा है, हमारे tennis star, कल हमने देखा, इ and everyone knows, over to you, Vivan sir, thank you, 8.47 हुआ है, अगले 3 minutes में हम ये match स्टार्ट करेगे, इसलिए मैं सावलता स्फार्टन से request करूगा, कि जल से जल लुनावा से request करूगा, कि अपनी जल से जल filling set कीजिए, और लुनावा के captain से भी ये request करूगा, कि समय की मर्यादा को ध्यान में रखते सावलता स्पार्टन स्कों में request करूगा, दोनों अपने बल्लेबाजों को opening के लिए wicket पे भेजे, कोमल कव 2019 season 3 का आज का दूसरा दिन, गुरुप C और गुरुप D में खिला जाएगा, सावलता स्पार्टन के captain और लुनावा के captain से request करूगा, कि अपना अतिरिक्ट खिलाडी, अपना अतिरिक्ट खिलाडी जल से जल commentator box में भेजिए, सावलता स्पार्टन्स और लुणावा की टीम के कैप्टिन से मैं रिक्वेस्ट करूगा कि अपने अतिरिक्ट खिलाडी आप जल से जल कॉमेंटेटर वोक्स में सेंट कीजिए अभी जी जी ओवर टू रही है तैंक यू सो मच विवान सर बहुत अच्छा दिन है कल के दिन हमने देखा तोड़ी बहुत डियू हमें नजर आ रही है लेकिन ये विदिन 10-15 मिनिट ये सारी चीजे परफेक्ली नॉर्मल हो जाएगी क्योंकि दूप बहुत अच्छी है पूरी तरह से मैदान में चारू तरफ दूप नजर आ रहे निलेश भाई एक बार फिर से सभी प्लेयर्स को रूल्स की बारे में बता रहे है हमारे सतीज जाद आ गए है वेरी गुड विपुल भाई अपनी जो में जो जिम्मेदारी है विपुल भाई क्योंकि कॉमेंटरी बॉक्स में जब विपुल भाई होते है विकास एंटीम होते है तो बहुत कमफिटबल फील है सारा स्कोर और अनलेजिस कितने गिंदों में कितने रंच चाहिए सनी हमारे जो स्कोरर है वो भी तोड़ी देर में आएंगे हमारे दोनों ही दी मोस्ट एक्सपीरियंस अंपार वी हैव इन मुंबाई क्रिकेट इस नन अदर दैन सूलेकान सर और शशी सर सो थैंक यू सो मच और कल्यानी सर हमारे साथ जोड़ेंगे सो थैंक यू फिर से एक बार हम तोड़ी देर में मैच की शुरुआत करेंगे हम हमारे टाइटल पार्टनर कोमल ट्रेडिंग कॉर्परेशन के बारे में बात करेंगे जो लगातार दूसरा साल है उनकी तरफ से ये टाइटल स्पांसर्शिप हमें प्राप्त हुई है इस स्पोर्ट के लिए एक ऐसी कम्यूनिटी को जो स्पोर्ट के माध्यम से एकतरिता आ रही है विवितता में ही एकता है तोड़ा शब्दों का अगर यहां से वहां हो गया तो पूरा अर्थ बदल जाता लेकिन एकता में ही विवितता है ये संदेश उन्होंने दिया और क अगर उनके शुबातों से हमने इस सीजन तीन की शुरुवात की है तो बहुत अच्छा लगता है जो ऐसे टाइटल पार्टन हमारे साथ जुड़े हुए है और हमारी यही कोशिश रही थी कि इस टाइटल का नाम इस कप का नाम कोमल कभी रखा जाए और टिकशन जी ने व इस जेम्स जुएलरी मिस्टर अमेश जी इनको भी दिल से धन्यवाद यह साल बहुत अची जर्जी डिजाइन की गई है और सभी प्लेयर्स बहुत ही अच्छे नजरा बिलकुल फेट है तैयारियां पिछले तीन महिनों से चल रही है सो थैंक्यू नाइट्रॉक्स अकंप में हमने जो मैन आफ दो माच की ट्रोफी दी जा रही है वो फ्लेयर की तरफ से प्रावजीत है टॉस का बॉस के हमारे जो पार्टर है वो है निशी मेड केर जिनके इस कोईन की चर्चा पूरे हमारे कम्यूनिटी में जा रही है सतीज़ा जो निशी मेड केर है यह जो काइ कोमल, यानि कि हमारे टाइटल पार्टनर, इनका कोई की एक तरफ जो लोगो बना गया है, एंड सेकेंड निशी मैट केर, सो यह तॉस का बॉस का कुछ एक यूनीक प्रेजेंटेशन इस बार आइंसा गुरूप के माधम से किया जा रहा है, सो इन सभी लोगों का मैं दिल से अभार वेक्ट करता हूँ, सीजन तीन में सबसे अच्छी बात है कि हम लाइव सारे माचेस देख पार है, विवन से राइए प्लीज आईए, बहुत ही एंसम है, मल्टी टालेंटेट परसनालेटी है, गाने लिखते है, यह भी बहुत अच्छे कैमेरा परसन है, लेकिन बाते बहुत अच्छी करते हैं, और लोगों का दिल जीतना यह इनकी रोज की आदत भन चिको, मैं फिर एक बार बता दू, दोनों टीम्स को 15-15 मिनित दिये जाएगे इच इनी के लिए, तो सिर्फ इतना आपसे एक काइन रिक्वेस्ट है, कि समय की मरियादा को ध्यान में रखते हुए, हमें यह मैच की शुरुबात करनी है, और बिना समय गवाई हर मैच टाइमली फि एक बार हम देखे, तो बहुत अच्छा ग्राउंड है, यहां पर बहुत सारे खिलाडी बने हैं, प्राक्टिस के रहे हैं, और मुंबई क्रिकेट का नाम बहुती बढ़ चड़ कर लिया जा रहा है, इसी मैदान से, यहां पर प्रोफेशनल टॉर्मेंट कहले जाते हैं, ल कुमल कप का यही एक सोच रहा है, अइंसा ग्रुप के बारे में अगर बात करें, तो यह तीसरा सीजन है, और हर साल जादा टीमें आ रही है, इस बार भी और जादा टीमें थे लेकिन हमने रिस्टिक्ट रखा है, सोला गाओ की बीस टीमों को हमने पार्टिसिपेशन दिय क्युक्कि हर एक टीम को जो मुकाबले खेलने हैं, वो बहुत important है, Vivan भाई, कुछ कहना चाहते हैं, Vivan भाई Vivan भाई टीम लुनावा प्लीज फील सेट करें लुनावा टीम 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 लुनावा and Spartans, over to you विवान भाई, thank you चारोवर का हमने थोड़ सा रूल चेंज किया है तो आप सभी ही से रिक्वेश्ट है कि इस रूल को समझ लिजिए ताकि कोई मैच स्टार्ट होने के बाद कोई प्रोब्लेम्स ना हो ना आपको ना ही कोई दूसरी टिम को ना ही हमको चलिए तो मैच शुरू करते हैं अहिंसा गुरूप प्रेजेंट्स कोमल कफ 2019 सीजन 3 का दूसरा दिन पहला मैच सावलता स्पादन्स वर्सेज लूनावा बॉलर नेम प्लीज वीरल श्ट्राइक पे हैं अक्षे नौन श्ट्राइक पे हैं दिपेंड चलिए तो अहिंसा गुरूप प्रेजेंट्स कोमल कफ 2019 सीजन 3 का दूसरा दिन एतिहासिक मैच पहला मैच स्पादन्स वर्सेज लूनावा एक शांदार आसमानी तोला देखना ही होगा और ये शांदार पहला सिक्स क्या शुरुआत हुई है विजित जी अज दिन की क्या शुरुआत हुई है यही शुरुआत हम अपेक्षित कर रहे थे कल भी जो पहले और में चौका लगा और पूरे दिन बल्ले बाजी का स्तर बहुत ही बहतर रहा तीकि आज की दिन की शुरुआत सिक्स सर लगा कर की जा रही है और सिक्स लगा है अक्षे ने क्या शांदार शौत आसमानी टोला कोई मोका नहीं दिया बोलर को फिर दूसरी बार एक हलका आसमानी टोला और यहां पे बोल बाजरु लाइंड क्लोस कर दी चार रंजर दिये अक्षे ने शांदार दहतरीन लाजवाब परी अक्षे की उच्चोका क्या बात है तिस्री मरतबा सामधा कर रहे अक्षे फिर लेक साइड में घुवाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन बल्ले से गेंद संपर्थ नहीं होई पाई और गेंद जा पहुची सीधा विकेट कीपर के हाथ में चौती मरतबा कवर की दरव घुमा लिया है फिल्डर तैनाथ एक ही रन से संपर्थ दूसरी रन की कोशिश कर रहे लेकिन नहीं अच्छा थो अच्छा कलेक्शन और एक ही रन से दोनों बले बाद संतूश रहेगे और अब आए श्ट्राइक पे दिपेंद स्कोर हो चुका है ग्यारा चार बल डिपेंद लेफ्ट हेंड़ बैस्वेन कल सिद्धेश भी सिद्धेश जो चानोत के प्लेयर थे वो भी एक लेफ्ट हेंड़ बैस्वेन थे मैं बताना चाहूगा कल उन्होंने तीन बॉल में तीन सिद्धेश जड़े थे वो एक एतिहासिक पारी खेली थी सिद्धेश ने और उसी समय पुरा मैदान का जो माहूल था देखने लाइक था शायद आप लोग ने यूटूब पे देखा ही होगा जब तीन बॉल में तीन छक्के जर दिये थे सिद्धेश ने चानोत के जो एक बहत्रीन ताडम तोड़ बल्ले बाज है सिद्धेश चलिए पांच भी बार मरतबा दोड लगा रहे है विरल और पहली मरतबा सामना कर रहे है दिपेंड पांच मिनिट का चार मिनिट का आपको समय है ध्यान दक्येए पांच भी मर्तबा सामना कर रहें लेफ्ट हेंडे बैस्मेंट डिपेंड फुल कोस बॉल कवर की दरग हुमा दिया है फिल्डर तेनाथ दोनो प्लेयर एक ही रन से संतूष्ट हो गए और इसी तरह से स्कोर बरता हुआ बारा रन पांच बॉल वाइट का इशारा अमपायर के दौरा बॉल को अक्षे ने जाचा पड़ा उनको पता था कि ये बॉल क्रीस के बाहार है तो उन्होंने इस बॉल से कोई छेचारी नहीं की और एक एक एक्षा रन तीन के खाते में एक शानदा स्ट्रेट ड्राइव शॉट फिल्लर मौजूद दो रन लेने की जरूर कोशिश करेंगे देखना ये होगा और आसानी से दो रन दोनों बल्ले बाजों ने पूरे कर दिये और इसी तरह से एक ओवर की समापती के बाद स्कोर हुआ है पन्रा रन पन्रा रन प्लीज आएक ओवर की समापती के बाद स्कोर हुआ है पन्रा बिना कोई नुक्सान बहुत एक अच्छी पारी खेली पहली ओवर की लाजवा बैदिंग अक्षे के दौरा और बहुत अच्छा सपोर दिया दिपेंड ने जितु भाई चलिए सामना कर रहे हैं डिपेन जितु का पहली मरतबा लेक की तरह घुमा दिया है फिल्डर तैनाद दोनों बल्ले बाजों को एक ही रन से संतूष्ट होना होगा एक पहारी बॉल अमपायर का इशारा वाइट गुमाना चाहा रहे थे लेकिन अच्छी रनिंग बिट्वीकेड दोनों बल्ले बाजों की और एक रन मिलता हुआ टीम को फिर एक बाद हलका अस्मानी टोला फिल्डर तैनाद सीधा फिल्डर के हाथ में जाए और दोनों बल्ले बाज एक रन से संतूष्ट बहरी किनारा लगा बॉल को और अंपायर का इशारा आया डिकलेर जोन में एक रन डिकलेर जोन में एक रन एक रएए जोन में एक रखना है एक ही रन से दोनों बल्ले बासंतूश्ट आखरी बॉल जीतू की स्कोर हुआ है 21 फीर एक बाहर बहुत ही बाहर के साइड बॉल अंपायर का इशारा वाइट इस ओवर में तीन वाइट आ गए तीन एक्ष्टा रन टीम को मिले है बल्ले बाजी टीम को मिले है दो वाइट आईए स्वारी आखरी मरता दोड लगा रहे है जीतू सामना कर रहे है दिपेन हलका सा कट किया मारने की कोशिश कर रहे थे लेकिन नहीं संपरगवा बल्ले से दोनों प्लेयर दोनों बल्ले बाज एक रन से संतूश्ट और इसी दर से 2 ओवर की समाप्ती के बाद स्कोर हुआ है 22, 23, 23 रन बता दू यह 3 ओवर पावर प्लेयर कंपल्सरी पावर प्लेयर है 23 रन बोला ना आपको मैं रिकरेक्ट किया, रेक्टिफाई किया सर मैं दो ओवर के समावति के बाद स्कोर हुआ है 23 सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी नुक्सान अब तक सावलता स्पाडन्स को नहीं हुआ है जो बहुत ही बहुत जी पॉजिटिव एक मैसेज है इस टीम के लिए दो ओवर बचे है पोवर प्ले ओवर बॉलर नेम प्लीज अश्वीन मैं रिक्वेश्ट करोगा कि जल से जल मैंच शुरू कीजिए हमें आज थोड़ा समय की मरियादा को ध्यान में रखना है अगला मैच खेला जाएगा गाउगुंदा राइजिंग स्टार्स वर्सेस तगदगार राइजिंग स्टार्स देखना है इन दोनों मैच में कोन राइज होता है और कोन राइजिंग स्टार बनता है चलिए अश्वीन पोलर प्ले की पहली बॉल सामना करे दिपेन गुमाने की कोशिश पले से संपर्त नहीं हुआ लेकिन अक्षेफ पहले ही वहां से रन नेने के ने निकल गएते और असानी से एक रन पुरा किया दोनों मैच में बाजो ने काफी बाहर बोल अंपायर का इशारा वाइट एक आस्मानी तोला कोई नुक्सान नहीं और दोनों बले बाज दो रन पूरे करने में शक्षम अक्षे ने स्क्वैले की तरह घुमा दिया है और देखना ये होगा बॉनरी चार रन की तरफ शानदार अक्षे का एक तारम तोर स्वाट अश्मिन को स्कोर हुआ है 31 रन बॉल तीन बॉल अभी भी पावर प्ले की तीन बॉल दोनो बल्लेवाज अक्षे और डिपेंड के हाथ में हैं देखना ये होगा ये चोती बॉल क्या रूप लेते हैं बल्लेवाजों के एक आसवानी तोला देखना ये होगा मुझे नहीं लगता कोई कैट पकरेगा यहाँ पे दोनों प्लेयरों में फिल्लरों में थोड़ी सी कन्फ्यूजन और इसी के बीच दोनों बल्लेबाजों ने दो रन पूरे कर दिये और कि दोनों फिल्लिंग दोनों बल्लेबाज एक रन पूरे करने में संतुष्ट लाश बॉल पौर प्लेय की देखना यह होगा कि दिपेन इस बॉल को पौर प्लेय की लाश बॉल को किस तरह से खेलते हैं और उसका कितना फाइदा उठाते हैं चलिए आखरी मरतबा अश्विन दोर लगा रहे हैं पौर प्लेय में सामना करें दिपेन उठाने की कोशिश की है देखना यह है और इसी तरह एक असानी सा कैच दिपेन का छोड़ दिया है जो बहुत बहुत नुकसान दायक मनीज माई ने एक कैच छोड़ दिया है और यह शायद इनको बहुत बारी नुकसान जहिलना परेगा अगर यह आखरी ओवर में दिपेन ने अपना असली चेहरा दिखाया तब लुनावा को यह आखरी ओवर भरी पर सकती है एक इजी कैच था सकोर हुआ है तीन ओवर की समावती के बाद थर्टी फाइव चलिए नौ बचकर आज मिनिट हुई है मैं बता दू तीन मिनिट आपके हाथ में है बॉलर टीम तीन मिनिट में ये स्कोर पुरा करें तीन ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर हुआ है थर्टी फाइव बॉलर्स नेम प्लीज मिथिल मिथिल परड़ नहीं पाए इस गेंद को उन्हें लगा कि ये बहुत बाहर है इसलिए उन्हें ने बॉल को छोड़ दी उन्हें लगा कि ये वाइड देगे बट अमपायर का कोई डिस्सिजन नहीं चलिए मिथिल ने पहली गेंद पुरी की है टपागीरा पड़ नहीं पाए डिपेंद और क्लीन बॉल के नाम पे डिपेंद घर जाते हुए दुसरी बॉल में मिथिल के अभी तक दोनो बॉल शान दार बॉलिंग की है मिथिल ने वाकई में तारिफे लाइक बॉल की है डिपेंद इस बॉल को पड़ नहीं पाए बल्ले से संपर्ग नहीं हुआ और गेंग गई सिदी ठकराई स्टम से चलिए तीसरी मरतबा प्लेयर का नाम बैट्समें किरती भाई किरती भाई ने लेक की तरफ घुमा दिया है फिल्डर तेनाथ असानी से फिल्लिंग की अक्षे रन लेना चाह रहे है लेकिन एक ही रन से दोनों बल्ले बाद संतूष्ट और इसे दर से स्कोर बरता हुआ 36 रन आखरी तीन बॉल इसी निंग की एक छोटा आस्मानी टोला मिथिल मौजूद और दूसरा बड़ा जटका अक्षे के नाम पे चांदार बॉलिंग मिथिल के द्वारा चार बॉल में अभी तक सिर्फ एक या दो रन कितने रन लिये है सर चार बॉल में राकेश भाई चार बॉल में कितने रन लिये अभी इस ओवर की सिर्फ एक रन आया है और दो विकेट लिये है मिथिल ने मैं वाकई में मिथिल की तारिफ करने चाहूगा दोनों जो तारम तोड बल्ले बाज थे पिछले तीन ओवर से धारम धार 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 चौके छक्के लगा रहे थे दोनों की बोल्टी बंक किर दी और दोनों को बैट पकर के घर पे बेजा यह तीसरा विकेड भी जा रहाता लेकिन विकेड की पर से थोड़ी सी चूक हो गई और नहीं तो तीसरा बड़ा जटका लगता बल्ले बाजी टीम को लेकिन मिथिल एक लॉंग रॉनर बॉलर राइट हैंडेड राणा एक आस्मानी तोला देखना यह होगा कि का बात है जितनी तारिफ मिथिल की की जाएं उतनी कम है इसी इसाब से चार ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर हुआ है 36 36 राइट 36 37 का तारगेट दिया है और मैं मिथिल को बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहूगा एक एतिहासिक ओवर की अपने इस ओवर में सिर्फ अपने एक रन दिया और तीन बल्ले बाजों को बैट पकड़के अपने घर भेजा बिना कोई संकोच किये confidently बोल की मैं वाकई में मिथिल की एक दाद देना चाहूगा और जो दो तारम तोड बल्ले बाज थे जो पहली बॉल में जिसने अक्षे ने सिख जड़ा था और दिपे नों का पूरा साथ दे रहे थे दोनों की नहीं सुनी मिथिल ने बोला में इंको आउट करके रहूगा तो आउट किया दोनों बल्ले बाजों घर पे बेजा और तीसरा विकेट भी लिया बहुत बहुत बढ़ाई मिथिल येस बहुत बहुत शुक्रिया विवान सर पूरे चारवर का आखोदे का हाल आपको विवान सर इनोंने सुनाया है सावलता बोईस सावलता और लोगावाँ प्लीज तयार रहिए और तुरण हम दो मिनिट पे मैच की शिरुवात करेंगे मैं टॉस के लिए आमंतरत करना चाहूंगा तकटगर राइजिंग स्टार्स और गावगुडा राइजिंग स्टार्स के कैप्टन दोनोई टीम के कैप्टन प्लीज पधारे हमारे टॉस के बॉस का प्रावड पार्टनर है निशी मेड केर जिनके माध्यम से एक स्पेशल कॉइन बनाया गया है जिसमें उनका नाम है और साथ इसे हमारे टाइटल पार्टनर कोमल कोमल टेडिंग कॉर्परेशन इनका भी नाम है गागउदा रैजिंग स्टार्स और रैजिंग सार्स तकटगर अनिल भाई पधारे हमारे खास मेहमान है अनिल भाई बहुत अची स्माइल है अनिल भाई जैंन आपको जैंन तीक एक अब एक नया ट्रेंड है एक नई शुरुवात हम करने जाएंगे अब गुड मॉर्निंग, गुड नाइट को टाटा भाई भाई सोएंगे तो जहीन बोलके जागेंगे तो जहीन बोलके राइजिंग स्टार्स तकडगर प्लीज आईए कैप्टन आईए प्लीज पदारे अनिल भाई हमारे साथ मोजुन है जो गाउगुड राइजिंग स्टार्स के कैप्टन है तकडगर राइजिंग स्टार्स प्लीज पदारे क्या बात है सर बड़िया तयारिया जैहिंद आपको भी आपका शुब नाम सर साहिल भाई, साहिल भाई हमारे साथ मौझेंगे, विकरान सर अइंसा ग्रूप के सबसे मेन परस्टारिटी है, चलिए, निशी मेड कर कॉल करना है, और आधर कॉमल, कॉमल इसकाल, अगुमल इसकाल, इसकाल, क्या लेंगे, चलिए, पहले फिल्डिंग, चार ओर का मैच है, कितना तक रिस्टीट करेंगे, क्या बात है तीस अंसर आपकी बोलिंग स्टेंथ में है उतना दम आगे जाके देख लेंगे जी आप बिल्कुल देख लेंगे कॉंग्राजुलेशन्स अनिल भाई चाहिए अगर आप टॉस जी तो तो क्या लेते फिल्डिंग लेते लेकिन अभी आपको अगर बैटिंग करना है तो क्या होगा आपका प्लान भी क्या है अनिल भाई हमारे कास्ट महमान है और बहुत अच्छी स्माइल है और जिगरी जान है अनिल भाई चलिए इनका एक एक फोटो तो बनता है क्या बात है ब्रेदर फूम अनदर मदर जीसे हम कहते है मैं शुरू किज़े जल से जल में दोनों बल्लेबाजों से रिक्रेश करूगा कि जल से जल मैदान पे आप पीछ पे डटे रहे और आपको समय शुरू हो गया है नव सोला का बॉलिंग टीम को मैं बता दू और राइजिंग स्टार तगडगर इन्होंने टॉस जीता है और पहले गेनबाजी करने का निड़ने लिया है और गावगुडा राइजिंग स्टार को पहले बैटिंग करने के लिए आमंदरित किया है पिछले मैच में हमने देखा था कि किस तरह से एक अच्छी पारी अक्षे ने और दिपेन ने खेली है जब सावलता स्पाटन्स ने कहा कि हमारे पास ताडम तोर बल्ले बाज है अक्षे और दिपेन के नाम पे तब लुनावा में नी जवाब दिया अगर आपके पास ताडम तोर बल्ले बाज है तो हमारे पास ताडम तोर गेंद बाज है और उसी ताडम तोर गेंद बाज मिथिल ने अपने आखरी ओर में एतिहासी ग्रूप दिखाया एक चमतकारी ग्रूप दिखाया और बल्ले बाजोग को एक रन पे रोका पुझे छे बॉल में और तीन बल्ले बाज को घर पे भेज़ते हुए हमारे मितिल भाई चलिए 9 बचकर 16 मिनिट पर आपका समय शुरू होता है देखें पहली मरतबा दोड लगा रहे है पंकज और सामना कर रहे है अश्वीन एक आस्मानी टोला लेक की तरफ फिल्लर तैना देखना यह होगा एक अच्छी खासी फिल्लिंग यहाँ पे थोरे से मिसकंसेप्शन में दोनों प्लेयर्स हो गए और इसी तरह से दो रन अश्वीन और गौरव पूरे करने में कामियाब बहुत अच्छी शुरुवात इस समय 37 स्रणों का पीछा करना है निधारित 24 गेंदों में पहली गेंद पर दो रन दोड़ कर पूरे किये अश्वीन और अश्वीन ने स्ट्राइक अश्वीन स्ट्राइक पर है अभी भी बहुत अच्छे एक टालेंटेट बल्ले बाजों म अब बहुत ओएक हराँ युद्orter करते हैं क्या पिक्सार स्वर्था स्बस्पार्टन जेसे एक होनार टीम है मैं स्वर्था स्पार्टन जेसे एक बहुती पर्तिवासाली टीम है जिनको आज अपने सही क्रिकेटिंग टालेंट को दर्षाना बहुत ही जरूर यह है श्रीप गेंदों पर रन बने हैं चार पंकच की अगली गेंद बहाद ही बढ़िया क्लासिकल स्ट्रेट ड्राइब एन मिलेंगे चार रन वाड़ स्टार्ट क्या बात है यह चौका देखकर निशीत रुपा हर बल्ले बाज इसके लिए फक्र मैसूस करता होगा क्योंकि जिस प्रकार से गेंद को बल्ले का संपर्ख हुआ स्ट्रेट बाट इट स्टोक जिस प्रकार से खेला गया चार रन मिले इसे कहते हैं अपनी सही काबिलियत और उसी काबिलियत को दर्शात हुए अश्विन भाई यह तोड़ा सा एक परिवर्तन क्या जा रहा है शेतर रक्षर में लॉंग ओफ के फिलर को तोड़ा स्टेट ला जा रहा है कि जिस प्रकार से अगर हम पंकच की ओ वाड़ शॉट वाड़ शॉट स्वीपर के लाड़ी मौजूद है तो सिवल एक करन से संतुष्टोना होगा अश्विन को बहुती नजाकत ताकत इसका सई मेल जोल है अश्विन भाई के पास जिस तरह से वो वाम अप कर रहे थे तैयारियां दर्शा रहे थे तो हमें जरूर देखना होगा अश्विन भाई किस तरह से प्रोग्रेस करते हैं कि अमपार के दर से एक नशीत उपर गेन बास को एक वार्निंग दी गई है अगर जरा सी भी आपकी जो एल्बो है अगर बेंड होगी तो इसके बाद आपको पैनल्टी दी जाएगी और पंकज की लेक्स्टम मिडल स्टम पर पिचिंग हुई अक्रोस किलना चाहते थे पूरी तरह से बीट हुए गौरव पहली गेन का सामना कर रहे थे लेकिन तोड़े से चूके जरूर चले ये सही कमबाक करते हुए पंकज जोने ने शुरुआत तो अच्छी दिलाई अपने हवाई फायर और गेन जाती हुई निशीत रूपर बॉंटरी के बाहर है गेन लगता हुआ ये पहला सूपर सिक्स एसिनिंग का क्या बात है कली हमने सवेरे साड़े तीन मज़े हवाई फायर देखा इंडियन एर फोर्स का और अभी हम देख रहे गौरव का आज के दिन का इसिनिंग का पहला हवाई फायर छे रनों के लिए इसी छे रन के साथ रनों की सिती बढ़ती हुई पंदरा रनों पर एक ओवर के बाद पंदरा रनों ये कि रीपले में कुछ वो पेड को बीच से गेन बाउंडरी के बाहर गुजर गई अठारा गेंदों में 22 रन की जरूरत है सर चली स्पार्टन्स यानि की सावलता स्पार्टन्स का पहले ओवर के बाद 15 रन थे उसके बाद बैटिंग एक्सलेशन बहुत हुई बहुत अच्छी तरह से हुई और रनों का पीछा करने में श्री लुनावा यूद ग्रूप ल किर्थी दूसरे ओवर की पहली गेंद की शुरुवात करते हुए पहले गेंद पर एक रन दिया किर्थी ने स्पार्टन्स की टीम से उमीदे जादा है पिछले वर्ष बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था इन ये सारे खिलाडियों ने इस वर्ष भी जीत के साथ अपना जो सिलसिला है बरकरा रखने की कोशिश करेंगे बहुत अच्छी गेंद गेंद को जाने दिया ऐसा लगा गौरव को कि ये गेंद बाहर है वाइड होगी तो जरूर एक एक एक्स्टा रन हम जोड लेते हैं लेकिन कुद लेक्स्टम का गार्ड ले रहे है तोड़ा सा शफ जरूर हुए तो जजज करने ही पाई इस बार तोड़ी सी गलती जरूर हुई गौरव की इस बार आफ टाकर गेंद और ये कैच होगा जरूर बहुत ही बहतरीन कैच लिया है वाड़ा कैच मयूर ने सुरक्षित रखा ये गेंद अपने हातों में और गौरव होंगे बैक्समन कौन है सर सर बैक्समन जश ना जश भाई बैटिंग के लिए तयार तीसरे नंबर पर यानिकि सबसे इंपोर्टेंट पोजिशन है श्री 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 उसको दिखना है ये चली दिसकोर बना हुआ है सोला पर पहले विकेट का पतन सरा हमारे जो ग्राउंड स्टाफ है जिन्होंने बहुत अची मेनत की एक सुनहरी विकेट हमें प्रदान हुई है इस बार और इंसाइड एच क्ली बोल्ड हुआ तमाम होंगे क्लीन बोल्ड मिलेगी ये बहुत बड़ी सफलदा कीरती को बाक टू बाक दो बड़े विकेट ये दूसरा बड़ा जड का लगता हुआ श्रील रवा यूद ग्रूप की टीम को और अश्मिन जैसे इन्फरम बल्ले बाज होंगे आउट जो इस है ट्रिक बाल को फेस करने जा रहे हैं बहुत अच्छी गेन बाजी कीरती की तारीफ करने होगी और हेमांचु बाज जहरा दौड कर जाएगा थोड़ा वाम अप भी हो जाएगा और टाइम भी बच जाएगा हमारा थैंक्यू सो मच हेमांचु बाई गागुडा राइजिंग स्टार्ज और राइजिंग स्टार्ज तकतगर इनके बीच अगला मुकाबला है दोनोंगी टीम से रिक्वेस्ट मुकाबले की शुरुआत हम तुरंद ये मैच कम्प्लिट होने के बाद करेंगे हैट्रिक डिलिवरी है क्या हम देखेंगे सीजन त्री की पहली हैट्रिक की ती तयार हेमांची तयार और फिल टॉस डेवी बले का बार ही किनारा लगा गेन ट्रावल होती भी डिकलर जोन में एक रन के लिए इसी एक रन के साथ रन की सिती बढ़ती हुए 17 रन ओपर नेक्स्ट मैच आज के दिन का दूसरा मुकाबला गाउगुडा राइजिंग स्टार्स और राइजिंग स्टार्स तकडगर इनके बीच मैश नमर दूसरा खिला जाएगा अब बहुत ही बड़ी आफ़र्ट बहुत ही बड़ी आफ़र्ट विक्टों के बीचे अमेत बहुत ही अच्छे विकेट कीपिंग का प्रदर्शन करते हुए इसी के साथ ये सफलता पुर्वक इस ओवर की समाप्ती होते हुए केवल दो रन आए अब बच्ची वी बारा गिंदों पर 20 रनों की अवश्चता लुनावा की टीम को इस ओवर में दो विकेट आए दो रन मिले बहुती सही बहुती सही ओवर कीर्थी ने किया है और अपने टीम के लिए एक जो दर्वाजा है जीत के लक्ष का उसे खोल दिया है जरूर लेकिन ये तीसरा पावर प्ले का ओवर मैच का पूरा रुक बदल सकता है टीम लुनावा के लिए अगर इस ओवर में रन अच्छे बने तो जो अगला मुकाबला है गाउगुडा राइसिंग स्टार्स इनके बारे में अब हम बताने जार है क्योंकि आज वो जीत का सिलसला जो मेवाड में प्रतियोगीता खिली गई बहुत बड़ी प्रतियोगीता उसमें जीते हैं, विजेता हैं, चैंपियन्स हैं और निशीत रूपर कोमल कप में अपने इस जीत का सिलसला बरकार रखने की कोशिश करे गाए अमिद भाय और उनकी टीम को अहिंसा ग्रूप के माधियम से कुमल कप की माधियम से बहुत बहुत शुब काम नहीं इसी तरह से अच्छे क्रिकेट के लिए वाला हिट बहुत ही बढ़ी हिट अन इडिस अप बॉंडरी येस अमपार का नेड़े मिलता हुआ पहली गेन पर जश का जोशीला चौका क्या बाते एक तरफ हम बात कर रहे हैं गाउगोडा राइसिंग स्टार्स की अमिद भाय और उनकी टीम वेवार से जीत कर आई है सर पर एक जो जीत का ताज है क्या वो ताज इस कोमल कप में बरकरा रहेगा या नहीं यह देखींगे हम मैच टू में अगली गेन जज़ के लिए फिर से एक बार फुल टॉस दिलिवरी इस बार गाप में जरूर लेकिन एक अकिलाडी तैनात है उस वी पर रीजन पर सिर्फ एक रन प्राप्त होंगे इसी सिंगल रन के साथ रेनो की स्थिती बढ़ती हुई 22 रेनो पर 22 इस स्कोर पावर प्ले क्या बात है बहुत ही अच्छे लिह अपने कैमरा में कह States करते हुए हमारे कैमरा में क्या बात है इंसाइड एजन is आउट आउट हो ना होगा आउट होंगे हेवाल्चू, विकेट का पतन हुआ हो, तीसरे विकेट का पतन, तर्ड विकेट गोस डाउन, पावर प्ले में लगता हुआ बड़ा जटका, बच में प्लीज, जितेश, ने बले बाज, जितेश बहें दोड़ कर जाईएगा प्लीज, 37 का टागेट रखा गया है, अभी रन बने है, 22, 3 गेंदे हो चुकी है पावर प्ले की, कुल मिला कर 9 गेंदे बचिये इस पूरे मुकाबले में, 9 गेंदों में 15 रन की जरूरत, टीम श्री लुनावा यूद ग्रूप, बहुत बढ़िया हेट, लेकिन फील्डर मौजूद है, गेंदबास की यहां तारीफ करनी होगी, जिस प्रकार से वो अपने फील्ड के तहट, ओफस्टम के बाहर गेंदबाजी कर रहे है, 8 गेंदे, 14 रन की जरूरत, जी और सावलता स्पार्टन हमेशा जाने जाते हैं अपनी गेंदबाजी के लिए, फिर इसे बहुत ही बढ़ी आया, एक रन पूरा की आया, बोरदार तालिया, जिस प्रकार से जैसे ही स्टोक खेला गया था, बहुत ही अच्छे जीतेश ने स्टार्ट अप लिया, और डेंजर एंड पर गेंद आने से पहले पहुच गए, 7 गेंदों में 12 रन की ज़रूरत जैश भाई, क्लीन बोल्ड, हम यही बात करते हैं, सावलता स्पार्टन अपनी गेंद बाजी के लिए जाने जाते हैं, आकरी गेंद पर पूरी तरसे जैश को किया क्लीन बोल्ड, अब 6 गेंदों में 12 रन की जरूरत होगी, आकरी 6 गेंदों पर 12 रनों की जरूरत, श्री लुनावा की टीम को, जैसे एक इनफॉर्म बल्ले बास, आउट होकर पैविलियन लॉट रहे है, जीतेंद्र भाई, जीतु भाई दोड़ कर जाईए, जीतु बाई जीतेंद्र, अब 6 गेंदों में 12 रन बना की कोशिश करेंगे, स्टाइक पर होंगे, जीतेंद, 6 गेंदे 12 रन की जरूरत है, बॉलिंग करेंगे अंकित सावलता स्पार्टन्स की सबसे बड़ी टी आर पी जो है, एक तो है टीम वर्क और दूसरी उनकी गेंदबाजी, गेंदबाजी में बहुत ही बहतर कारणामा की है, तीन ओवर में, 6 गेंदों पर 12 रन की जरूरत है, विवान सेर स्वागत है आपका कॉमेंटरी बॉक्स में, मैं रिक्वेश्ट करूगा कि महज की समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए, जल से जल इनिंग पूरी की जाए, आखरी ओवर, 6 बॉल, 12 रन सामना करें, जीतू, एक आस्मानी टोला, बहुती खुबसुरत मैच दे, पहला मैच, आज अहिन सागुरु प्रेजेंट स्कॉमल कप 2019 सीजन 3 का दूसरा दिन, पहला मैच, रोमान चक, 5 बॉल, 10 रन, अंकित, फिर दूसरा आस्मानी टोला, फिलर तैनाथ, और यहाँ पे एक कैच छुटा, जो सावलता स्वादंस को बहुत भारी नुक्स जिनना पड़ेगा, और फिर एक बार, जितू और नौन स्ट्राइकर ने दो रन, पूरे करने में सक्षम, अब चाहिए, चार बॉल, 8 रन, मैच दे, बहुत एक अतिहासी गूरूप ले लिया है, यहाँ पर फिर एक बार, उपसाइड में, बहुत चांदर शॉट, यहाँ पर बहुत चुंदर फिलिंग, फिर एक बार ने बताना चाहूगा, दोनों लुनावा के बल्ले बाज, दो रन लेने में, शक्षम, लुनावा की पैविलियन में जो बैठे प्लेंस की, मुझे एतना धर्कन रुख गई है, तीन बार में छे रन, सामना कर रहे हैं जितू, चौती मर्दबा दोड लगा रहे हैं, फिर एक बार मारो, बहुती शांदार, दो रन तो जरूर बुरा करेगे, देखना ही होगा, कि यह रन, और क्या तारिफ एर लाइक, तारिफ एर राइक, रनिंग बिटिन दो विकेट, दोनों बल्ले बाज, मैं तारिफ करना चाहूगा, जितू की, कि ऐसे प्रेशर चार रन, दो बॉल में चार रन, फिर एक बार घुमाया है, फिल्ला तेहना, एक ही रन लेना में दोनों बल्ले बाज च्ट्रक्शन, अब पहुचा एक बॉल, तीन रन, एक बॉल, तीन रन, अगर आपको पॉइंट चाहिए, लुनावा, तो आपको तीन रन बनाने है, एक बॉल में, क्योंकि विकेट आपके इसादा की रहे हैं, तीन रन पूरे मानने हैं, बिकॉज लुनावा की टिंग के चार विकेट चले गए हैं, और बल्कि स्वावलता स्पाडन्स के सिर्फ और सिर्फ तीन लिकेट, तो तीन रन लेना अनिवारी हो गया है, लुनावा के लिए, चलिए, आखरी मर्तबा दोर लगा रहे हैं, सामना कर रहे हैं, जितेंग रहे हैं, आखरी बॉल, नहीं यहाँ पे मिस्विलिंग, और यहाँ पे एक चीत सावलता स्पाडन्स को, जित मैं रिक्वेस्ट करूगा, मैं कल ही समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए, हमें आज जल से जल पूरा करना है, गाउगुणा राइजिंग स्टार्स की पहले फिलिंग है, बेले बाजी है, और तगदकर राइजिंग स्टार्स की गेन बाजी है, चलिए, मैच शुरू करते हैं, बहुत बहुत बढ़ाई सावल्ता स्पार्डन्स को, बेटर लग नेक्ट टाइम, लुनावा, मैं लास्ट बॉलर का नाम क्या था, मैं अंकित की तारिफ करूगा, कि उन्होंने ऐसी सिचुएशन में, लास्ट की सिचुएशन में बहुत अच्छी बॉलिंग की, और सबसे बड़ी बात तो तब हुई, जब चार बॉल में आट रन निकाल दिये थे, जीतु ने, और आखरी दो बॉल में चार रन चाहिए थे, जो बल्ले बाज को अंकित रोकने में कामियाब रहे, ये क्या बात कहें विवान भाई, बहुत ही अच्छी दर्जे की क्रिके हमने देखिये और जिसके लिए सावलता स्पार्टन्स जाने जाते उन्होंने वही कारनामा किया, चे गेंदों में बारार उन्हों की अवश्यक्ता थी, आकरी गेंद तक संदर्जबरी पारी खेली, दोनों ही बल्ले बाजों ने लोडा वाले, लेकिन अंत में मैं जीता सा आउगुडा राइजिंग स्टार्स को, कि अपने दोनों ओपनिंग तारम तोर बल्ले बाज को मैच पे भीजिए, और वही पे तगतगर राइजिंग स्टार्स से रिक्वेस्ट करूगा कि जल से जल मैदान पे तेहनात रहे, चली अभी जीत जी, आज पहला मैच जो हुआ सवलता सपार्टन्स और लुनावा की बीच में, जिसने एक सवलता सपार्टन्स ने एतिहासिक जीत मचाईए, पहला मैच बहुती रोमान चक हुआ, नो डाउट लुनावा की धर्कने तेज हो गई थी, जब हर बल में दो दो रन उन्होंने मारे, मैं स्पीड अप करना चा मैं रिक्वेश्ट करूगा कि पिछला मैच भी थोड़ असा ले था, मैं रिक्वेश्ट करूगा गावगुडा राइजिंग स्टार्स को और तगदगर राइजिंग स्टार्स को कि समय की मरियादा को ध्यान में रखते हुए, यू हाव टो फिनिश दी, इनिंग, इन मैं रिक्वेश्ट करूगा कि प्रिक्वेश्ट करूगा कि प्रिक्वेश्ट स्टार्ट हो गया है, तो आप प्रिक्वेश्ट ले सकते हैं, बाकि अन्य मैमान हमारे पैविलियन बॉक्स में जो है, आप से भी रिक्वेश्ट करूगा कि आप ब्रिक्वेश्ट ले सकते हैं और विशालव ही हमारे आप कैप पेंट के खड़े जड़ा दोनों हाथ उपपर करा दीजिए उनके पास कूपन्स है वो कूपन्स कलेक कर लीजिए चलिए मैक शुरू करते हैं बिना कोई समय कर गए हुए सब प्लेर्स आईए प्रेजेंटिशन एरिया में सब प्लेर्स आईए पानव दो मैच ट्रोफियम प्रेजेंट कर लेज़ा प्लीज फिलिंग जल से जल सेट किजिए मैने आपको रूस पहले ही समझा दिये थे सब समय की मरियादा को ध्यान में रखते हुए हमें आज 11 मैच पूरे करने हैं आज के तारीक में सी और डी गुरूप के प्री कोटल भी आज ही खेले जाएगे इसलिए मैं आप सभी मानुभाव से सभी टीम कैप्टन्स टीम प्लेयर से इस एंग काइन और रिक्वेश्ट फॉम मी तो कम्प्लीट दो मैच अस सुन इस पॉसिबल इन गीवन डिजाय टाइम और मैं अभी फिलाल हमारे को स्पीकर अभी जीजिए रिक्वेश्ट करूगा कि प्लीज मैं अद्ध मैच स्पॉंसर किया जाए कैमेर साइड माजिए मास का रुख बदला के लिए प्लीज जोरदा तालिया किर्थी के लिए सर, सर, कैमेरा है, साइड माज़े साइड माज़े, इधर आज़े एक्षुन हो गया है 9.30 6, अपका स्टार्टिंग ताइमे एक मनिट, एक मनिट क्या कहेंगे, सर, लग रहा था कि 37 चेज हो जागा, जब चार बॉल में आट रहना गेल, आखरी के और में तब क्या आपको लगा, सर, नहीं लग रहा था, इसा लग रहा था कि हमारा बॉलर बचा देगा और बचा दिया, अंकीत भाई ने बचा दिया आपको, लेकिन असली में अंकीत भाई ने तो प्रेशर सिचुएशन में बहुत अच्छी गेनवाजी की लेकिन क्रेडिट गोस्तु देश मैन, क्यूंकि उन्होंने सिर्फ दो रन दिये अगर उन्होंने दो के चार भी दिये होते न, तो काम तमाम था मेरे साथ अच्छा अक्षे भी खेला है, तो मैं उसको बुलान जाओगा कि हम लोग दोनों ये man of the match शेर करेंगे क्या बाद है अक्षे प्लीज आईए, अक्षे ने बाटिंग में 23 रन बनाए थे और ये कहरें कि हम कमबाइन ये टॉफी स्विकार करेंगे, जोरदार तालिया कीरती ने ये टॉफी शेर कर रहें, कहरें, अक्षे तुमने भी बहुत अच्छा काम किया, तैंक्यू सो मच, अब हम बढ़ते हैं मैच की और विवान भाई, इस बढ़ते हैं मैच की मरियादा को ध्यान में रखते हुए मैं सभी प्लेयर से रिक्ष्ट करूगा की समय की मरियादा को ध्यान में रखे और डिजाय समय पे अपको जो समय दिया है, उस समय में मैच पूरा किजिए, I send kind and urge request from me to you Ahinsa group presents Komal Cup 2019 season 3, today is the second day of this historic tournament of all the Jain Inter Village, Jain players from all over the Rajasthan चलिए, मैच की तरफ रूप लेते हैं अगला मैच चिंता मनी सादली वर्से सावलता स्पाटन्स अगला मैच फीर एक बार में दोनों टीमों का नाम ले रहा हूँ सावलता स्पाटन्स वर्से चिंता मनी सादली अगला मैच खेला जाएगा आप पन्ना मिनिट में रेडी हो जाएए तोस के लिए मैं फिर एक बार बता रहा हूँ अगला मैच खेला जाएगा चिंता मनी सादरी गाउ से उनका मुकाबला होगा सावलता स्पादन से जिसने अभी अभी लुनावा के खिलाफ एक ताडम तोड़ी बल्ले बाजी और गेन बाजी का रूप दिखाया था और ये एतिहासिक मैच जीता था ओवर टू यू अभी जीद भाई थैंके सो मच विवान भाई इसके साथ इस इस एक पांचरन होए है एक मिन अभी जीद जी मैं सभी प्लेयर से बटाईए बिलकुल सही है हवाई फायर बहुत ही अच्छा हुआ और ये गड़ बढ़ो गए विकेट कीपर के आतों से त्रो बिलकुल सही था लेकिन विकेट कीपर कलेक्ट नहीं कर पाए और दो रन का योगदान यानि कि स्कोर बढ़ता हुआ इस दो रन के साथ आठ पर है पहले और के समाप्ति के बाद आठ मुकाबला चल रहा है गाउगुडा राइजिंग स्टार्स और राइजिंग स्टार्स तकडगर इनके बीच गाउगुडा राइजिंग स्टार्स परसोही मेवाड में एक बहुत बड़ी प्रतियोगिता जीत कर आई है और वही जीत का सिलसिला बरकारा रखने की कोशिश करेंगे कोमल कप में भी पहले और के समापति के बाद आठ रन टॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का निरने लिया गया है राइजिंग स्टार तकटगर इनकी दरफ से लेट सी शुरुवात करें राइजिंग स्टार्स राइजिंग स्टार तकटगर स्टार करो माच 15 मिनिट्स के अंदर आपको 4 ओर कंप्लेट करने धान रखिएगा इसके बाद का मुकाबला चिंतामने साधरी 11 और सावलता स्पाल्टन्स इनके बीच कहला जाएगा टॉस के लिए इनिंग्स के बीच आना होगा दोनों ही कैप्टन्स को विशाल किये पहली गेंद कैच का कॉल ओ वड़ा कैच क्या बात है क्या बात है बहतरीन कैच प्राठीक के इस कैच के लिए चली इस प्रेय लेकर जाइए पूरा मैंटीकल बॉक्स डिए टाकेच चूसको देगे पानी का बॉटल चीज़ने आज पानी बहुत ही बहतेरीन कैच लिया प्रतीक ने तोड़ी से चोटिल जरूर हुए लेकिन सारी जो व्रवस्ता है इंसागरुव की मादम से बहुत अच्छी यह कैच पकड़ा है प्रतीक ने और निशेत उपर पानी की जरूरत होगी पानी पहुचा यह प्लीज पानी नीड़ प्रतीक ने तोड़ी जरूरत है इसलिए तायार होंगे कि विशाल के इससे पहली गेंड पर बहुत अच्छा कैच लिया प्रतीक ने और निशेत रूपर जो पहला विकेट गिरा है वह आठ पर ने बल्ले पास आए है विकास गाउगोडा राइसिंग स्टार्स मेवाड में हाली में जीत कर लोटी है मुंबई में और कुमल कप में अपना जो शुरुआत है वो थोड़ी सी मिली जुली शुरुआत हम कहेंगे आठ में रन पर पहला विकेट गिरा है और विकास आए बल्ले बाजी के लिए बहुत अच्छा कैश रिया प्रतीक ने इट रिमाइंड्स मी अफ 1983 वर्ल्ड कप फिनाले जिस बकार से सर विवे अन रिचेट का कैच कपिल देव सर इन्होंने लेजेंड किलाडी इन्होंने कैच पकड़ा और तभी से माच मोमेंट चेंज हुआ क्या ये राइजिंग सार तकटगर के लिए चेंजिंग मोमेंट होगा या नहीं बट कैच वस ब्रीलियंट कैच टेकन बाए प्रतीक और ये बहुत ही बढ़िया है एन्वालिन प्ले नो बॉल है ये निशीद्रु पर नो बॉल पर फाइदे जरू मिलेंगे नो बॉल इट प्रती है विकरण भई No ball is given because warning it is a warning निन्य निन't वर्निन है only warning only warning we can run by एक मेन वर्निट एक मेन एक मेता अनील ब्य EVERY एक मेन आई झाल झाल गरेंगे यह एपसुलूटली करेक्ट सब्सारण गिवन बांपार पहले वान गिया था बोलर को और इसकी बाद पैनल्टी दी गए तो टुटल स्कोर हो चुका है पंदरा रन जी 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 सौरप नए गेंद बाज है और ये गेंद चलि इस इप एक रेंद राप्त होंगे एक रेंद है डिक्लेर स्कोरबोल पर हमें नजर आ रहे हैं एक दशमला दो ओवर पूरी हुई है अभी चार गेंदों का खेल शेश है कोशिश करना है प्लीज जल्दी से मैच शुरू करें बहुत अच्छी गेंद इस बार सौरप की इसे गेंद पर 17 पर पहुशता हुआ स्कोर पैनल्टी के 7 रन का फाइदा मिला है गाउगुडा राइजिंग स्टार दोनों ही राइजिंग स्टार है एक है गाउगुडा राइजिंग स्टार और एक है राइजिंग स्टार तकडगर पूरे हमारे सुला गाउ की 20 टीमें है जो कोमल कप में पार्टिसिपेट कर रही है और प्रेतने यही रहा है अइंसा गुरूप का कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस मैच को enjoy करें वाट आशाट वाट आशाट यह जानदार क्या बात है जिस प्रकार से थंडे दिमाग से विशाल ने विकास ने इतना बहतरीन स्टोक खेला है वाँ स्टेडियम को पार करना यह भी एक अलग हुनर है फिर से एक बाहर शाट पी डिलिवरी इस बाहर गलट स्टोक और लाइफ लाइन मिलेगी देखिए क्याच जिस प्रकार से चूटा क्योंकि विकास जैसे अच्छे बल्लेबास का कैच चूटना टीम टकडगर के लिए थोड़ा सा यहां गडबड़ वाले सीन हो गई है क्योंकि एक रन ही आया है रनो किस्तिती बढ़ती हुई 24 पर एक गेंशेश आकरी गेंड और अमपार को यह गेंड लगती हुई चलिए एक रन तो ऐसे भी बन ही रहा था एक रन बना दो वर के समापती के बाद सिल्वर जुबली हो चुकी है गाउगिडा राइजिंग स्टार्स की टीम का 25 रन हम फिर से एक बार दिल से धन्यवाद देंगे हमारे टाइटल पार्टनर कोमर्ल ट्रेडिंग कॉर्परेशन मिस्टर टेक्चन जी, बिडा और फैमिली हमारे मैन अफ़ द मैच पार्टनर फलेर हमारे जर्जी पार्टनर नाइटरोक्स मेहुल भाई and SS Gems Jewelry के Mr. Ramesh Ji इनको दिल से धन्यवाद हमारे Toss का बॉस के पार्टनर Nishi Medcare इनको भी दिल से धन्यवाद अगला मुकाबला Toss के लिए मैं आमंतित करना चाहूँगा चिंतामनी साधरी 11 की टीम के कप्तान और सावलता स्पार्टन श्रीपाल भाई टीम के कप्तान प्लीज पदारे Toss के लिए थैंकियो अभी जीट जी पावर प्ले ओवर है ये समय की मर्यादा को प्लीज ध्यान में रखिए और मैं मैच जल से जल शुरू कीजिए और मैं अगला मैच खेला जाएगा सावलता स्पार्टन वर्सेज चिन्ता मनी सादरी का ये अगला मैच है सावलता स्पार्टन का थो हमने ये पिछला मैच देखा है किस तरह से अभी जीट जी उन्होंने तालम तोड बल्ले बाजी और गेन बाजी की है देखना ये होगा साधरी सावलतास widerals का किस तरह से सावना करती है और किस तरह से उस मैच का हरोप लेकिा आती है चालो बलत ही अभी जी जी आपने बिल्कुल सही का जैस प्रकार से हमने पहले मुकाबले में जो गेन बाजी देखी रिस्ट्रीक्ट किया गया था बल्ले बाजों को पहले मैच में रंचेस हुआ नहीं लेकिन इस मैच में जिस प्रकार से विकास एन राहूल बल्ले बाजी करें डेफिनिटली एक अच्छा स्कोर बनाएंगे ये पहली इनिंग चल रही है बहुत एक बल्ले बाजी अभी हमने देखिए दोवर 26 रन दोवर एक बॉल और 26 रन ये दूसरी डिल्विरियर क्लीन बाज प्राजू बाट है राजू बाई ने चारोका ने चित किया राहूल को किया क्लीन बोल्ड बहुती शांदार बॉल बहुती एतिहासिक बॉल पढ़ नहीं पाई बल्लेबाज गेंद को समझ नहीं पाए और जब तक समझते जब तब संभलते तब तक गेंज आ चुकी थी क्रीस के पीछे और दीरेक हीट किया स्टम को और इसी तरह से गाउगूडा राइजिंग स्टार्स को एक बड़ा जटका लगा और बल्लेबाज आते हुए फिर से पैवेलियन में चलिए मैच की शुरुवात करते हैं समझ की मरियादा को आज हमको ध्यान में रखना है और समझ की मरियादा में ही हमको हर मैच पूरा करना है तो मैं कहना चाहूगा इस ओवर के बाद टॉस होगा चिंता मनी सादरी और सावलता स्पार्टन के बीच और टॉस के लिए में चिंता मनी सादरी के काप्टन से रिक्वेस्ट करूगा और सावलता स्पार्टन के काप्टन से रिक्वेस्ट करूगा कि अगले पाँच मिनिट में बैकड्रॉप के वहाँ पे आ जाए प्लीज, थैंक्यू, अभी जीच जी अगली गेन राजू भाई की इस बार फुल टास डिलिफरी और बहुत अच्छा कलात्वक स्टोक मिलेगे चार रन क्या बात है जिस प्रकार से नजाकत बड़ा ये स्टोक केला, चार रन मिलेंगे, बहुत अच्छी ताकतवर बल्ले बाजी का प्रेटिशन करते हुए, मनीश एन विकास अभी जीच जी मुझे स्कोर और रंस का और बॉलर का नाम प्लीज मुझे हिल्प कीजिए बहुत अच्छा स्कोर है, बहुत अच्छा रन रेट से अभी फिलाल तगदगर राइजिंग स्टार्स खेल रहे देखना ये होगा कि आखरी ओर में किस तरह से लगाम लगाते है बल्ले बाज पे आने वाले बॉलर चलिए मैच की तरफ रूप करते हैं, पावर प्ले का पाच्छा बॉल सामना कर रहे है फिर एक बार समझ नहीं पाए बॉल को, पड़न नहीं पाए, गेंग गई सीदी विकेट कीपर के हाथ में और एक डॉट बॉल गाउगुडा के लिए मनिज भाई आखरी बॉल पावर प्ले का सामना कर रहे है, आगया के उठाने की कोशिश की फिर एक बार बल्ले से संपर्क नहीं हुआ और गेंग जाप पुची विकेट कीपर के हाथ में और इसी तरह से तीन ओवर की वाइड का इशारा अमपार के द्वारा, माफ कीजेगा, स्ट्रेट ड्राइव, फिलनर मौझूद, दो रन की पुरी कोशिश करेगे और दो रन भागे, देखना ये होगा, थ्रो सही नहीं आया, और दोनों बल्ले बाज, दो रन पूरे करने में कामेब, और इसी तरह से ओ 32, 33, with the loss of 2 wickets, चलिए, सावलता स्पार्टन के काप्टन और चिंतामनी के काप्टन से मैं रिक्वेश्ट करूगा कि बैकड्रॉप के वहाँ टॉस के लिए आ जाए, I request to the captain of सावलता स्पार्टन and captain of चिंतामनी सादरी to please come at backdrop for the toss, our toss का boss sponsor, Nishimad के, I request both the captains of the team, सावलता स्पार्टन and चिंतामनी सादरी to please welcome on backdrop for the toss. चिंतामनी के कैप्टन और यहाँ पर एक बहुत बड़ा चटका गाउगुडा राइजिंग स्टार्स को. चलिए तो backdrop के वहाँ पर आते हैं, सावलता स्पार्टन के captain यहाँ पर आ गए हैं, और चिंतामनी सादरी के captain निलेज भाई तानम तोड़ बल्ले भाज हैं, अभी उनके बीचे toss होगा, देखते यह है कि toss कौन जित्ता है और वो पहले बल्ले बाजी या gain बाजी करने का नि निलेज लिया है, और सावलता स्पार्टन को चैलेंज लिया है पहले बल्ले बाजी करने का अगला मैच, बहुत बड़ा एतिहासिक मैच है, दोनों टीम, ताडम तोड़ तीम, ताडम तोड़ तीमें, देखना यह होगा, निलेज भाई कांते ने पहले gain बाजी करने का निरने लिया है, मतलब उनका साफ रूपे अभी जीत जी, कि वो चाते है सावलता स्पार्टन्स को कम रनों में रोका जाए, और सावलता स्पार्टन्स पहले बल्ले बाजी करेगे, और चिंता मनी सादरी gain बाजी, चलिए मैच की तरफ रूप करते हैं, आखरी ओवर, यह हमने पहले ही, a very kind attention and very important notice to all the team, पहले ही हमने बोलाता, blue track या black track曷 two, है सभी को बोलाता प्लीज जो अब जेक्शन हैं नो डिसकेशन स्प्लीज आई रिक्वेस्ट यू इस एंक रिक्वेस्ट यह हम लोग प्लीज आप कोई बिच में नहीं बोलेगे आप लोग कोई नहीं बोलेगे बीच में आपके गाउगुडा के कैप्टन से मैं चुनू इससे बात करें थैंक यू प्लीज आप लोग कोई डिसकस्ट नहीं करेंगे आप लोग कोई डिसकस्ट नहीं करेंगे नहीं पहले ही बोलाता ही है यह पहले ही नो इंक्वाइजी मैच शूरू किया जाए प्लीज प्लीज बात करेंगे ने निलेज बात कर रहे हैं निलेज बात कर रहा है ना बात कल्बी एलोग जिंखेवी गेगे अब बनार अब बनार अब बोला अब बनार अब दो बनार तू है यह सोग्जी बात हैं डिसके बात को मैं इंफर्म कर देता हूँ यह वर्निंग दी गई है गाउगुडा राइजिंग स्टार्स को तो इस तहत में हम वो चेंज कर देगे इस इनिंग के बाद में ठीके तो मैच जल जल शुरू किया जाए डिसकशन्स नहीं चाहिए वर्निंग दे दी गई है आप मैच रॉप नहीं कर सकते, आप मैच रॉप नहीं कर सकते, that's all, आप मैच शूरू कीजिए, हुआई सकते जाने पाइजिए अजूरू कीजिए, आप मैच रॉप प्रॉब को रॉप नहीं सत्याक रॉप रॉप, आप सकते, भी नहीं सत्याक Сब्याओे कर से gather ही, घॉप प्रॉप भी, مت wraps, जह सकते हनित तो आप रॉप झाल झाल मैं एक चीज सब को बता दू जब हमने ये बोला था कि पैनल्टी है तो हमने ये भी बोला था कि कैप्टन डिसकस करेगा और मैच नहीं रोकेगा प्लीज अगर आपको यस मैच चार्ट किजी प्लीज प्लीज वो जो भी डिसीजन होगा किसके भी टीम के फेवर में हो किसी के भी टीम के अगेंस्ट में हो वो हम डिसीजन लेगे अगर हमने ये रूल बताया था कि आपको ब्ल्यू या ब्लैक ट्रेक्मेंट परना है तो ये भी रूल बताया था कि मैच रोका नहीं जाएगा टाइम वेस्ट नहीं हो जाएगा ने नी मैच रोकेगा झाल झाल बताया था कि मैच रोकेगा ये भी रूल ये रूल ये अज़ जाएगा थाएगा पर रशम घ्रूल ये ये रूब्स टूल ये दो नहीं हो जाएगाड़ हो जाएगा, अपको झाल झाल तो फो जाएगा ब cheese करेंगे कर हों मैस्ता कीजिए और ये भी रूल बोला ता कैपोटन डिसकस करेगा सब रांए डिसकस नहीं करें तो सभी यह सब करो नहीं तो इस अंधूरु मत कीजिए प्लीज नहीं हो रहा है आप सब ट्रड शीर कैपिटन ऑड़ नो आपसे मतलब नहीं है आप अपनी गलती एक्सेप्ट करो आप अपनी गलती हमने ये बोला आप आप अपनी जे बोला आप अपनी जे येर आपी बोला आप झाल झाला आप अपनी डिया करो झाल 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 स्कोर प्लीज अरे स्कोरर वो छोड़े एक बार पांच और चार और की समापती हो गई है मैं रिक्वेश्ट करूगा मैं जल से जल शुरू किया जाए गाउ गुड़ा से रिक्वेश्ट करूगा फिल्लिंग लगाई है और हम आपको झाल अपने तगदगर राइजिंग स्टार्स के दोनों वल्लेवाद जल से जल मैदान पे आए बता रो आप प्लीज आप स्टार्ट कीजे मैच और राइजिंग स्टार्स तगदगर को बोलूगा कि जल से जल बल्लेवाद उतारे और गावगुड़ा को बोलूगा कि अपने गेन बाजी के लिए तैयर हो जाए प्लीज हलो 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 कल ही कल ही पहले अनिल भाई अनिल भाई अनिल भाई अनिल भाई झाल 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 मैं दोनों पैनल्टी के दोनों तीम के पाच पाच का जो इंको पैनल्टी लगा पाच पैनल्टी लगाए वो सामने सामने फो to कच पाँ तीमे पाच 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 पैनल्टी के vs by करूगर श्र। में आपको एक चीज आपको अब भी भी बता रहूँ आपको शिर्फ और star बल्ले बाजी और गेंम बाजी एक बार ध्यान perfect आपको 12 मिनिट में ये 4 ओवर करनी है 12 मिनिट में 4 ओवर करनी है अन्य था क्या करेगे 12 मिनिट में ये इनिंग पूरी करनी होगी otherwise दोनों को दोनों टीम को एक एक पॉइंट देके ये मैच को यहीं पे रद किया जाएगा 12 मिनिट 12 मिनिट सिर्फ और सिर्फ 12 मिनिट का टाइम दिया जाएगा मैं बता देता हूँ 10 बचकर 16 मिनिट पे आपका टाइम शुरू होगा 10 बचकर 28 मिनिट तक ये मैच पूरा करना है और अभी फिर एक बार बता देता हूँ सभी को Blue TracPant Black TracPant Compulsory है अहिंसा गुरूप के मैसेज में छोड़ दो Blue TracPant कल के लिए और Black TracPant Compulsory है अब भी ये मैसेज गुरूप में चला जाएगा अन्यथा 5 लं की पैनल्टी नो डिसकेशन, नो एर्गुमेंट फर्दर 12 मिनिट में आपको ये इनिंग पुरी करनी है अन्यत्था एक एक पॉइंट दोनों टीम को दिया जाएगा थेंक्यू 37 का तरगेट मैच शुरू किया जाए सुनो एक बार दोनों टीम सुन लो दोनों टीम ध्यान से सुन लो 12 मिनिट का ताइम दिया जा रहा है अन्यत्था एक एक पॉइंट देके इस मैच को यही पे फॉर्फिट कर गया दियाएगा हलो 12 मिनिट आपका समय शुरू होता है 10 बसकर 18 मिनिट का मैं रिक्वेश्ट कर रहा हूँ आपका समय शुरू हो गया है तगदगर के काका तगदगर के काका प्लीज टाइम नोट कर जीए 10 बसकर 18 मिनिट का ताइम स्टार्ट हो गए 10 बसकर 30 मिनिट तक यह मैच खतम होना चाहिए गाव गुड़ा के कैप्टन अनिल भाई अनिल भाई अनिल भाई 10 बसकर 18 मिनिट 10 बसकर 30 मिनिट तक यह मैच खतम होना चाहिए Otherwise एक एक पॉइंट से यह मैच रद किया जाएगा Thank you और रन रेट कैलकुलेट होगा जितने बॉल में आप जितनी रन मदा होगे उससे सबसे अनिल भाई Hello अभी जी जी यहां फे थोड़ा ट्रेक पेंड का Thank you कि अगर आप सभी दिर्शकों का जो यूट्यूब के मादम से अभी अभी हमारे साथ जुड़े हैं 37 का टागेट रखा गया है निर्धारी तर चार ओवर में और आपको ये सारे ओवर निर्धारी समय में कंप्लीट करना ये बहुत इंपर्टिंट है क्योंकि हमारे 10-30 तक ये चार ओवर कंप्लीट होना बहुत हींपर्टिंट है अनेता दोनों ही टीम को एक एक पॉइंट दिये जाएंगे ये आजचोको का नियम है इसका नियम आपको नियमों का पालन करना बहुत इंपॉर्टेंट है ये हमारे तकरीबन 15 से 20 मिनिट वेस्ट हुए त्राइ टू कवर इट तगदगर राइजिंग स्टार्फ को मैं फिर स आपके लिए बेनिफिट है अगाज बड़ा जड़ का लगता हुआ बहती बड़ा जड़ का लगता हुआ टीम तकर गड़ राइजिंग स्टार्स के लिए सावलता स्पार्टन्स और चिंतामन इसादरी से भी रिक्वेश्ट करूगा कि आपके प्लीज प्लेयर्स को से ब्लैक और ब्ल्यू ट्रैक पेना ही है हम नहीं चाते कि मैच शुरू होने के बाद कोई इशू हो इसलिए प्लीज कैप्टन से रिक्वेश्ट है दोनों टीम्स के प्लेयर्स आप चेक कर लिजिए आपके प्लेयर्स लोगों ने ब्ल्यू और ब्लैक ट्रैक पेना है या नहीं चलिए एक ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर हुआ है चे रन और बची हुए तीन ओवर में 31 रनों की जरुवत है दस बचकर 21 मिनिट हो गई है तीन मिनिट में ये ओवर की है मैं वाकई में गाउगुला और राइजिंग शास की तारीफ करना चाहूगा समय के निदारित से ये ओवर सही समय पे पूरी हुई है तीन मिनिट में उमिद करूगा नव मिनिट में तीन ओवर पूरी हो जाए तीन असा आप ध्यान रखिए है 31 का जरूरत है आठा बॉल में बॉलस निम बॉलस निम गाउगुडा राइजिंग स्टार्स एक अतरिकत खिलाड़ी प्लीज भेजिए विकास गेनबाजी के लिए है बहुत ही तगड़ा मुकाबला चल रहा है इसके बाद का भी जो मैच होगा वो चिंतामनी साधरी और सावल्टा स्पार्टन्स के भी दोनों ही ताकतवर टीम है निलेज भाई कि हम क्रिकेटिंग अबिलिटीस को निश्चीत उपर ग्राउन में देखें और इस बार बहुत ही अच्छा हिट देखी एक चांस मिला लाइफ लाइन मिली त्रोब बिलकुल बढ़िया लेकिन दो रन या मुकमल करते हुए बहुत ही बढ़िया रनों की बीच दोड रहे है दोनों ही बल्ले बाज आप सभी दर्शकों का और एक बार स्वागत है अईसागरूप प्रस्तूत कोमल कप सीजन तीन में हमारे टाइडल पार्टनर है कोमल टेडिंग कॉर्परेशन हमारे जर्जी पार्टनर नाइट रोक्स ब्ल््यू ट्रेक पेंड उसमें हलका light हो dark हो doesn't matter blue is a blue and black is a black उसमें थोड़ा light हो थोड़ा dark हो ये सब objections नहीं आने चाहिए प्लीस थेंक यू जी दूसरे रन के लिए जा रहते लेकिन वापस बेज दिया जो की बिल्कुल सही किया हमारे टॉसका बॉस पार्टनर निशी मेड केर इनको भी दिल से दन्निवत स्पेशल कॉइन फॉर सीजन 3 हमने बनाया है और हमारे मैन अफ़ दमैच पार्टनर फ्लेर जिनके माध्यम से हर एक मुकाबले के मैन अफ़ दमैच जो परफार्मस हो रही है उनको हम ट्रॉफी से सम्मानित कर रहे है बहुत बहुत शुक्रिया 14 रौन एक विकेट के नुकसान पर 1.3 ओवर मैं राइजिंग स्टार्स तगटगर और गाउगुड़ा राइजिंग स्टार्स को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि कोपरेशन के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद फीर एक बार ट्रेक को लेके मैं बता दू लाइक बल्यू डाक बल्यू ये लाइट है ये डाक है मैटर नहीं करता बल्यू इस बलू प्लस ब्लैक उसमें थोड़ा कलर में 19-20 हो तो चलेगा ये खास ध्यान रखिए छोटी-छोटी चीजों के लिए आप अब अब्जेक्शन ना लिए चलिए विवान सेर एक बहुत ही important message हम देने जा रहे हैं जो YouTube के माद्यम से दर्शक देख रहे हैं यहां actually जो total score है 16 का वो actually 11 है क्योंकि 5 runs की जो penalty दी गई थी उसको और यह बहुत अच्छा त्रो लेकिन विक्टो के आगे catch पकईने की कोशिश की one bounce अगर लेते तो शाइड difficulty होती इसी की साथ total run हुए है total run हुए है 20-13 गिंदो में 22 रनों की जरूरत 13 गिंदो में 20 रन समय की मरियात अपने हाथ में सिर्फ और सिर्फ लाश के 6 मिनी थे बता देता हूँ मैं आपको 12 बॉल में 22 चाहिए सर 15 रन हुए है 12 बॉल 22 चाहिए सर 12 बॉल 22 चाहिए जो यूट्यूब पर ओडियंस देख रही है उनको total five runs addition दिख रहा है because penalty जो उनकी दी गई तो बैटिंग टीम को उसको फाइदा मिलेगा न so add कर दिये हमने run but the required runs are perfect 12 बॉल 12 गिंदो में 22 चाहिए जरूरत है 12 बॉल 22 चाहिए जरूरत है विकास विकास बाई बॉलिंग की शुरुवात करे गाउगुडा राइजिंग स्टार्स आपको टाइम बहुत कम है ध्यान रखेगा टाइम बहुत कम है मैं फिर एक बार तगदगर राइजिंग स्टार्स को बता दू कि अगर 10 बच कर 30 मिनिट हुआ तो मैच को वहां रोका दिया जाएगा इसलिए कम बॉल में जितने ज़ादा रन बनाओगे उतना अनरर आपका नंबर ऑफ बॉल्स विल भी नंबर ऑफ डिवाइडेड़ वे नंबर ऑफ रन्स कैलकुलेट होगा तो कम बॉल्स में ज़ादा से ज़ादा रन मना सकती है तो आपका नरर हाई लेवल पर आ जाएगा ध्यान में रखिए 10 बच कर 30 मिनिट हो जाती है तो गाउगूडा को इस समय में रन रोकने होगे ये बहुत बड़ी चैलेंजिंग है फुल तोस बॉल अंपायर का इशारा वाइड का लेगे पहले अतिरिक्त रन के साथ शुरुवात किये विकास ने दो विकास है काउगूडा राइजिंग स्टार में ये विकास जैन है अगली गेंड बल्ले बाद स्टेप आउट ओ वाड़ा शॉट क्या बात है बैतरी नंदा से नजाकट बरस्टोग चार रनों के लिए बॉल्स प्लीज कितनी बॉल्स हुई ग्यारा गिंडों में सतरा रन की जरुवट से रिवर्स कोरी हमें बताना बहुत इंपोर्टेंट होगा ग्यारा गिंडों में सतरा रन ग्यारा गिंडों में सतरा रन हार्श का और एक नजाकट बरस्टोग टाइमिंग बरपूर चार रन दस बॉल तेरा रन इसकी बाद का आज की दिन का तीसरा मुकाबला चिंतमणी साधरी और सावलता स्पाल्टन्स दोनुई टीमें तयार रही है तीन अखरी तीन मिनित जितने ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाएगे तगदगर वह दगदगर के लिए चलेंजिंग होगा वह फाइदे मंद होगा फिर ऐकबाल आस्मानी तोला या बात है आस्मानी तोला और हमारे कैमेरा में सटीस थे क्या बहतरिन कैच लिया है वेल ड़न दादा नवगल 77 नवगल 7 रन साथ रन देखे एक्चुली हमारे वीडियो ग्राफर श्री थे और तुड़ा ब्रेक टाइम था सतीज जाधा को लेकिन सतीज जाधा ने क्या पुराने दिन याद दिला दे सुन्दर कैश लिया और एक बैटरी निस्टोग क्या तीन गेन ने वीवान भाई मैच को पलट दिया तीन गेन ने मैच को पलट दिया है और इसी के वीच अब स्कॉर में चाहिए और आठ बॉल छे रन आठ बॉल में छे रन साथ बॉल में पाच रन अब भी भी मैच दोनों ही टीम के तरफ बराबरी पर है साथ गेंदों में पाच रन की अवश्यक्ता है गाउगुडा राइसिंग स्टार्स कोशिश कर रहे है कि कही न कहीं एक विकेट उन्हें प्राफ्त हो जिससे की थोड़ा प्रेशर बने कोशिश यहीं चल रही है लेकिन जिस प्रकार से बल्ले बाजी में हर्श अपना कमाल दिखा रहे आइस बार गलती हुई एक रन नहीं मिला डॉट बॉल है यह यानि की ओवर की समाप्ती बचे हुए में छे गेंडों पर रनो की अमश्यकता है में जलसे जल शुरू किया जाए प्लीज में चूरू किया जाए प्लीस में शुरू किया जाए प्लीज में उसL, में आपको बता दू अभी Eduardo कि स्कूल्स में एक्जांस चल रही है इसलिए थोड़ी वॉल्यूम को हम एक दो घंटे के लिए धीमी रखेगे मैच शुरू कीजिए आखरी छे बॉल में पाच रंग की आवश्यक्ता बॉलर्स नेम प्लीज हितेश हितेश अगेन बाजी करने आए हैं चलिए मैच शुरू कीजिए जल से जल मैं बता रहा हूँ प्लीज मैच शुरू कीजिए चलिए क्याच का मौका लेकिन डिफिकल्ट चांस दूसरे रंग के लिए दौरते हुए लेकिन हर्ष ने का नहीं दौडने की जरूरती हैं पाच गेंदे चार रर्ण जल्दी से जल्दी बॉलिंग कीजिए प्लीज चलिए बड़ा और इनके निर्दारित समय में बॉलिंग शुरूआत हो चुकिए बहुत यच्छा एट और कैच मिस हो गया कितना बॉल में कितना रर्ण चार बॉल में बॉल रर्ण चाहिए बता दू सिर्फ 30-40 सेकंड बचे है 2 रून मानने के लिए 2 रून मानने के लिए 30-40 सेकंड बचे है तीन बॉल एक रन आखरी 20 सेकंड बचे है तीन गिंदे एक रन और यह तगड़ा प्रहार और यहां पर राइजिंग स्टार्स की एक मैच को जीत लिया है तकड़गर राइजिंग स्टार्स ने यह मुकाबला जीत लिया साधरी प्लीज फिल्लिंग के लिए आजाईए सावलता स्पाडल से रिक्वेश्टे जल से जल अपने बल्लवाजी बेज दीजिए चलिए अगला मैच होगा अगला मैच किसका बता जीए चलिए हम मैन अफ्टो मैच ट्रोफी प्रेजेंट करने जा रहे हैं इस मैच चमबर दो की मैन अफ्टो मैच तकड़गर राइजिंग स्टार्स को बहुत-बहुत कॉंगरेशन्स गाउगुड़ा राइजिंग स्टार्स को बेटर लख नेक्स टाइम मैं दोनों टीम से धन्यवाद देना चाहूगा समय पे ये मैच पूरा करने के लिए बारा मिनिट में चार ओवर करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद चलिए सावलता स्पाड़न्स वर्सेज चिंता मनी सादरी चलिए हम तयार है मैन आपड़न मैच प्रेजेंटेशन के लिए मैन आपड़न मैच प्राओडली प्रेजेंटेट बाई फ्लेर चलिए स्वागत है अइंसा ग्रुप के माध्यम से ये मैन आपड़न मैच के हम ट्रॉफिय प्रेजेंट करने चारे और मैन आपड़न मैच जिन्होंने 19 रन का योगदान दिया हर शिर्जा मैन आपड़न मैच फॉर मैच नमबर टू ट्रेक पेंट चेक कर लिजिए यार देख लिजिए अब्जेक्शन आने पर नो अर्गमेंट नो डिसकर्शन पाच संग की पैनल्डी क्या बात है हर्श सबसे पहले तो कॉंगरालिजेशन आपको बहुत सारी मैच में आपस्टिकल्स थे मैच रुक भी गया था लेकिन आपकी बल्ले बाजी ने स्पेशली क्या टाइमिंग बहुत बढ़िया है सर आपका जो स्वीपर रिजन तोड़्स दो बांडरी एन एक मैक्सिमम इस छे रन के साथ आपने मैच का रुक बदल दिया स्वाल नहीं पुचंगार्श कांगराशिशन वंस अगें और राइजिंग सार तकटगर्गर्व वन इस मैच और हर्श इस आप मैच चलिए हम अभिवान सर की बास रुक करते जा मुकाबला शुरू होने जा रहा है हमारे सबसे बैतर टीमों में से एक चिंता मने साधरी टीम जिन्होंने टॉस जीत कर पहले गेन बासी करने का निने लिया है और साथा स्पार्टन्स जिन्होंने अपना पहला मुकाबला जीता जल से जल बदले बासी किया जाए चलिए मैदान पे सावलता स्पार्टन्स और चिंता मनी साधरी ने अपने अपने हलो हलो चिंता मनी साधरी ने और सावलता स्पार्टन्स ने अपनी कमान संबाल लिये रहूल शुरुआत करेंगे पहला ओवर चिंता मनी साधरी 11 जो सबसे बड़ी टीमों में से गिने जाती है लेकिन उनके सामने जो एक युवा प्रतिबाशाली टीम सावलता स्पार्टन्स की टीम का मुकाबला है ये दूसरा मुकाबला खेल रही है सावलता स्पार्टन्स और पहला मुकाबला खेल रही है चिंता मनी साधरी की टीम ओपनिंग लिया है अक्षय और स्रीपाल शुरुआत करे पंदरा मिन्ट में चार ओवर करना अनिवारिया है सभी टीमों के लिए एक ही नियम हमने रखा गया है otherwise there will be a penalty marks penalty runs पहले गेन बहुत यह चाहिट one bounce and it's let's see नहीं ball in play पेड को लगकर गेन अंदर रही है क्योंकि boundary के अंदर पेड है तो पेड को लगकर अगर गेन अंदर आएगी तो ball in play होगा शुरुआत हो चुकी है match number तीसरा जो कि शुरुआत हो चुका है इसके बाद का मकाबला श्री लुनावा youth group और rising star तकटगर दोने captain से request करूँगा कि toss के लिए तार रही है आओ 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 आज नहाँ आदा इस बीच लो फुल टॉस डिलिवरी रावल भाई की तरफ से एक बहुत यचा ख्लासिकल कवर ड्राइव लॉंग अफ कर डारेक्टी टार होंगा आउट बले बाज वहांगा आउट श्रीपाल को बिना खाता खोले हुए पैविलियन में लॉटना होगा बहुत ही जबरदस्त रो इसलिए चिंतामणी साधरी टीम के सभी जो खिलाडी है रेगुलर प्राक्टिस करते हैं रेगुलर क्रिकेट खिलते हैं यहां जब मौका था स्टम पर सीधा निशाना साधा और श्रीपाल जैसे एक बैतर अल्राउंडर को वापस पैविलियन लॉटा दिया सो पहले विकेट का पतन पहली सफलता मिलते हुए चिंतामणी साधरी टीम को तीन रन पर पहला विकेट गिरा है चार गेंदे शेशे इस पहले ओवर की राहुल एक बहुती अनुशासन बरी गेंबाजी करते हुए चलिए पहले विकेट का पतन हुआ है और नए बल्ले बाज आए है कीरती जिनको पहले मैच में मैन अफ़ दो मैच के ट्रोफी से सम्मानित किया गया पावर प्ले में उन्होंने सिर्फ दो रन दिये थे दो विकेट लिये और बहुती मैच टरनिंग मोमेंट थे यह बहुत इंबॉडन बात है आज पूरे सीजन 3 कोमल कप का ये दूसरा दिन हम सेलिबरेट कर रहे हैं आज 10 टी में दो गरुप में बटी हुई है 5-5 के गरुप में बटी हुई है गरुप C का मुकाबला नंबर तीसरा चल रहा है आज के दिन का पहला मुकाबला जीता सावलता स्पार्टन्स ने दो गिंदों में चार रन की अवश्यकता थी बहुत अच्छी गिंद बाजी का प्रिद्शन किया गया जहां मैन अदों मैच ट्रोफी से सम्मानित के गया कीर्थी को जो भी बल्ले बाजी के लिए है मैच नमर दूसरा बहुती करा मुकाबला गाउगोडा राइसिंग स्टार और तकटगर राइसिंग स्टार इनके बीच बहुत अच्छी गेंदबाजी राहुल द्वारा हमें प्राप्त हुई ये गेंद पर कोई रन नहीं आया ये एक अच्छा हेट लेके नमेड़ॉफ के फील्डर ने बहुत अच्छा त्रोज जरूर किया है बैक अप तोड़ी से देरी होसती हुई लेकिन एक रन तो मिलेगा इसी एक रन के साथ रनो किस्तिती बढ़ती हुई पांच पर इसके बाद का जो मैच नमबर चौटा खेला जाएगा श्री लुनावा यूथ ग्रुप लुनावा बनाम राइजिंग स्टार तकटगर दोनें कैप्टन से रिक्वेस्ट है कि तयार हएगा टॉस के लिए अगली के इन राहूल की इस बार आफ ट्रैकर डिलिवरी इंसे डाउट के लिए कोशी लेकिन बैतरिंग कैच और इसी के साथ बल्ले बाजुए आउट अक्षे इस गौन एक अची शुरुवात दिलाने के बाद अक्षे पैविलोन की और रुप करते हुए पहले मकाबले म अक्षे ने तेईस रनों का योगदान दिया था इस मैच में सिर्फ चार रनों का योगदान दिया और बहुत ही बैतरिंग कैच लिया गया तुर्ड़्स स्वीपर रीजन सुमित की काचिंग बहुत ही बैतर रही इसके साथ पहले और का खेश समाप्त पहले और के बाद रन बने हैं पाँच विकेड गिरे हैं दो यह नई बहले बास अमित स्ट्राइक पराते हुए चिंता हमने साथ एड़ी टीम शिर्वात करें चिंता हमने साथ एड़ी के लिए और यह पहली गेन पर बहुत अच्छा प्रहार और गेन जाती बाँडरी बार छे रनों के लिए पहलते दीन अन्दा से इस स्टोक को केला चे रन अमित ने आते ही अपने इरादे स्ट किये है बुलंद इरादों के साथ इस पहली गेन पर चे रन लगाया अमित ने गुड लाइन गुड लेंद पर ये गेन जरूर की गेती यहां पर तारीफ करनी होगी बल्ले बास अमित की जिस प्रकार से उन्हें ये पावरफुल स्टोक खेला और गेन को बॉंडरी के बाहर पहुचाया छे रनों के लिए रन बढ़ते हुए ग्यारा पर इस पहली गेन पर इस बाहर चेंज आफ पेस निलेश भाई अपना पुरा अन्भव या आजमाते हुए तोड़ साग गती में परिवर्तन किया और इस से ही तोड़ी सी तकलीब ज़रूर हुए अमित को बड़े स्टोक खेलने के लिए मतर एक रन मिलेगा रन एक एक रन के रूप में आ रहे हैं रनों की सिती बारा पर पहुची है आगे आकर एक कवर ड्राइव केलने की कोशीश लेकर मिल आफ के पास एक गेन प्राप्त होती हुए एक रन का और इजाफा एक रन की और बड़ोतरी रनों की सिती पहुची है लगी नमबर तेरा पर इस बीचे बड़ाई टले की नफीलर मौजूद है और कैच को कम्पलीट किया मौजूद भाई का बहुत ही बहतर कैच पर साथ कीती ने डिकलर जोन में एक रन के लिए खिला है रनों की सिती बढ़ती हुई 14 रनों पर 14 is the score 14 रन आखरी गेन इस दूसरे ओवर की बहुत ही अच्छा हिट सीधे लाउन के फिल्डर के बाद थोड़ी सी फर्म लिंग जरूर हुई और दूसरे रन के लिए दौरते हुए बहुत ही आस्ता ने इसे दूसरा रन कम्पलीट किया अमित और खेटी ने दौर की समापती दौर के बाद रन हुए है 16 रन एक विकेट की नुक्सान पर 2 ओवर 16 रन वन विकेट शुरुआत करेंगे सयम चिंत अमाणी साध्रेडिक किडी अपने फिल्डिंग को जल्दी तैनात करें ने दारित 15 मिनिट में आपको चार ओवर कम्पलीट करने है पावर प्ले का नेड़ने देते हुए अमपायर हमारे दोनों ही अमपायर शशी सर और सुर्यकान सर इनको भी दिल से धन्यवाद दो ओर के बाद रन हुए हैं 16 तीन विकेट के नुक्सान पर पावर प्ले के ओवर करेंगे सयम बहुत बढ़ी आगे इन बाजे सयम की लेकिन उन्होंने तो नहीं क्या बिलकुस सही निड़ने पावर प्ले का ये ओवर है सेम भाई को आप हमेशा देखते हैं कहीं बड़ी प्रत्योगिता हमारे इस कम्मुनिटी के लिए और्गनाइस करते हैं चाहिए वह MTC के माद्यम से और ऐसे कहीं बड़ी प्रत्योगिता सयम भाई और उनकी पुरी जो इवेंट है वाली इवेंट इनके माद्यम से के जाती है और खिलाडी बहुत बहतर है इस बार बैतरीन गेंड वाव वट अ डिलिवरी एक ट्रदिशनल फास्ट बॉलर आक्शन सही रिदम सही पिचिं सही लैंडिंग पैट जिस तरह से गिरते हैं और हाथ जिस तरह से एक ओपन चेस्टेड आक्शन है पिचिंग बहुत ही बढ़िया रही इस गेंड पर कोई रन नहीं मिला कोई स्कोर बना नहीं पाए मितेश और कीरती की ये जोड़ी इस बार कोशिश करे थे मितेश कीरती में एक रन निकाला स्टाइक लोड़ा है मितेश को इसी सिंगल रन के साथ रनों की सिती बढ़ती वी अठारा रन आन इस आउट मितेश को ना गाउट बहुत ही अच्छी विकेट ली है सहीम भाई ने मिकेट नमबर चौथा गेरता हुआ अठारा रनों पर रिकार्ड ब्याइंड विकेट जिसके हम बात कर रहे थे सहीम भाई एक ट्रेडिशनल फास्ट बोलर एक्षिन है और जिस प्रकार से पिचिंग ला जवाब रहे मितेश को आउट किया चौथिय विकेट का पतन हुआ मयूर ने बलने बाज स्टाइक परेंगे मयूर वाड़ बाल सहीम भाई बहुत अच्छी गेन बाजी रन आउट का मौका लेकिन थोड़ा सा दूर रहे गया इस बीच एक रन को पूरा किया रनों की सिती है 19 रन मेरे कहल से विकास हमारे साथ मौझे ते कॉमेंट आउट के मिल्कुल सही करें क्या बहतर बालिंग है फिर से एक बार वाड़ बाल हाफ ट्रैकर डिलिवरे दिस बार गती बहुत ही अच्छी पेस बहुत ही बढ़िया इसी के साथ तीसरे ओवर का खेल स अब रन हुए है 20 विकेट गिरे हैं 4 पर निडाय को लेकर आएंगे हितेश भाई तीर ओर के समाप्ति के बाद रन हुए है 20 चार विकेट के नुकसान पर टॉस के लिए हमाँ अमत्रित करेंगे श्री लुनावा यूथ ग्रूप लुनावा और राइजिंग स्टार तकडगड स्टाइक पर होंगे और नए बल्ले बाज बहुर बोले जैन पर पहली गेन पर बहुत यह चाक्रमान लेकिन देखना होगा क्या चाहिए या नहीं ओ क्या चूटा और इस बीच मिलेगा पहली गेन पर चौका अगली गेन बहुत ही अच्छे बहुत ही नजाकत बरा स्टोक उतनी बड़िया फील्डिंग बहुत ही लंबा दाइरा तै करना पड़ा स्वीपर फील्डर को और सुरक्षित रखा गेन को सीमा रशा के अंदर रणो किसी थी बढ़ती हुई 27 रणों पर पहले गेन पर चौका आया उसके बाद वाइड और दूसरी लीगल डिलीरी पर आये दो रण 27 पर बढ़ता हुआ स्कोर इस बीच बैक फूट पर कट करने की कोशिश देखना होगा फील्डर गेन के पीछे दौड रहे और गेन ट्रावल हो रही है देखना होगा अमपार का क्या नेने मिलता हुआ केवल दो रण मिलेंगे यहां डिकलेर शेत्र है डिकलेर जोन है अल्मोस्ट जो थर्ड मैन वाइडिश थर्ड मैन या डीप पॉइंट यह सारे जो ख्षेत्र है यह सारी अराउंड वाइडिश थर्ड मैन का जो रीजन है वो डिकलेर जोन है सो ध्यान रखना होगा बल्ले बाजो को भी इस बीच फिल टास दिलिवरी कलायों को बहुत अच्छा इस्तमाल और बैतरी फिल्डिंग मारु भाई की इस दर्म्यान दो रन दोड़ कर पूरे करते हुए कीर्थी और मयूर अच्छी रनिंग बिट्विन दिविकेट 31 रन पर बढ़ता हुआ स्कोर दो गेंदे शेश है 31 इस दे स्कोर अगली गेंट फुल टास दिलिवरी बहुत या चाक्रमण मेट्विकेट पर फीलर मौजूद है और जब तक तरो आए दो रन दोड़ कर पूरे किये कीर्थी ने है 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 चलिए आखरी गेंट आब डाइट के लिए चाहते देखी थी चलिए एक ही रन यहीं की इनिंग्स की समाप्ति की गोश्ण चार ओवर के निर्दारित खेल में 34 34 इस टोटल और 35 इस टागेट 35 का डाइट है चिंटामणी साधरी अपने बाट्समेन को तयार रखेगा और सावलता स्पार्टरं तुरंद अपने फीलर्स को बेजिए प्लीज जल से जल स्टार्ट किजिए सावलता स्पार्टरं के कैप्टन से रिक्वेस्टे फिल्लिंग जल से जल लगाई है जल से जल फिल्लिंग लगाई है सावलता स्पार्टरं फिल्लिंग लगाई है और चिंता मनी सादरी आप प्लीज जल से जल बल्लेबाजी के लिए उतारिए कितना टुवीन है थर्टी फाई थर्टी फाई टू विन चिंता मनी सादरी के वल्लेबाज प्लीज जल से जल मैदान टो उतारिए चलिए तो मैच शुरूरात करते हैं अरे यार टोस टोस करो मैच पहले बल्लेबाजी नहीं उतारे। कि अरे अरे टोस करा लो थे कि अरे आटी चलिए हम टॉस के लिए तयार है इसके बाद का जो टॉस है निशी मैड केर कुमल हमारी टॉस का बॉस के प्राउड पार्टर है निशी मैड केर कोमल इसकाल एन कोमल इट इस मनीश भाई क्या लेंगे चलिए कॉल देंगे सो दोनों ही टीम को बहुत बहुत शुब काम ना है नेक्स्ट मैच के लिए साहिल भाई ज्यादा बातें नहीं होगी क्योंकि अभी अब मैच हम शुरू करने जाए बट नेक्स्ट मैच के लिए आप दोनों ही टीम को बहुत बहुत शुब काम ना है कॉल जाओ साहिरे जाओ जाओ से हाँ चलिए मैच की तरफ रूप बढ़ाते हैं स्कोर प्लीज और बॉल प्लीज स्कोर प्लीज बॉल प्लीज निलेज भाई सामना कर रहे बाहरी किनारा लगा और बॉल गई एक रन डिकलेर जोन में प्लीज निल सकति दिएहा हैं लोग झेज़ प्लीज बॉल उने कर रहे बाहरी की तरफ गितर मी तर महाई सकता है कर दSiो कमाना है को मोः बॉल प्लीज प्लीज गुल है फिर एकबर बॉल डिकलेर जोन में एक रन मिलता हुआ चिंतामानी साधिरी को कि एक रन मिलता हुआ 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 है चिंतामानी साधिया जोन मिलता है चिंतामानी साधिया जोन मिलता हुआ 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 है लेकिन कैच ड्रॉप होता हुआ ड्रॉप पर एक किलाडी तैनाज जरूर है लेकिन डिफिकल चांस था एक कैच के लिए पहले ओर की समापती एक ओर के बाद रन बने है पांच बिना कोई विकेट के नुकसान पर दूसरी ओर की शुरुआत करेंगे केरती जरूर है जो मैच नंबर एक के विजयता रहे मैन अफ़ द मैच विजयता रहे जिनने अपने एक ओर में दो विकेट लिए सिर्फ दो रन दे कर और वही बॉलिंग का फॉर्म इस मैच में भी कंटीनू रखने की कोशिश करेंगे और ये कैच रिशब एस आउट बहुत ही बड़ा जटका लगता हुआ चिंटामनी सादेडी की टीम को और पहली सब बलता मिलते हुई सावलता स्पार्टन्स और कीर्थी को जीत का जश्न मनाते हुए सारे खिलाड़ी को जानते हैं रिशब का विकेट कितना वैलियोबल है रिशब जिसे एक सबसे अच्छे बल्लेबास पैविलियन की और अब बढ़ते हुए नए बल्लेबास आएंगे मयूर जिनने अच्छा शेतरक्षिन किया उनके बाटिंग के लिए जाने जाते हैं मयूर लेट सी इंपोर्टन नमबर तीन पर बल्लेबासी करेंगे पांच रन पर ये पहला विकेट गिरा है रिशब के रूप में और अपने आपसे नाकुष है नाराज है जिस प्रकार से ये स्ट्रेक को वो खेलना चाते थे टोवर्ड्स अ मिडविकेट रीजन बाट कनेक्शन सही हुआ नहीं बल्ले का निचला हिस्सा लगा और बैट कहीं न कहीं मुड़ गई और इसी वज़े से वो गेन ट्रैवल हो नहीं पाई सीधे फीलर के हातों में गेन गई नहीं बल्ले बास आएंगे मयूर तयारे कीरती और एक गेन के लिए बहुत ही बढ़िया टेकनिकल स्टोक मरूर ने व्यक्तिगट काता कोला इस एक रन से टीम का स्कोर पहुचाया छे रनों पर 17 गेंडों में 16 गेंडों में 29 गेंडों की जरूरत दिशाईन गेन बास एक कीरती कोशिश करें कि और स्टोक के बाहर करें गेन को लेकिन इस बार पूर तरह से अपने लाइन पर चोके वो जानते हैं कि बहुत ही अच्छे बल्ले बास है निलेश जो की जाने जाते हैं अपने आकरामक स्टोक के लिए इस बार बिलकुल सही गती में परिवर्तन तेज गेंड की मिडल स्टम पर मिडल रंस आप स्टम पर ये तेज गेंड की गई पूरी तरह से चूके निलेश कोई रन नहीं डॉट बॉल साथ रन पर बना हुआ है स्कोर और इस ताइम क्लीन बोल चारो काने चित दूसरे विकेट का पता है दबेकमान निलेश भाई एस आउट झाल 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 नहीं बल्ले बाज आये हैं बावेश भाई मरूर का साथ देने के लिए दो नहीं ओपनिंग के बल्ले बाज पैविलन में अब लोट चुके हैं कीरती भाई को दूसरी सफलता में पहले रिशब को आउट किया और इसके बाद एक बड़े खिलाड़ी निलेश भाई को आउट करते हुए चलिए यह डॉट बाल कीरती की बहुत अच्छी डिस्सिप्लिन गेन बाजी हमने देखी है पहले मैच में भी कीरती ने सिर्फ दो रन देकर दो विकेट लिए इस मकाबले में उन्हें ने दो विकेट लिए है यह टोटल स्कोर हुआ है आट रन एक गिन बाकी और सिर्फ स्वीटली टाइम किया है टोवर्ड़ लॉंग ओफ रीजन एक रनों के लिए दो वर का केल समाप दो वर में रन बने है नो विकेट गिरे है दो बहुत इस सफलता पुर्वक इस ओवर को संपन ने किया नो रन नाइन रन जार अर अन्दर स्कोर बोर्ड अन्दर के बाद नो रन प्रहत रिए में प्रुश अन्दर को अन्दर किया दो बाद बाद प्रब्डियर बादान ने लिए दोर के समाप्ति के बाद नौरन बने है चले शिरुवात करें सावलता स्पार्टन्स वाड़ शॉट क्या बात है देख घुमा के यह बड़ा सिक्सर वाड़ शॉट चले इसी चे रन के साथ टीम चिंता मानी साधरी के सारे खिलाडी खुश नजराते है रनो की सिती 15 पर पहुच चुकी है ग्यारा गेंदो में 20 रन की जरूरत बावेश के बल्ले से आता हुआ यह बहुत ही ताकत और स्टोक अमित की अगली गेंद इस बाव फिर से कोई फीलर तरह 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 नहीं वन बाउंस ओर दफेल्स चार रनों के लिए दो गेंदों ने मैच का रुक पूरी तरह से बदल दिया अब 10 गेंदों में 16 रन की अवश्चक्ता बर्ड़ बोई विशाल भाई ने इस गेंड को फेका है अमपार के पास पन से गेंड एपी बर्ड़ टू यू विशाल भाई इंसाग्रूप के मारे विशाल भाई जैन इनको जनम दिन की बहुत बहुत शिवकाम ना है बहुत ही तगड़ा मुकाबला चल रहा है शिरुवाती दोर पर दोर के समापती के बाद ऐसा लग रहा था कि सवलता स्पार्टन्स इस मैच में और अपनी पकड बनाएंगे लेकिन जिस प्रकार से बावेश ने एक सिक्स और एक चौका जड़कर दसरन अपने नाम पर कर लिए और टीम को बहुत ही नजदीक लाके खड़ा किया है जीत के दुआर के पास और बहुत ही बहुत ही बहुत ही तरीन कैच क्या बहुत है कैच इस विन माच इस और इन पंबलेबास बावेश को किया है आउट नए बल्लेबास विकास नौग इंडो पर सोला रन की ज़रुयत है लेकि हर एक गेन पर कुछ ना कुछ हरकत हो रही है और दोनों इन टीमों के पास एक एक बार माच जा रही है आ रही है जा रही है आ रही है लेकिन सावलता स्पार्टन्स की गेनबाजी की स्टेंच सबसे बहतर रही है मुकाबले में पहले मुकाबले में भी उन्होंने वो प्रेशर को जेला प्रेशर को अपने पास रखा और मैच को जीत लिया लेकिन इस बार चिंतामणे साड़ेट जैसी एक बड़ी टीम है लेकिन बाविश आउट होने के बाद नहीं बले माज विकास और मयूर किस तरह से इस मैच को कम्प्लीट करेंगे 9 गेंदे 16 रन की ज़रूर हाफ ट्रैक कर डिलिवरी अगर ये कैच लेते तो और रोमाँच बढ़ता लेकिन ऐसा नहीं हुआ आठ गेंदे 15 रन आठ गेंदे 15 रन अमित तयार अगली गेंद के लिए इसे एक बार पूल करना चाहते रहे इस बार इप स्क्वेल एक रिजिन पर किलाडी मौजूद है एक रन से इस अंदुश्ण रोगा बहुत ही बड़ी आफ फिल्डिंग सावलता स्पार्टर अप फिल्डर बहुत ही सही तैनाथ किये गए किमल एक रन प्राप्त होता हुआ साथ गेंदे 14 रन इस ओर की आखरी गेंद बहुत बढ़िया बहुत अच्छी गेंद बाजी डारेक्ट इट नहीं कराब त्रोग जरूरत थी गेंद को अपने हाथों में पकड़ा नहीं था तुरंट त्रोग कर दिया चींतामानी साथरी की टीम का स्कोर है ट्नी टू चेंदों में 13 रन की जरूरत है चेंतामानी साथरी टीम तीम विकेट अभी तक गिरह है चेंद में 13 रन की जरूरत 6 balls, 13 runs are required मयूर गेन बास ही करेंगे सामना करेंगे विकास, 6 गेन दे 13 रन की जरूरत 6 balls, 13 runs ये white ball है अमपार का नेनाय मिलता हुआ 6 गेन दे, 12 run की जरूरत प्रेसर सिटुएशन है दोने टीमों के लिए 6 गेन दों में 12 run की जरूरत विकास भाई ने बहुत अच्छी तरी से बल्ले बासी किये तो आपको wide मिलने के chances ज्यादा है मनीश भाई लुना भाई, यूथ ग्रूप 6 गेन दे, 11 run की जरूरत इस बाद, फुल टॉच दिलिवरी और गेन बास, तो बादी के बाद, 4 run के लिए क्या बात है दो wide ball ने तोड़ा सा प्रेशर में डाला गेन बास को और विकास ने इसका पूरा यूटिलाइजेशन किया 4 run 5 ball, 7 run 5 ball, 7 run 5 ball, 7 5 ball, 7 run 5 ball, 7 run और एक wide सावलता स्पार्टन्स ये ओवर में 3 extra run दिये है 5 ball, 7 run अगला मैच, अभीजीद भाई, लुनावा वर्सेस, तगत गल, राइजिंग स्टार्स चलिए, लुनावा ने टोस जीता है, और लुनावा का डिसीजन अभी आना है यहाँ पर तो, और तो, बॉल गई 3 run, कुल मिलाकर 3 run कुल मिलाकर 3 run सर चलिए, 4 ball में 3 run की आवशक्ता, चिंता मनी साधरी को सयम भाई, अपना सयम कोते हुए, तोड़ा सा पैशर में है नॉर्मली हम उनको पैशर में देखते नहीं है लेकिन इस बार, माच इतना रोमान चेक है सावलता स्पार्टन्स, 4 गेंदे, 3 run बहुत अच्छा हिट, बहुत बढ़ी हिट, ओवर तो भी एक मिला इसके पहले गेंड पर उसका फाइदा मिलता हुआ तीन गेंदे, 2 run, 3 balls and 2 runs are required चींतावणी साधड़ी की टीम ने ये मैच को बहुत ही अच्छी तरह से बनाया है और अब जीत के देलीज पर खड़े है लेकिन उनके सामने सावलता स्पार्टन्स की टीम खड़ी है और एक वाइड बॉल, 4 extra's आया है इस over में और एक over throw यनकी 5 run ऐसे एक के free दे दिये सावलता स्पार्टन्स, सिर्फ एक run की जरूरत तीन बॉल, एक run ओ, he's out, clean ball विवन भाई, माई कॉन करो, माई कॉन करो माई की बन दे रहे है हलो, हलो जी लिए मैच में अपड़ी रोमाज बना हुआ है जो बॉल में जरूरत है मैं लुनावा का decisions प्लीज जल से जल दीजिए आप पहले बल्ले बाजी करना चाहेगे या गेन बाजी परलेल है विकेट विकेट बराबर है तो एक एक point मिलेगा और नहीं बराबर है तो रन नहीं बनाएंगे तो एक एक point न आपको द्रौ है अजर रहना तो और विकेट रौभ होता हम लोग तो बराबर है तो तो नहीं को दो पंड बलेगा यह दिखी नहां सर चलिए दो गेंदे एक रन की जरुवरत चार एक्स्टा और एक ओर तरो का एक्स्टा रन तो पांच रन एक्स्टा है दो बॉल एक रन की जरुवरत और यह एक रन भूरा किया चिंता वने साथ डिडिकी टीम ने यह प्रेशर बरा मैच जीत लिया है वेल्डन, कॉंग्राजुलेशन्स सर्म भाई, निलेज भाई, मलबार उनकी पूरी टीम वेल्डन, कॉंग्राजुलेशन्स नेक्स मैच, लुनावा प्लीज आईए, श्री लुनावा यूद ग्रूप और राइजिंग स्टार्ट तकडगर मुकाबले की शुरुआत करें लुनावा लुनावा टीम ने तोस जीत कर सबसे पहले गेन बाजी करने का निर्णाई लिया है और वही सामने तगदगर राइजिंग स्टार्स को चैलेंज दिया है बल्ले बाजी करने का, लुनावा प्लीज जल्दी फिल्लिंग सेट कीजिए मनीश भाई, मनीश भाई लुनावा मनीश भाई अश्मिन भाई प्लीज जल्दी फिल्लिंग स्टार्ट के लिए प्लीज जीतू भाई चलिए तगदगर राइजिंग स्टार्स बल्लेबाजी के लिए आजाईए निलेश भाई की टीम चिंतामरी साधरी को बहुत-बहुत congratulations जीतने पे चलिए मैश शुरू कीजिए जल से जल लुनावा टीम प्लीज लुनावा टीम लुनावा टीम जल से जल फिल्लिंग के लिए आईए प्लीज तगदगर राइजिंग स्टार्स वल्लेबाजी के लिए प्लीज क्विकेट पर आईए मैंने अभी-अभी मैच हुआ जिसमें चिंतामरी साधरी ने एक जीत हासिल की है सावल्ता स्पार्टन्स के खिलाफ तो मैं चिंतामरी साधरी को बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ और वही सावल्ता स्पार्टन्स को बेटर लग नेक्श टाइम कहना चाहूगा प्लीज जल से जल मैच शुरू कीजिए क्हा चाहता हूँ विबान भाई मैन भाईश भाईब लिए जोर दर ता है यह भाईश भाईश के लिए मैन भाईश सब्सक्राइब और लिए है चलिए तो एक बार भावेश भाई को हमारी तरफ से बहुत-बहुत बदाई बहुत ही शांदार पारी खेली और उन्हें बहुत-बहुत बदाईया चलिए हम आपको बता दिये लुनावा टीम और राइजिंग स्टार्ट को 16-16 मिनिट दिया जाएगा चार ओवर का 16 मिनिट में लुनावा लुनावा टीम आपको 16 मिनिट चार ओवर के लिए मैच शुरू किया जाए बोला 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 चलिए मैच शुरू कीजिए मनीश भाई प्लीज मैच शुरू कीजिए बोला चार वगर maगर बोला चार ओवर के लिए कीजिए झाल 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 जाल झाल वो, पहले स्विल अंग होया है हाँ वाइव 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 झाल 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 वालिंग पर जीतू है चलिए जीतू और स्ट्राइक पे हैं पहली मरतबा एक स्ट्रेट ड्राइव करने की कोशिश करेते हैं और यहां पे जटका लग सकता है और इसी के बीच में पहला विकेट पहला विकेट तगदगर राइजिंग श्टार्स का हेलो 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 आपको 16 मिनित में यह इनिंग पूरी करनी है समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए प्लीज जल से जल यह इनिंग पूरी कीजिए हुए अच्छे विश्टर रिमोजाइज। हेलो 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 जेम्स एंड जूइलरी का रमेश जी रहावत हमारे बीच मौझूद आइशिंसा ग्रुप और कमिटी आपका तेहदील से स्वागत करते हैं राकेश भाई बॉटम जो एक तारंटर बल्लेवाद है हमारे बीच हम आपका तेहदील से स्वागत करते हैं चीए स्वागत है रमेश भई आपका हमारे इस आहिंसा गृप दोरा आओजित कुमल कब 2019 सीजन टीम में हमारे जर्जी पार्टनर है लेकिन जर्जी पार्टनर से ज्यादा हमारे इस आहिंसा गृप के सदस्य है हमेशा ही उनका प्यार आशिर्वाद और साथ हर साल के तरह इ हमेश भाई यह आज के दिन का मुकावला नंबर चौथा चल रहा है टीम टकडगर राइजिंग स्टार्स ने बनाए है तीन और इस बीच और एक विकेट इस आउट बहुती शान दाविकेट तीन विकेट मास कीजिएगा तीसरा विकेट चला गया है नुरावा की यहाँ मैं फिर एक बार रिक्वेस्ट करूगा लुरावा टीम से समय की मरियादा को ध्यांगने रखते हुए आप थोड़ासा फास कीजिए मनिश भाई थोड़ासा सपोर्ट कीजिए हमें यह 15-16 मिनिट में यह इनिंग पता नहीं है और साती साथ हमारे काका तगदगर राइजिंग स्टार से आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आपके प्लेयर्स को 15-16 मिनिट में वो अगली इनिंग हम पता ले थेंक्यू सो मच मनिश भाई एन काका चलिए मेंच की दोरफ रूप बढ़ते हैं जित्तु भाई राइट हैंडे बेट्समेल स्ट्रेट प्लाइज किया बाल मनिश भाई क्या आते हैं सब्सक्राइब बाल मनिश भाई कि उनके प्रेजन से आते ही क्या क्रिकेट डेखना में मिली है जिस प्रकार से लेग बिफो विकेट और एक बैतरी नंडा से रनाउट लिया है चैंपियन टीम हाली में एक बड़ी प्रत्योंगीता जीती है लुनावा ग्रूप ने उनका ये क्रिकेटिंग पर्फॉर्मंस कोमल कप में भी बरकरार रखते हुए और निशी दूप पर एक बहुत अच्छी बात विवान भाई ने हमें यहां बताई गई है रमेश भाई आपका दिल से फिर से एक बार स्वागत है चार विक्टो का पतन हो चुका है और ग्रूप डी का मैच ज़रूर आप देखें यह मैं आपसे निवादर करेंगा क्योंकि मुंडारा इस गाउ के रहीवासी और हमेशा गाउ का नाम आज उन्होंने पूरे दुनिया भरे में मशूर किया है ज्वेलरी के माध्यम से अश्मिल नाज अश्मिल बॉलर ने बिपिं मिखिल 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 का समना करें वल्ले बाद एक रिवासीप बाने की कोशी उसमें शक्षब रहे है फो लंस की तरफ शार और रमेश भाई हमेशा ही एक पेना देते रहे हैं अपने इस गाउ के माध्यम से आज उन्होंने अपने इस गाउ का नाम पूरे दुनिया बर में मशूर के अश्मिल से जोलरिस के माध्यम से गाउ के अद्धिक्ष भी है हमारी समाज के अद्धिक्ष भी है उनका मैं दिल से एक बार स्वागत करूगा प्लीज जोरदार तालिया रमेश भाई के लिए हमारे बीच मौजूद है कुमल कप 20-19 सीजन तीन में स्वागत है से आपका क्रिकेट की और बढ़ते है विवान सर चलिए सर मैं बताना यह दूसरा हो रहे तीसरा हो रहे जल्दी से जल्दी है मैच शुरू किया जाए प्लीज चलिए नव बार में नो रख अभी जी पिछले मैच मुनावा में मिथिल ने एक शांदार गेंबाजी की थी आखरी ओर ने तीम बल्यबाद को बल्ला खुलने का मुका नहीं देने बल्ले को बंद करके रखाया इस तरह से कि नहीं तो कोई चौके लग रहे और नहीं तो कोई ठुके फिर एक बार रेको और इस बार तारीहा वारियों की बैक्समेन की रुगान सर क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने जो स्पोर्ट्समेन स्पिरिट दर्शाई है ये काबिले तारीफ है काफी कम प्लियर्ज होते हैं जो एक स्पोर्ट्समेन स्पिरिट दिखाए उनको पता था कि गेंड बाहरी किनारा लेके हलके से विकेट कीपर में कैस कर लिया है अपील की अमपायर का कोई आदेश आता उसके पहले ही बल्लेबाज पैविलें की तरफ रूप मोन लिया था इसे कहते हैं अट्रू स्पोर्ट्समेन स्पिरिट इस बात के लिए काका को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद लेना चाहूगा बहुत ही एक अच्छे सीनियर खिलारी है समझदार खिलारी है और हमेशा सपोर्ट करते हैं चलिए मैस की तोरब रूप परते नितिल फिर एक बार छोटा सा अस्मानी तोला यह फूटा कैट तो नहीं ता अच्छी प्रदर्श्रिंग की लेकिन कैच हाथ में नहीं आया और इसी बीच कोई भी रन नहीं येस ओवर हुआ दो ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर वन शोट मैं आ गया चलिए वन शोट खेल रहे ओके दो ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर हुआ चलिए शूरू करते हैं मैच क्या हुआ चलिए दो ओवर के बाद नौरन हुए है और विकेट गिरे हैं पांच छे विकेट गिरे हैं नेक्स्ट मैच गावगुडा राइजिंग स्टार्स और चिंतामने साधरी इलवो दोने ही टीम के कप्तान से रिक्वेस्ट है कि टॉस के लिए पधारे इसके बाद का टॉस रमेज भाई इनके शुबातों से किया जाना है प्लीज मैच जल से जल शुरू कीज़े समय की मर्यादा को ध्यान में रखे और रेडी बारा मिनिट में आपने दो ओवर किया है प्लीज चलिए पावर प्ले ओवर कर रहे अश्वीन दो ओवर की सवाप्ती के बाद स्कोर हुआ है अश्वीन पहली मर्तबा मौला ली एक लेक साई ने फुलेक किया है स्कोर बढ़ता हुआ तेरा रनों पर बहुत अच्छी कोशिश की जैज़ बाई ने लेकिन कहीं न कहीं जो अनिविन ग्राउंड है इस वेशिश अपना बोडी बालेंस खोया और इस दर्मियान पहला चौका हमें देखने मिला इस ओवर का बले बाज़र साहिल, कैप्टन तयार, एक बड़ा हीट इस बाट अपेट इस चाहन से कैट लिए और कैच आराम से बगड़ लेंगे, यहाने की विकेट नंबर सातवा गिरता हुआ, तगदगर राइजिंग स्टार के साथ विकेट, धरा धर, धरा धर धर एक बात विकेट गीर है, यहान पे तगदगर राइजिंग स्टार का एक बहुत ही नो परसोमर्स इस मैच में हम हमारे बीच में अभीजित भाई, S.S. James and Jewelry के धवल भाई रानावात आए हैं, मैं उनका अहिंसा ग्रूप के माध्यम से, तेहे दिल से स्वागत करना चाहूँ, धवल भाई, रानावात, वेल्कम डवल भाई, स्वागत है, अभीजित भाई, आप कंटिनी करो, मैं आत चलिए, रूप लेते हैं, नेक्ट मैच के टॉस की तरफ, अगला मैच खेला जाएगा, गाउगुडा राइजिंग स्टार्स, वर्सेस चिंता मनी सादरी 11, हमारे बीच, रमेच जी रानावात, S.S. James and Jewelry के टीशर्ट स्पॉनसर है, उनके हाथों से ये टॉस किया मैं रमेच जी रानावत से रिक्वेश्ट करूगा, कि प्लीज बीच में आईए, और अनिल भाई से रिक्वेश्ट करूगा, कि ये साइड आजाईए, इसी के बीच में चिंता मनी सादरी ने ये टोस्ट जीता है, और पपा आवा, पड़े देना, ये टीक है, येस, येस, वेलकम सर, आपका दिल से स्वागत है, कोमल कप अभी सुननिस में, रमिल का हमारे प्राउड पार्टनर है, जिनके माद्यम समें, सारे प्लेस के लिए जो टीशेट प्राउड गया, सर क्या कहेंगे इस बार, सीजन नय है, और आपका सपूर्ट सबसे एम राए, क्या कहेंगे अइंसा ग्रुप के बारे में, और इस पूरी संस्क्रेंट के बारे में, हमारे गाओ के विकरांद भाई ने हमें फॉन किया, मेरे प्रियो मित्र कमल के बतीजे है, तो इनका फॉन आया, तो में पहली बार मेरे से इ सबस्क्रेंट के इने, और में पहली बार देखना हुए एक कप आपका, तो में आगे-आगे देखूंगा, बताओंगा कैसे क्या है, तो इलाग पहली बारी मेरे एंक्यू हुए, देखते है, तांक्यू, थेंक्यू, रमेंट बहुर्द शुक्रिया, तो इस प्रिस आप मै बॉलिंग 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 बॉल एक आस्मानी तो होते हैं तो यहां पर थोड़ा सा नुड़ावा के लिए तब दे सकते हैं लेकिन देखना हो यह होगा कि आने वाली पांच बढ़ क्या रख लेका दिये का चलिए वीरल की दूसरी केंग फिर एक बार हलका अस्मानी तोला फिल्लर मौझूद बहुत भी मिथिल की शांदार फिल्लिंग और एक रल से दोर बल्लेवाद से लिए तोस्ट चलिए तैंक यू सो मच फिर से एक बार हमारे साथ सिलेबरिटी जोन में उपस्तित है रमेश भाई एसे जन्स जोलरी के जिनके माध्यम से हमें जर्जिस प्रोवाइड की गए लेकिन ये उससे भी जादर एक सबसे अच्छी बात कि उनसे जब पहले दोर पर बात की गई उन्होंने पहले ही बात में एगरी किया कि चलिए कोमल कप में हमारे तरफ से जो मैं योगदान होगा उन्हें निश्चीत रूप पर दोंगा और आज हमारे साथ अपना कीमती वक्त निकाल कर इस मुकाबले में अपनी उपस्तिती दर्शार है सो दिल से एक बार स्वागत है रमेश भाई इनका समाज के माध्यम से कहीं सामाजिक कारिया उन्होंने किये है और आज हमारे इस और एक सामाजिक पहल में उनका साथ इस आइंसा ग्रूप प्रस्तुत कोमल कब सीजन तीम में प्राप्त हुआ है मैं दिल से उनका आभार व्यक्त करता हूँ आइंसा ग्रूप के माध्यम से और उनका स्वागत करता हूँ कोमल कप सीजन 3 में क्रिकेट के और बढ़ते है टोटल रन्स हुए है 20 विकेट गिरे है 9 तीन दशनलो तीन ओवर आकरी विकेट आकरी भल्ले बाज अब विकेट पर आएंगे सबसे कम स्कोर माना जा रहा है इस पूरे टॉर्नमेंट का ग्रूप सी का इसके बाद आकरीम काबला खेला जाएगा गाउगुडा राइजिंग स्टार्स बनाम चिंतावनी सादरी चिंतावनी सादरी टीम ने टॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का निनन लिया है अभी अभी हमारे बीच SS जैंसन जुलरी हमारे जर्सी स्पॉंसर रमेजी रानावत वोजूद है उनके कोमल हाथों से अभी अभी अगले में चिंतावनी सादरी और गाउगुडा राइजिंग स्टार्स का टॉस हुआ है जिसके बीच चिंतावनी सादरी ने ये टॉस जीता है और पहले गेन वाजी करने का निर्मे लिया है एक हलका सफली किया फिलर ने थोड़ा सा मिस्फिल किया दूसरे रन भाग रहे और मैं बोलूगा ये दो रन लेने में सफल रहे तीसरे रन की भी कोशिश करे यहाँ पे अमपायन ने डिक्रेर दिया है दो रन स्कोर हुआ है 22 और बोल्स हुई है अक्री ओवर की चार दो बोल बाकी है चलिए एक सिधा कट और फिल्लर चलिए मैं आपको बता दू आखरी बॉल बाकी है एक बॉल और स्कोर हुआ है आखरी बॉल आखरी बॉल वीरल की इसी निंग की चलिए देखते है एक हवे में फ्लीक और बॉल गई दिकलर जोन में अमपार का इशारा दो रन चलिए इसी तर से इनिंकी सवाप्ती स्कोर पहुचा है 25 रन 26 रन का टर्गेट लुनावा के लिए एक शांदर और बहुती सुन्दर गेनबाजी का प्रेडर्शन दिखाया लुनावा टीम ने चलिए 25 रन बनाए है टीम तगड़कर राइजिंग स्टार्स ने और 26 रन का लक्ष रखा गया है चैंपियन टीम श्री लुनावा यूद ग्रूप लुनावा लुनावा के टीम ने हाले में एम टीसी चलिए अपनी फिलिंग जल्दी से जल्दी तेहनत कीजिए आपका समय शुरू होगा 11.45 11.45 का आपका समय शुरू होगा सर 16 मिनिक में सर आपको 4 ओर करने थैंकियू सो मच चलिए शूरू करते हैं एक बहुती शानधर ये मैच होने जा रहा है राइजिंग शार्स तगदगर और लुनावा के वीच में जहां पे तगदगर राइजिंग शार्स ने पहले बल्ले बाजी की है और 24 नन मारे है 25 नन मारे है और 26 ननों का लक्ष दिया है लुनावा टीम को लुनावा यूद व्रूप की टीम हाले में MTC कप उन्होंने जीता है और निशीद रूपर फाइनलिस्त है और निशीद रूपर कोमर हर पाच मुकाबले खेले जा रहे हर ग्रूप वाइस और आज का ये मुकाबला नमबर चौथा चलता हुआ 26 ननों की जरूद बॉल दे बॉल दे ना भाइ बॉल दे लेकिन क्रिकेट के प्रमुक इस खेल के माद्यम से समाज के सभी लोगों को आमंत रित करना एकत रित करना ये मुक्या उद्धिश्ट रहा है कुमल कप सीजन 3 का गए साल बाइंदर में आयोजित किया गया सीजन 2 इस बार सब के रिक्वेस्ट पर और सब के सुझाव के तौर पर हमने गोरगाओ के इस प्रभोधनकर भवन के इस मैदान में ये टोर्नामेंट का आयोजन किया गया है सो बहुत अच्छा संसकरण है लाइव टेली कास्ट आज पूरे 185 देश्चों में ये मुकाबला सीधे लाइव प्रसुत किया जा रहा इंसाग्रूप के माद्यम से और डिजिटल स्कोरिंग डिजिटल आप बना गया है ताकि सारे खिलाडी अपनी जो क्रिकेटिंग अनलाइज है उसको बताए, प्रात करे, समझे, सीखे ये एहम बात डिजिटल स्कोरिंग के माद्यम से की गई है व्यूज, येस मैं अब भी उसी बात के लिए बताने जा रहता विकरान सर कि 3600 से अधिक लोगों ने कल का मुकाबला लाइव देखा और बहुत अच्छे संदेश वाट्सअप के माद्यम से परसनल एसमेस और फोन कॉल्स के माद्यम से इंसा ग्रूप विकरांद भाई इनको प्राप्त हुए इसी तरह से अगर हमारे समाज के लिए और अच्छी प्रत्यों गिताए आयोजित करती रहे तो निशीत उपर हमारे समाज के सभी युवा वर्क अन्नुववी लोग सारे एकत्रित होकर हमारे इस मुंबए में जो सभी लोग रहते हैं उनको एक लाने का जो प्रयास है इंसा ग्रूप का बिल्कुल सफल रहा है श्री लुनावा यूथ ग्रूप फाइनलिस MTC मुहुदर कप कोशिश करेंगे कोमल कप जीतने का भी लेकिन उसके बीच ज़रूरी है ये मुकाबला जीतने के लिए गेनवाजी की शिर्वाद करेंगे यश स्ट्राइक पर है जीतू और बुलिस एंड पर जश जो कि अभी स्ट्राइक एंड पर आएंगे पहला रन प्राप्त होता हुआ अगली गेन बहुत ही अच्छा स्ट्रोक जश बॉलर के लिए तोड़ सा डिफिकल्ट था यश के लिए अपनी फॉलो तुरू पर ये कैच लेना अगर कैच लेते तो विकेट मिल सकता था लेकिन क्रिकेट और जिन्दिगी में लेकिन और परन्तू का कोई स्थान नहीं इस जीतु तयार इस बार मिडल लेक्स टम पर ये गेन पिछ की गई एक रन पूरा किया जीतु भई ने स्कोर भड़ता हुआ तीन रनों पर दूसरा दिन है कोमल कप सीजन तीन का मुकाबला नंबर चौथा चल रहा है जहां लक्ष रखा गया है श्री लुनावा यूद रनों का आ ये मौका जरूर था मौका गवाया विकेट कीपर ने डॉट बॉल कोई रन नहीं 26 रनों का लक्ष है और इसका पीछा करते हैं पहले ओर में चार गिंदों पर तीन रन बनाए है जशर जीतु ने चले एक रन दूसरे रन के लिए जा रहे है त्रो बहुत ही सही देखना होगा अंपार का नेना था वा आउट रनाव के रूप में जश को लोटना होगा पैविलियन की और प्रविन जी मैता साब आए उनका स्वागत है हमारे प्रविन जी मैता साब इनका दिल से स्वागत है पदारे सर सुस्वागतम आइंसा गुरू प्रस्तूत कुमाल कप सीजन तीम में प्रविन भाई इनका दिल से स्वागत है मैं निवेदन करूंगा कि प्लीज आप मारे मुंदारा गाओ के प्रविन भाई महता इनका दिल से स्वागत है सर मुकाबला नमबर 14 चल रहा है लुनावा टीम को 26 रुन का टार्गेट रखा गया है स्कोर है चार रन एक विकेट पर आकरी के इन पर कलाईयों के साहरे इस एक रन को पूरा किया कोशिछ कि कपईब्य और गिरिश भाई इनका दिल से स्वागत है वहल्कम कपईब्य हमारे मुंदारा के और दो जोडी जो हमेशा जोडी में रहते पने और गिरिश भाई आपके दिल से स्वागत है चलिए इनका हम नमश माच नमबर साथ वा है यानिकी सत्र में दूसरा माच है सो ओल दे बैस सर गिरीच सर अठरा गेंदों में एकी सरनों की जरूरत 18 बाल्स एं 21 रंस हा रिक्वाइड हमारे सभी मानवों का हार्दिक हार्दिक स्वागत है अहिंसा गुर्प प्रस्तुत कोमल कप सीजन टीम में मंच मरुपसित रमेश भाई इनका दिल से स्वागत अपरविन भाई महता इनका भी द स्वागत है हमारे बीच हमारे इस मुंदरा गाओ के और एक ऐसे सदस्यगर जो हमेशा से ही हमारे इस गाओ का नाम राशन करते हो है कपील भाई और गिरिश भाई इनका भी दिल से स्वागत है अहिंसा गुरुप के माध्यम से वेलकम कि इस पहली गेन पर एक रन आया बहुत अच्छी फिल्डिंग का प्रदर्शन करते हुए तक टिकर राइजिंग स्टार्स यह बहुत अच्छा कनेक्शन टाइमिंग भरा स्टोक लेकिन अच्छी फिल्डिंग बहुत ही बढ़िया शेतर रक्षन का स्टर राइजिंग स्टार्स तकटगर इनकी तरफ से हमें दिखाई दे रहा है बहुत ही कम स्कोर बने और स्कोर को डिफेंड करना जरूर बहुत डिफिकल्ड हो सकता है लेकिन कोशिशें बिलकुत सही अच्छी बाई के लिए यह बहुत ही बढ़िया गें दिशी दिर पर बहुत बढ़िया फिल्डिंग नहीं यह लगता है चौका है जी यहां चौका मिलेगा चार रन अश्वीन बाई का स्वीट लीड टाइमिंग बड़ा स्टोक चार रनों के लिए रनों की सीदी बढ़ती हुई ग्यारा पर तीन गेंदे हो चुकिये रन है ग्यारा एक विकेट के नुकसान पर पंदरा गेंदों में पंदरा रन की जरूरत वड़ा शॉट वड़ा शॉट जबरनस चेरन सर विकान सर यह सर यह चार रन है नोड़िट सर क्योंकि बाउंडरी को अगर आप पार करेंगे तो सिक्स मिलेगा यह चार रन है वाट अ शॉट वाट शॉट वाट शॉट स्टेट ड्राइब ग्राउंड के बाहर छे रेनों के लिए क्लीन हीट भाई अशॉट अगली गेंड इस बार सही कमबाक किया गेंड बाज ने एक चौका एक सिक्स प्राप्त हुआ है इस ओर में अश्वीन भाई का बहुत ही बढ़िया बल्ले बाजी का प्रदर्शन रन्स हुए है एक इस बारा में पाच क्या बैतर हम रीप्ले में देख सकते हैं जिस तरह से गेंड स्टेडियम के बाहर गई बहुत अच्छा कैमेरा वर्क सतीज भाई का देखे ग्राउंड के बाहर गेंड पहुची पारा गेंडों में पाच चन की जरूरत वेल ड़न, गुड वर्क पावर प्ले, बैडिंग पावर प्ले में लिया जा रहा है ओर नुमर 3 ओर नुमर 3 बैडिंग पावर प्ले में ओर करने के लिए राजो भाई 12 बाउल में पाच चन की जरूरत टीम श्री लुनावा यूद ग्रूप झाल्री के बिल्ठ के सािटरा शीर कैने जर्चर कैसे लुटें कि झाल्री कि ये विल खुरा में राल्री तीन के सवी समगर ले खुट on the attempt to catch— बहुत बढ़ी आगें। पाचवा मुकाबला कुछी देर में शुरू होगा। पाचवा मुकाबला कुछी देर में शुरू होगा। गुट कैमेरा वर्क ते राजु भाई देखना होगा क्या यह मुकाबला और नज्दीक कराते हैं अश्विन स्ट्राइक पर होंगे इस दर्मियान अश्विन ने बिलकुल समझदारी दिखाई अमपार ने ने निदिया इसलिए वो दोड़कर दो रन पूरे किये सतर्ता बहुत ही जरूरी है बल्लेबास के लिए और वो सतर्ता दिखाई दस गिंदों में तीन रन टो इन इस बार कैच नहीं सेफ जोन में गेन गिरते हुई और दो रन पूरा किया वेल न गुट रनी बटुन ने विक दाई गॉरव और अश्विन यस यस आटगें दे एक रन आटगें दे एक रन चलिए नहीं इस एक रन के लिए थोड़ा सा वेट करना होगा साथ गेंदे एक रन श्री लुनावा यूथ ग्रूप ये मैच लगबग जीतने की पूरी तयारी है सिप एक रन की जो अपचार एक था उसे पूरा करना बहुत जरूर इसके बाद का मुकापला गाउगुडा, राइजिंग स्टार्स और चिंतामनी सादेडी वाट आश्विन के बल्ले से आता हुआ ब्रैंडेड शिक्सर येस गाउगुडा, राइजिंग शार्स ने पहले टोस जीता है चिंतामनी सादेडी ने और पहले गेन बाजी करने का नेना लिया है जए, ओर या, जए, चलिए, चिंतामनी सादेडी प्लीज, जल्दी से जल्दी फिल्लिंग टैनात कीजिए चिंतामनी सादेडी सर रिक्वेश्टे, फिल्लिंग टैनात कीजिए, प्लीज, रिक्वेश्टे सर, आईए आएगे भाई भी आएगे अरे चलिए सर निलेश भाई निलेश भाई निलेश भाई और भावेश भाई जल से जल प्लीज मैंदन आईए निलेश भाई कान तेर से हमारे बीच निलेश भाई प्लीज तेंक्यू भावेश भाई चलिए निलेज भाई आपसे रिक्वेश्टे जल से जल मैं शुरू कीजिए चलिए अजे भाई अजे भाई चलिए यहाँ पर मैं चिंतामनी टीम और ग्रावगुडा राइजिंग स्टार्स का बहुत तैय दिल से शुक्रियाता करूगा कि बिना कोई सवय गवाए सभी मैदान खिलारी मैदान पर थेंक्यू सो मच मैं विक्रान भाई से रिक्वेश्ट करूगा एक मिन दिदर आईए चलिए आज हमारे बीच हमारे जर्सी के स्पॉंसर SS James and Jewelry निलिज भाई थोड़ा मैच को शुरू कर रहे है प्लीज सर फिलिंग सेट किजिए जल से जल थेंक्यू सो मच चलिए गाउगुडा राइजिंग शास के दोड़ों बलेवाज मैच शुरू हो गया है मैं SS James के Jewelry रमेज जी रानावत से रिक्वेस्ट करूगा कि प्लीज बेकड्रॉप के भाई है और मेरे डैरी और मेरे भाई से रिक्वेस्ट करूगा कि उनका आने पे उनका बहुमान क्या जाए कैमेरा मेन प्लीज यहां पे रूप कर लिजिए चलिए तो एक पांचवा टुनामेंट आज का कहिंसा गुरूप प्रेजन्स कोमल कप 2019 सीजन 3 सेकेंड दे मैं आप सभी सभी का हर्दिक हर्दिक स्वागत करता हूँ चलिए लुनावा टीम के मैं रिक्वेस्ट करूगा लुनावा टीम मनिश भाई और टीम से रिक्वेस्ट करूगा कि प्रेजन्टेशन एरिया के वहाँ पर आजाईए प्लीज चलिए हाच का मैं आदो मैच हमने मैं आदो मैच पिछले मैच का जा रहा है मैं अश्रूम को में हमारे जर्सी स्पॉंसर एसेस जैंसें जुलरी के रमेजी राना कि आपके हाँ कोमर हाथों से यह मैं चलिए मैच शुरू कीजिए चलिए हमारे मैं आप दमाइच के आपका समय बारा बचकर पांच मिनित पर शुरू होता है प्लेज रिक्योश कर रहा हूँ जल से जल सुरू कीजिए विवान सर हमारे मैं आप दमाच के प्राउड पार्टनर जिन्होंने यह कुपसर टॉफियों में प्रेजेंट की है येस प्रस्ट टाइम है और इसकी आदर आपको डालनी पड़ेगी सर आये सर जोरदार तालिया नौ गेंडों में सबसे ज्यादा योगदान 20 सरनों का टार्गेट का थ्रबीस और अश्विन भाई ने अकेले 20 सरन बनाए जोरदार तालिया श्री श्री फोटोग्राफर श्री थैंक्यों अश्विन वेट करें तोड़ी सी बाते करेंगे अश्विन भाई यार आपकी बैटिंग जो स्टेट ड्राइव आपने सीख स्टेडियम के बाहर गेन को पहुचा है सर क्या खाते आप इतनी अच्छे बैटिंग करने के लिए सर एक सवाल आपने जैसे मास्टर का सबसे बैटर स्टेट ड्राइव कौन मारता है गलत सवाल है फिर भी बोल दीजे मुझे निलगता इसका अंसर कोई गलत देपाएगा अगर गलत देगा तो वो क्रिकेट कहला नहीं जानता है ऐसे ही बोलूँगा सचिन टेंडल कर येस देगाड अफ क्रिकेट सचिन टेंडल कर को फॉलो करते और बहुत बैतर स्टेट राइव इनों ने कहला है इसके बाद मैं रिक्वेस्ट करूँगा बहुमान करने के लिए मैं आमन तरित करूँगा विकरान भाई विकरान भाई इनसे गिरिश भाई प्लीज आए दवल भाई गिरिश भाई आप मुंधारीं टीम और प्लीज आये पूरा मुंधारा यूद कलब बीज पढ़ा रहें या सभी मारव का मुंधारीं करने बहुत बागत करने करने हमारे लिए उतना ही मुंधारी testimony क्योंकि ऐसे वठिगत्स जो समाज हित में इतने कार्य करना उनको बहुमान करना बहुत ही इंपोर्टेंट है यह सारी लाइव टेली का स्टाप देख रहे हैं यूट्यूब चाइनल के माध्याद सब्सक्राइब करूंगा रमेश भाई जो एसस जेम्स एंज्वेलरी के इनका बहुमान हमारे बहुमान हमारे बहुत है इसका मतलब यह है कि अपने देश से नहीं बाकी बाहर के देश से भी हमारी जो जेन कमींडरी है जब हमने पीछे का यूटूब का एनलाइजीज किया तब हमको पता चला कि काफी आउट आफ कंट्री से भी जो हमारे जेन के जो दर्शक है वो हमें देख रहें सपोर्ट कर का हम बहुमान किये हैं हमों का तहदील से स्वागत करते हैं हम मुंदारा गाव से विलों करते हैं रामेच वद नवदी मुंदारा गाव की टीम हैं जिनका दीगरूप में अभी भी मैच होने वाला है तो एक बार मunnदारा यूथ कलप से रिक्वेस्ट करूगा और आपको all the best कि इन मैच हमको जीतना है और एक बाद जोगा तालिया सभी को कही ना कई लालस तो होता है अपने गाउय का यार हम रहें लेकिन कही ना कई अगर टीम है अपने गाउय की टीम हे तो एक लालस होता है चलिए एक फेल पले करते हैं start करते हैं तेंक्यू सो मच रमेट जी धानावद, तेंक्यू सो मच, घंदारा यूथ क्लब, बहुत बहुत दन्य बाद आपका, तलिये मैच की तरफ रूप लेते हैं, अभी जीद जी, एक बाद स्कोर और ओवर्स का मुझे हिल्प कर लिजे कितना, पांच बॉल में तीन रन, छे रन, छे रन, छे रन, चलिए, गाउगडा राइजिम श्रास ने पांच बॉल में कमान दिकाते हुए, छे रन मारे हैं, यह आखरी बॉल, एक रन लेने में दोनों बल्लेवाज शक्षम, इसी इसाब से पहली ओवर्स के समापती के बाद स्कोर हुआ है, शाथ रन और विद दे लॉस ओफ नो विकेट, चलिए, हेलो, दूसरी ओवर्स की कमान संबालना है, निलेश भाई कांटेर, पहली बॉर्स ओफ की तरह घुमा दिया है, थर्मेंग की दिशा में, और अंपायर का इशारा, एक रन लिकलेंस जोन की तरफ, एक आस्मानी टोला, देखना ये होगा, अंपायर का इशारा, छे, सरी हवाई फायर पर कल का दिन मुझे याद आ रहा है, सिब 21 मिलिट में जो हवाई फायर कर दिया, सारे लोगों की हवा बंद हो गई है, और वहाँ से लोग भाग रहे अभी, वैसा ही एक हवाई फायर बलने बाज ने किया, फिरे बाज ने, श्टेड राइ, फिले ने है, एलो, हाँ, नहीं ने, जहा होने जहाँ तो जनोड उता है कितना बॉल हुआ है तीन बॉल हो चुकी है दूसरी ओवर की स्कोर हुआ है चौधा रन विद लॉस ओफ वन विकेट अगला मैच देशुरी और सलोधा स्ट्राइकर्स का एक फूल तोश डिलावरी थार मेंग की दिशा में यहां पर कहत नहीं अब यह पिल्लर को चार खाते में पार्टे अब आराम से कर्ण एक बार फीर लेक की दरों घुमा दिया है फिल्लर तैनाथ एक ही रन से दोनों बल्ले बाद संतूष्ट और रन पहुच चुके है उन्नीस रन रैइट उन्नीस उन्नीस रन लाश बॉल चलिए अगला और पावर फ्ले होगा आखरी मरता दोर लगा रहे निलेश भाई एक फुल तोच निलावली आसवानी तोला देखना है ये सवापती के बाद स्कोर हुआ है उन्नीस रन दो विकेट के नुकसान पे गावगुडा रैइजिंग स्टार्स को चलिए तीसरे ओवर की दफ रूप बरते हैं पावर प्ले ओवर है इसका भरपूर गावगुडा रैइजिंग स्टार्स फाइदा उठाएगी देखना ये है बल्लेवाच कितने स्ट्रक्षम होते हैं इस पावर प्ले का फाइदा उठाने में थैंक्यू ग्तर्स कोफ को शाइदा आप साइदा अग्यां श्क्रण शाइब को एक मेंद ऊखानें पिसली में किया हैं सैयम सैयम पौवर प्लेवाल क्या शांगा समझ नहीं पाए, पर नहीं पाए और चकमा देते हुई गेन जाप आची सिस्टम के उपर और दोनों विकेट आउट बहुती शानदार विकेट, बहुती शानदार सर, विवान सर, आयव टू से ये सबसे बहतर विकेट लेने में से ये एक विकेट है जिस प्रकार से सयम जो एक ट्रेडिशनल बॉलर है आराम से दोड कराते उनका उचा कर दे जम बहुत अच्छा पैर लाइन पॉप इंक्रीस पर अच्छा होता है और अटाक विकेट पर तेज गती की गेंती हम रिपले में बिल्कुल देख सकते है जिस प्रकार से आए इजी एक्षन और सीरे स्टम पर जाके ब्लोक कोल डिलिवरी एक इंटरनाशनल दरजे की डिलिवरी के जोर नाता लिया सयम भाई के लिए वाड़ विकेट गोड बॉलर ऐसी टैलेंट हमारे समाज में है और कई बड़े प्रतियोगिताओं में इस खिलाडी ने अपना नाम बना लिया है चलिए दूसरी बॉल पावर प्ले की बहुत इशानदा डिलिवरी पर नहीं पाए और यहाँ पे एक थोड़ असा मिजगेड हो सकता है अपील किया था लेकिन अंपायर का बैक टू बैक दो विकेट लिये सैयम भाई ने और हैट्रिक पर होंगे सैयम भाई और हैट्रिक बहुत ही शानदार प्रेलेशन देखने मिल रहा है दोनों बॉल पावर प्ले का अबीजीजी दोनों बॉल किया है बल्ले बाज को, गेन को परणे नहीं देना यही एक गेन बाज की साद्गी दिखाती है और भुशारी दिखाती है बल्कुल है साद्गी में ही सुन्दरता है ऐसे मैंने किसी फ़लिम का डॉनोक सुना था लेकिन बात करेंगे हम हाली में जो पहला T20 हुआ जिस बरकार से जस्परीत बुमरा ने सेकेंड लास्ट ओवर किया वही बॉलिंग हमें देखने मिल रहे है सयम की दर्फ से दो सूपर ब्लॉक कोल टुरूरी क्लीन बोल हाट्रिक पर सयम बाई इस बार गेंग को गुड्लेंद में करने कोशिश की हैट्रिक मिस हो गई बहुत बड़ी अजोर ना टाले थे तोंट देशूरी और सलोधा श्ट्राइगर्स के बीच चलिए चौती बॉल पॉवर प्ले की सयम की स्कोर जाप पहुचा है 20 रंस मैं बताना चाहूगा अभी जी स्टार्टिंग के 2 ओर संबाली गेंज बाजी की वो भी पॉवर प्ले में ऐसा रोक लगा दिया बल्ले बाद चलिए इस दर में एक रन पूरे के फगान भाई बहुत ही अच्छी ओवर चल रही है नवन आप बेस्ट बॉलर आप कोमाल कप सीजन 3 सायम भाई और कीर्थी की भी हम साराना करेंगे जिस तरह से कीर्थी ने गिनवाजी की थी और वाड़ बाल क्या बात है तेज कती की गें स्पीड स्पीड और स्पीड यही एक प्रमुक अस्त्र है सायम भाई का और जिस प्रकार से लेंट में वेरियेशन करते हैं यह उनकी परीपक्वता एक मचौर्डनेस नजर आते हैं गेंबाजी में अबनी गेंट इस बार शट अफ लेंड डिलिवरी एक अरन पूरा किया दूसरे के लिए जाते हैं तीन ओवर की समापती के बाद स्कोर हुआ चाहिए आखरी ओवर इस इनिंग की देखना यह है अब कितना लास्ट ओवर में बल्लेवा शक्ष्टम देते हैं मारने में और कितना बड़ा लक्ष देपाते हैं चिंतामनी साधिरी टीम को जलिए अखरी ओवर इस इनिंग की ही टेश कर रहे हैं गेंबाजी एक स्वाट पिजबॉल एक छोटप प्लॉट एक छोट पिजबॉल्ल एक चोट अधि आसमानी टोला एक ही रन से दोनों बल्लेबाद संतुष स्कोर जाप पहुचा है तेवीस रन शुरुआत बहुत अच्छी रही है गेंग बाजी की अगर हम बात करें अभी जी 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 सिसाब से दो और में 19 रन बनाएते मुझे लगा कि बड़ा लक्ष खढ़ा करेंगे गाउगुडा राइजिंग स्टार लेकिन तोवर प्ले में गेंग बाजी में पूरे रन के उपर रोक लगा करेंग एक बहत्स परफॉर्मंस दिखाया है यह एक शाए लेकिन आपक्षा थी गाउगुडा राइविंग स्टार्स की तरफ से हाली में मेवार में जीत कर आए है में लेकिन कही ना कही कोमल कप में इस मुकाबले में अभी इतना अच्छा योगदा नहीं दे पाए बड़ अभी भी कुछ गेंदों का खेल शेश है अगर बड़े सिक्सिस आएं तो निशीत रूपर मैच बनेगा रिपलेम उन देखते हैं जिस परकार से बहुत अच्छी गेंद थी बड़ा हीट खेला जरू आसमान में उचा ही तो प्राप्त है लेकिन लंबा ही प्राप्त क खेलिए अगली चार बोल का खीलंगें बाप्त कि टने रहन बना पाहिते हैं फील आएक करिस काम अख्री तीम बोर इस इनी की चलिए एक बार रूप करते हैं एक बार रूप करते हैं सता इक रोप पर करते हическаяल सता इसरी अधियर अधिरम हकें जरी हे आधिछी बख़ई छीटहाननि है दो गैन दे बखहें जल दादिता ओखिशोद दो आधाें स्थे आधा इसानी की च्छिए बीचाएक Economy audience चलिए अनिल भाई की अनिल भाई साम्दा करेगी आखरी बॉल का इस इनिंग की आखरी बॉल मैं बताना चाहूगा इस इनिंग के बाद में देशुरी और सलोदक स्ट्राइकर्स के बीच में एक तोफ आखरी मरतबा एक उफ में ड्राइव किया है डौ एक पर का डिसिज़न आउट एप एक बिलेगा और फार्ट हाई तर्ट एक दिसटा इस रहे अब करने आप एक बिल जाहिए वह स्वाइब तो आपार अगे अगा कि लिए डाउ गुड़ा राइजिंग शांप्स ने एक-ठाइज रं का लक्षा दिया हुए नितामनी साधिरी को चलिए देखते हैं गेंग बाउट गाउट पुले सच्छा हक्षण साधिर को चाहिस देखते हैं अजय है अजय है अजय हुए मक्षण साधिया अजय है अजय है कि अजय हम लिए घ्जय है दो अजय है घ्र दोल्च पुल्या है अब ऊच्ट पहले मेक्स में रूशब बंबॉली ने पर्फॉरमश नहीं दे पाएते देखना यह हो और कि किस तरह से अभी रूशब बंबॉली नहीं बैते चलिए चेंटामनी साधड़ी से श्ट्राइक के कोन आ रहे सर मयूर भाई बारेश भाई चलिए टोस की दरफ रूप लेते हैं देशुरी और सलोदा श्ट्राइकर्स के कैप्टन से मैं रिक्वेश्ट करूगा रनिक जी रानावत से अगले मैच की टोस के लिए प्लीज आप प्रेजेंटिशन एरिया में आ जाईए प्रभीन भाई मेता से रिक्वेश्ट करूगा आप प्लीज हमारे अगले मैच जो होने वाला है देशुरी वर्से सलोदा श्ट्राइकर्स के बीच उसके लिए हम आप दोनों को तो चलिए स्वागत है आपका एस टॉस का बॉस हमारे टॉस का बॉस के प्रावड पार्टर है इसमें निशी मैड पार्टर है निभिदन करता हूं हमारे सब के चहीते रमेश भाही इनसे रिक्वेश्ट को बिजश पदाऋ रहे हमारे सब्सक्राइक जो रहे है नए कपतन इस दोपेर के सब्सकर का यानिकी ग्रूप डी का पहला मुकामन बॉसक्त करने जा रहे SSJ1 देसुरी और सलोधा स्ट्राइकर टीम के अपने पीस पता रहे चलिए सलोधा स्ट्राइकर कॉल करेंगे कोमल इस दकॉल एंड निशी मेड़के रिपीज यानि कि सर देसुरी ने टॉस दिता चार ओर में पहले बैटिंग प्रिफर करेंगे बैटिंग करके आप कितना टागेट सेट करने की कोशिश है जैसे आप पिछले दो मैच से बने हुए क्या लगता है कितना किफाइथी स्कोर रहेगा यहां यहां पर ऐसा तो मेरे इसाब से हमारी जो बॉलिंग लाइनप है वो इसाब से 30 भी हम लोग के लिए बहुत आराम से हम लोग उनको हरा सकते 30 पे भी लेकिन हम लोग सोचेगे कि 40-45 के उपपर बनाएं और इनके लिए एक हार स्कोर बनाएं कि उसे से वो प्रेशर मैंगे और उन लोग प्रॉपर बैटिंग नहीं कर पाएंगे क्यानि कि कम से कम 45 के आसपास का स्कोर आप बनाने की कोशिश करेंगे येस सो आल दो बेस से आपको पहला टॉस जीता है किस तरह से आप रिस्ट्रिक करना चाहेंगे उनको जैसे मेरे कोग कैप्टन में बोला है कि 30 में भी वो लोग हमें हरा देंगे तो मैं मेक शोर करूंगा कि 30 के अंदर ही आउट हो जाए फिर देखते हैं 45 बनता है कि नहीं हो तो बात की बात है तो उसने 30 बोला कोशिश हो ही रहे कि 30 में उसकी प्रामिस रखोंगा हमें चलिए बहुत बढ़ा को कि अच्छिए प्लीज आए यह लोग को देश्ट्रि टीम की कैप्टन देश्ट्रिक के कैप्टन आएगा जच्छिए वैक हए, मानोगों क मोशी प्लीक कर और आए यह लीए उतनी बहूत बड़ी बात है बागी की बात है यह अर सब्सक्राइब करते हैं एक फोटो तो बनता है और श्री यह सारी जो यादे है कुमल कप सीजन तीन की यह सारी यादे हम हमें निशीत रूपर याद दिलाएगी थैंक यू सो मच अब बेस्ट वोड़ दे कैप्टेंस अभी तक जितने भी तौस हुए है कल से तक्रीमन कल दस मैंच खिले गए अभी पांच हो गए यह चटा मैंच है यह पहली बार टोस में कोल वार हुए है इस मैंच में अब देखना है हाँ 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 है आपने मुझे बूचा कि कितना स्कोर आप एक्सपेक्ट करते हो तो मैंने वह बोला कि हमारी बालिंग लेंद अच्छी है तो हम तीस भी डिफेंड कर सकते हैं यह जब भी आप पहला को लेंगे ना दिन में यह रात में मुबाल बन करने से पहले तो लिखना है जैहिन तो बोले जैहिन चिंतावानी साधरी बल्ले बाजी कर रही है एक लक्षा दिया गया है गाउगुणा रैजिंग स्टार एक रहे निकले अंपायर का श्कारा और स्कोर प्लीज बता दीजे ज़रा स्कोर तीन बॉल एक रन एक विकेट चलिए तीन बॉल एक रन एक विकेट एक असानी सा कट गया ओफ में थर्में की दिशा में जाती हुए फिल्लर तैनाथ दो रन की कोशिश कर रहे लेकिन ना बोला और एक ही रन से दोनों बल्ले बाज संतुष्ट संतुष्ट कि अग्या तुष्ट कि अधर दो रन बने हैं एक विकेट के नुक्सान पर यह पांचवी गेंड कट किया और गेंड थोड़ी से कुमी लेकिन फीलर भी कि इस बार डिकलेर जोन में गेंड जाएंगी डेफिनेटल यह सिट विए टू रन थैंक्यू सो मच चार रन हुए हैं आकरी गेंड पहले और की हलो हलो अहिंसा ग्रूप प्रेजेंस कॉमल कप 2019 सीजन 3 का आज एतिहासिक दूसरा दीन हमारे टाइटल स्पॉंसर कॉमल कॉंसर जर्सी स्पॉंसर मैं जल से जल शुरू कीजिए समय की मरिया था मैं दर्शकों को पताना चाहता हूं कि मैं भी एक मुंदारा गाउसे विलोंग करता हूं हिस्सेदारी ली जर्सक्राइब जर्सक्राइब हमारी सारी लेडी लक आ चुके मंच पर उनका दिल से स्वागत आयोजक है और अमेशा है इनका सपोर्ट विक्रान भाई विशाल भाई विवान जी और अंकल जी के लिए बहुत एहमियत रही है और आज इनके ही सपोर्ट के वज़े से अनने इतनी अच्छा आयोजन कर पाए है तैंक यू सो मच फिल से पार दिल से स्वागत चे रन होए है यह दूसरा वर प्रगती पर है बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया बाटिंग हमें देखने मिल रही है बावेश भाई की दरफ से बावेश भाई ने जरम्यान एक रन ले लिया है विकी अब स्ट्राइक पर होंगे 16 गिंदों में 21 रनों की जरूरत है टीम चिंतामनी साथ डड़ी बहुत ही जबर्दस गुंटा है जिस प्रकार से उस गेंड को खेलने के लिए वो तयार थे बहुत ही अच्छा संबर्कुआ गेंड और बल्ले का बल्ले के सबसे बहतर स्पोर्ट पर ये गेंड लगी और गेंड पहुची छे रनों के लिए अगली गेंड आइस बार भी फुल टाउट दिल्विरती कहीं न कहीं अच्छा संबर्क हुआ इसी तो पर बल्ले से संबर्क जरूर हुआ लेकिन सिर्फ एक रनों का योगदान मिलेगा इसी सिलिनल रन के साथ रन हुए है चौदा एक विकेट के नुकसान पर वाव क्या बात है बहुत अच्छी स्टोक बावेश भाई की एक अच्छा हैंड आइक कॉडिनेशन नजर आता हुआ बावेश भाई की इस बल्ले बाजी में स्कोर में हिल्प कीजिए न अभी जी जी जुसरी ओर की आखरी बॉल स्कोर हुआ है ओफ में लिलवरी किया फिल्लर तैनाथ यहां पर अच्छी फिल्लिंग दो रन लेने में दोनो बल्ले बाज सक्षा बहुती सांदा रन लिए दो तीसरा चुलिए बारा बॉल में ग्यारा रनों की आखरता है और इसकी बाद का मुकाबला जो शुरू की आखर टाफ जीता है एसेश जेवाएम देसुरी टीम ने और पहले बल्ले बाजी करने का निर्णे लिया है सलोगा स्काइटर को गेन बाजी करने का नियुता मिला है सो दोनों ही टीम को बहुत बहुत शुट काम ना है हमारे प्राउड जर्जी पार्टर एसेफ जेम्स एंड ज्वेलर्स मिस्टर रमेश भाई हमारे साथ मंच पर मौजूद है साथी साथ नाइट्रोक्स मिस्टर मेहूल भाई एंड फैमली बहुत बहुत शुक्रिया मैंड़ मैच के पार्टर है फ्लेर जिनके माध्यम से मैंड़ मैच टोफी प्रिजेंट की जारी है एवरी मैच हमारे टाइटल पार्टर कोमल टेडिंग कॉर्परेशन इनको भी दिल से धन्यवाद हमारे टाइटल का बहुत का पार्टर है निशी मैड केर जो स्पेशल कोईन बनाया है टाइटल के लिए वो प्रवाइडर है स्पॉंसर बाई निशी मैड केर 12 गेंदे 11 अन थोड़ा साइड में आजाईए देशु भी दिम रिक्वेश्ट है सर थेंक्यू चलिए पॉवर प्ले का ओर शुरू हो चुका है चलिए क्या बाद सोचल मीडिया में भी चल रहा है वोक्सप के माद्यम से निलेश बाई 17 रन हुए पावर प्लेवर वोक्सप के माद्यम से इंस्टाग्राम फेस्बुक के माद्यम से अपडेट्स किये जा रहे है सारे जो फोटोग्राफ से वो जल्दी इंसा गूप पर अपडेट किये जाएंगे विवान बाई इनके परस्टेल अकाउंट पर भी फोटोज अपडेट किये जाएंगे इस बाई आफड्रैकर दिल थोखेलरी ओगाइ 24 दिलेश भाई 24 दिलेश भाई 24 is the score और एक बैटरी लेका लेकिन इस बार गिन को सुरक्षित रखा बॉंटी के अंदर और विकी भाई ने दोरण किये पूरे टोटल स्कोर हो चुका है जिसरे अिसंता रखा लेकिन मैं पोगा टार वो यव दो इसा रखा जट्व्य व neu यर झार गिन को फफिक ञुदल एको बाल लेकि डिसरे ज्सको अधिज यर innate ब्राइब द्राइब बार गरता तो तो पांच वाप पल्फा हो गया दो में देस्वरी टीम एक बर प्लीज चल दी प्लीज एबाई ट्रैक दो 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 यह D group का अभी पहला मैश होगा आप समय की मरियादा को पन्ला में एक इनूँ एक दो मिनित हम आगे भीचे एज़़स करेगे कोशिश करो 30 से 32 मिनित में हमको मैश पुरा करे आइश यू ओन पर लुटियों जो से 32 मिनित पर दो में हुआर को चलिए एक एटी हसे जी बढ़ाई बदार हो आपके सब्सक्राइब चलिए बारा बीस यह कितना मैच खतम हुआ अपना कितना नंबर को मैच खतम हो आगो चलिये देशी तो दी हेलो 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 ट्रोफी लीजे ट्रोफी ट्रोफी अचे अचेशनल आगो आगो हड़ो, हेलो… हड़ो, हेलो! किसना है? गटू? हेलो, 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 हेलो… बुलाओ, उसकोट जल्दी बुलाओ हेलो, हेलो, हेलो… है अरे ये दोनों है हेलो है अरे है अरे माइक बंद पो की दो है है हलो चिक हलो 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 या स्वागर कर दो कर दो कि अधिक है तो कि मांदिन से हमें ये कुछ से ट्रॉफी प्रेजेंट की जारे मैं रिक्रस परना दवल बैग इस ग्रूप A के आपरी मैच की टोफी दवल बाई इनके शुबातों से हम प्रिजेंट करने जा रहे है जोड़ बाई हमारे SS Gems Jewelry के सुपुतर है हमारे रमेज बाई इनके सुपुतर है और हमारी टीम MYC के लिए खेल रहे है मैं भी इस टीम के साथ जुड़ाओ और इस man of the match है इस मुकाबले के विकीबाई स्टाइली संदा से आठाइस में से जिनने चौबी से ने नुनाये विकीबाई is a man of the match फ्लेर man of the match विकीबाई जोड़ार तालिया बड़े सिक्सेज और कूपसुलत तरीके से इस मैच को कम्पलीट किया है विकरन भाई आई प्लीज विकरन भाई और एक फुटो चलिए सलोदा और देसुरी का मैच टार्ट हो गया है विवान सर विवान सर हम बात करेंगे विकी भाई विकी भाई प्लीज जाने ने देंगे हम आपको विकी भाई क्या यार आप विकी भाई मैं जाने ने देंगा मुझे बता है कि आपको जादा बात करना पसंद नहीं है लेकिन क्या आपकी बैड इतनी अच्छी बोलती है सर किस तरह से रोज चिंदा मने टीम सबसे बड़ी टीमों में से एक है और यह जीत की ज़रूरत पहले मैच जीता यह मुकाबला भी जीत लिए आप प्री कॉटर में तो कॉलिफार कहें लेकिन आपकी टीम पर्फोर्मंस और आपकी व्यक्तिकत पर्फोर्मंस के बारे में क्या कहेंगे क्रेडिट जाता है बॉलिर उसको बॉलर्स लाइन बॉलिंग अची थी फिल्डिंग अची थी और टीम के हिसाब से खेलना पड़ता है टीम एफ़र्ट था पूरा करेंगे थैंक यू विकी भाई हमारी मैन आफ दमैच फ्लेयर मैन आफ दमैच है अब तीडे लाइव एक्शन के लिए बढ़ते है विवान भाई इट्स ओवर टू यू थैंक यू अभी जी चलिए देश मैं आपको सभी दर्शक जूर चुके हैं मैं आपको बता रहा हूं कि यूटूब पे हमारा सीधा प्रशन लाइव रोर कास हो रहा है I'm sorry कल के मैं फिर एक बाद सभी दर्शक को यूटूब के माध्यम से और हमारे यहां पर जो लाइव है वता दू कल का पूरा दिन का पांच साड़े चार से पांच हजार व्यूस था एक बहुत ही बहुत ही टूर्णामेंट हो रहा ही है कुछ चोटी मोटी कलती हमसे भी हुई है कुछ तो उसके लिए आप सभी टीम कॉरिनेट कर रहे हमसे सपोर्ट कर रहे हो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अभी राइट नाव मैच चल रहे है देसूरी और सलोधा श्राइकर्स के बीच देसूरी ने ये टोस जीत के पहले बल्ले बाजी करने का निर्णाई लिया था देखना ये है बल्ले बाजी में कितने शक्षम उतरते हैं एक ग्रूप डी का पहला आती है सिक मैच देसूरी वर्सेस सलोधा श्राइकर्स बता है आपको बता रहे से इसको दमार है ना ये फोल्टिक को भी चाहा है कल का इसको बढ़ना वांग में श्राइब को कि अधर एक ये जाए खरूप पीस गैंग एक आसमानी तोला डेकना ही होगा कि बल्ले बाज की तरों से एक जबर दस शौट अब बेंग छोड़े अब आपने पगड़ा है कमांब सदी बाज़ा है झाल में झाल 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 में हुरण पटार घर भस ख़ा है झाल झाल एक इंपोर्डन सुचना सभी लोग ध्यान दे मैं चलू रहे सभी लोग प्लीज अभी अभी हमें आदे गंटे पहले ख़बर मिली है सेमल ब्रेदर्स नहीं आप आ रहे है उसकी वज़ा से मुंदारा यूथ कलब को बाई मिल जाती है मुंदारा यूथ कलब को बाई मिल जाती है सेमल ब्रेदर्स के कुछ प्लेएर्स इंजर है वो नहीं आ पाएगे इस वज़ा से मुंदारा यूथ कलब को एक बाई मैच मिलती है याने कि बहुत बड़ी एक सुचना है इसके बाद का जो याने कि मैच निम्बर साथ SSJYM और सलोडा स्ट्राइकर मैच निम्बर छे है जिसका टॉस हुआ है और SSJYM देसुरी ने टॉस जीत कर पहले बैक्टिंग करने का डिसिजन लिया मैच निम्बर साथ सेमल ब्रदर्स और MYC इनका ये जो मैच है MYC को पॉइंट दिये जा रहे क्योंकि सेमल ब्रदर्स का दो खिलाडी चोटिल है और इस स्वजे से उनकी पूरी टीम आने ही पाई है सो MYC को पॉइंट दिये जाएंगे सो नेक्स्ट मैच होगा गाने डाउ शूटर्स वर्सिस SS जवाए समाप्ति की बाद रन बने है ग्यारा पहले वर के समाप्ति की बाद रन होए ग्यारा बॉलर का नाम बताईए और अनक सर बॉलर जिम बॉलर का नाम बताईए अभी जी जी मैं आपको बता दूँ सेमल ब्रदर्स अपने प्लेयर्स के इंजर की वज़े से नहीं आ पाए तो यहाँ पे मुंदारा यूथ कलब को एक बाई मिलता है मैच का और साथ साथ में सेमल ब्रदर्स का दूसरा मैच है विक्रान भाई घाने राओ के साथ है राकेश बॉटम आपका दूसरा मैच किसके साथ है और दूसरा ठीके तो सेमल लहीं आने के वज़े से मुंदारा यूथ कलब को एक मैच बाई मिलता है और साथ में दूसरा मैच घाने राओ को एक मैच बाई मिलता है दोनों को दो-दो पॉइंट्स मिलेगे मुंदारा को दो पॉइंट्स और गाने लाव को दो पैंट पैर को लगाए जब भी पैर को लगकर गिर अंदर रहेगी तो आपको डौर कर रन कम्प्लीट करने सही का अभी जी जी मैं डी ग्रूप ने अभी श्टार्ट किया तो बता दू कि पैर को लगके अगर वापस आती है तो आपको डौर के रन लेना होगा अच्छा मैं बता दू दूसरा रमेट जी से रमेट जी रानावत से और प्रवीं जी मैता से प्लीज लंच के लिए पता आ रहे ठीक है स्कोर के तून करता है कि लाइग को ही है सीरी यहां पे गया हलो चिक, हलो चिक जालो चिक करता बजयता जा जाई करता जाई को अपांतो करता बंच करता बंच करता जाया झाल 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 जी टोटल स्कोर है 19 रन बहुत अच्छा है लेकिन फिल्डर तैनाथ है स्कोलेग रीजेन पर एक ही रन इस एक रन के साथ रनों की गती बढ़ रही है 20 पर पावर प्ले ओवर चलता हुआ दो गेंदे हुई है रन हुए है 20 20 पावर प्ले चल रहा है दो बॉल हुआ है तीसरी बरतबा पावर प्ले का एक आस्मानी टोला लेक साइड में फिल्डर तैनाथ दो रन के लिए भागने की कोशिश करें लेकिन यहां पे एकी रन से दोनों बल्ले बाद संतुष्ट 21 रन पावर प्ले की तीसरी बॉल समाप था आरेम भाई आये इंका स्वाज़त है बढ़िया आरेम भाई आये इंका स्वाज़त है वीवान भाई कितनी भी कोशिश कर लो माइक पर नहीं बहुत है लेकि माइक चहिए उसको यह हम रिप्ले में देख सकते हैं बहुत ही बड़ी आ नजाकर बरा स्टो जैसे एक स्टेप आउट हो गये ते अपने बॉफिंक रिस से गुड हैंड आई कोडिनेशन बलने का बैक फ्लो बहुत ही अच्छा आया और छे रनों के लिए गेन को तब्दील कर दिया ले में खाँ लिए और लिए यजरनाओ लेनाओ लेनाओ बीजरनाओ चलिजरनाओ लेनाओ लेनाओ नियुक्ली है खेंगान। भी है कांवर हो प्रकाशी वाइट हो चुक्य है, तुटीएट माइगा। अटताइ दुआ लाग बोस्ट अगुद्टेर दीए करता दो आजए आप दुटेर दुटेर हो आप दुटेर हो आप हो दुटेर हो कि एक उंह रशे माले के जि कैंट और पूंअ का मज़क्ण सकी है कि अगब भूए रजा से चे अधने हाथ आपट अभ कि ए म मिल दूंच कि बीच अपन कीव आदा के नुस्त दूस्तバन अच्छिक संगी तोला यहां पर लोग नहीं पाएं चलिए पॉवर फ्ले खतम हो गया चौती ओवर की पहली बॉल हो गई है स्कोर हुआ है 32 रन बहुत बहुत ही शांदर प्रदेशन बल्ले बाजों का दूसरी मर्तबा दोर लगा रहे हो गेंद बाज सामना करें बल्ले बाज एक बहारी की नहरा अंपायर का इशारा हुआई 33 रन चलिए थोड़ा समय की मर्यादा को ध्यान में रखते जलसे करें दूसरी मर्तबा दोर लगा रहे हैं सामना करें बल्ले बाज एक ओफ ट्लाई में चोटा आसमानी टोला देखना यह होगा और यह बहुत भी बैटरिन फिल्लिंग और इसी बीच दोनों बल्ले बाजों ने चुक में से दो रन पूझे किये आखरी ओवर में इसी तरह से ही बल्ले बाज ही करनी है अगर डेडिली बैटिंग में करेंगे तो रन कैसे बनेंगे तो बाज़े कि एक अस दोला एक असा कैने चेंट इसा लिए सेलोधा इस्ट्राइकर्स के लिए सद्राइकर्स की तोड़ी से फिल्डिंग थट्री विल्डिंग तोड़ी सी यहां गड़ बनेंसरा तो 37, 37, चलिए, आखरी इनिंग की, एक स्टेट ड्राइव, फिलर तैनाथ, नहीं, यहाँ पे बल्ले बाज को एके रन से संतूश होना पड़ेगा, रह हुआ है, 38, दोल हुई है, 4, चलिए, दोल है, मैं बताना चाहूगा, देसुरी ने बहुत ही शांदर बल्ले बाजी का प्र कितने शक्षम होते हैं सलोदा स्ट्राइकर्स को होकने में, बल्ले बाजी में, फिर एक बार आसमानी, तोला, मारा है, दोरन दोरने की जरूर, और यह देकर रही है, किस तरह से है, चाहिने ठीट, और इसी की बीच में, देसुरी को एक और जटका, चलिए, स्कोर हो गया है 39, 49, हम शेतर एक्षन की बात कर रहे थे, बहुत ही सही प्रो किया, सीधे विक्टो को निशाना सादा, और विकेट का पतन होता हुआ, आकरी गेंद है यह, वेल्डन, वेल प्लेट सर, बहुत अच्छी बल्ले बाजी, नहीं बल्ले बाज, कैप्टन महावीर, जो की बोलर स और देखते देखते तीन रन चुरा दिये देशूरी ने, बहुत ही शानदार वल्ले बाजी, और सलूदा स्ट्राइकर्स को इन्होंने लक्ष दिया है, 40 रन का, 3 रन भागे, 3 रन अभी, 41 रन का टार्गेट, चलिए, मैं एक बार बताना चाहूँगा, वाकई में देशूरी टीम का जो उत्सा है, जो जोश है, वाकई में तारीफे लाई के, बहुत ही शानदार प्रेजर्शन रहा बल्ले बाजी का, और सलूदा स्ट्राइकर्स को लक्ष दिया है, 43 रन का, चार ओल में, चलिए, बिना सवेगवाए, हम एमें मैच्च टू करते हैं, घाने राओ के कैप्टन से मैं रिक्वेश्ट करूगा, टॉस के लिए आ जाए, घाने राओ के कैप्टन, यह है ना सामने हो रहा, और देसुरी के कैप्टन एक बार टॉस के लिए आ जाए, अगले मैच्च गाने राओ का उसके, खली टॉस कर लिए, चलिए मैच के बात कर दे, गाने राओ टीम मैच के बात कर दे, मोर्या, चलिए, एक बहुत ही जबर्दस्त उचसाहा, जबर्दस्त, हलो, यह बहुत ही जबर्दस्त मुकाबला चल रहा है, जिस सरे से घिवान भाई बात कर रहा है, क्योंकि इतना उचसा, दोनों टीम में हमें नजर आया, खास कर, देसुरी की टीम, SSJYM, इन्होंने आकरी गेंट पर तीम रन निकल कर टीम का स्कोर पहुचा 42 रनों पर, और टीम सलेदा, स्टाइकर, उसके लिए रोनक बार, उनकी टीम के लिए 43 रनों का टारगेट रखा गया है, 43 का टारगेट रखा गया है, दोनों टीम से रिक्वेस्ट्य की ज़्यादा समय ना गवाए, मैं कैमेरा के वहाँ पर ख़ड़े लोगों से बोलू, फ्लीज थोड़ा यहां साइड आ जाईए, फ्लीज थोड़ा से यहां पर आ जाईए, हेलो, हमने अभी अभी देखा, देसूरी ने बहुती शांदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन किया है, तारंग तोड बल्लेबाजी करने में देसूरी के बल्लेबाज बहुती शक्षन निकले, देखना यह होगा, अब कि देसूरी कितना शक्षम होते हैं रोगने में, साउन वाले सर, साउन वाले सर, डीजे वाले सर, प्लीज जल से जल कॉमेंटेटर वोक्स के वाँ आ जाईए, चलिए, देसूरी टीम और सलोदा श्टाइकर से रिक्वेस्ट करूगा, बिना समय गवाए समय की मर्यादा रखते हुए, आपको 15-16 मिनिट में यह चार ओवर पुरी करनी है, देखिए, ग्रूप सी, टीम ग्रूप सी, पहले पोजिशन पर है, चिंता मने साधरी की टीम, प्लीज जोरदार तालिया, चिंता मने साधरी टीम के लिए, जो फर्स्ट पोजिशन पर है, सेकेंड पोजिशन पर है, श्री लुनावा, यूथ ग्रूप लुनावा, और तीसरे पोजिशन पर है, अन नेट रन रेट बेसिस, इस सावलता स्पार्टन, सावलता बोईज जोरदार तालिया, तो यह तीन टीम है, जो प्री कॉर्ट फाइनल माचिस के लिए कौलिफाई कर चुकी है, चलिए, देशुरी की पहली बॉल, अभी जी जी, ओट हुए, हलो, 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 तैंक यू सो मच, वीवान सर, मैची शुरुबाद करते हैं, 43 रन की जरूरत है, मैची बाद हो ची कि इस बार, हाफ आड़ेट स्टोक, होड़ेजन टर बैट का, इस्सिमाल करते हुए, दूसरे रन के लिए पूरी तरसे नकारा, आड़ेजन बाद होड़ेजन पूर के लिएमियर से लिए भाने सर वाजए रिए, जय पूर नकारा भाने सर, मैची खरिए, चलिए रन हुए हैं एक दो गेंदे एक रन ये तीसरा गेंद एन इस आउट येस आउट इस आउट स्टंप आउट बियाइंड विकेट बहुत ही अच्छी विकेट कीपिंग का परेशन और पहले विकेट का पतन सेलो दे स्ट्राइकर्स पहले विकेट का पतन मोहित हुए है आउट स्टंप आउट हुए बहुत अच्छी बॉलिंग मावीर भाई की तरस्ते में देखने मिली है हीतेश भाई हाली में नारंगी ग्राउंड पर चब्वीस बॉल में 92 रंज बनाया उन्होंने जोरदार तालिया इनके लिए बहुत ही अच्छे बल्ले बास है टीम सलोदा स्ट्राइकर्स के लिए एतेश भाई हमेशा ही अपने क्रिकेट की शमता को हर एक मैदान में उन्होंने दिर्चाया है नो बॉल संजे भाई मेता इनका दिल से स्वागत है वेल्कम संजे भाई संजे भाई इनसे रिक्वेस्ट कोईगा संजे भाई मेता हमारे बीच उपस्तित है अइसा ग्रूप प्रस्तुत कोमल कप सीजन तीन में आपका दिल से स्वागत वेल्कम संजे भाई वाइड बॉल के साथ रनो के सिती बढ़ती हुई चार रनों पर फोर रन्स चार रन बन चुके हैं हमारे प्राउट जर्जी पार्टनर नाइट वॉक मिस्टर मेहूल भाई और एसेश जेम्स ज्वेलरीज के मिस्टर रमेश भाई रावत हमारे बीच उपस्तित हैं उनका दिल से स्वागत इस भीच एक हाफ आड़े लिट ट्वाइड वाईडिश मेंड विकेट गेंड जाती हैं हितेश भाई बजगे कदना करनी बिटेंड विकेट दो रन पूरे किये हैं सलोगा स्ट्राइकर के लिए बहुत ही जरूरी होगा हितेश भाई का विकेट पर रहना चे रन हुए हैं दो गेंडे बाकी मनुच की लिए अगली गेंड और हलके आतों से इस गेंड को सिर्फ दिशा दिखा दी मनुच भाई ने निकाले एक रन इसके साथ टोटल स्कोर बढ़ता हुआ साथ एक गेंड बाकी अहींसा ग्रूप प्रेजेंस कोमल कॉप 2019 सीजन 3 का आज दूसरा दिन हमारे टाइटल स्पॉंसर कोमल ट्रेडिंग कॉर्परेशन जर्सी स्पॉंसर एसेस जेम्सन जोलरी मानने श्री रमेज जी रानावत हमारे बीच उपस्ती थे हमारे गाउ के प्रवीन जी महता भी हमारे बीच उपस्ती थे एक शांदार आस्मानी क्या बात है इसलिए हितेश जाने जाते है 26 बॉल में 92 रन बहुत ही शांदार शांदी हितेश भाई जितनी तारीफ पर हो उतनी कम है बहुत कम ऐसे श्ट्रोक देखने को मिलते हैं अभीजी जी कल अपने को सिद्धेश चानोत के सिद्धेश भाई ने तीम बॉल में तीम छक्के जड़े थे चोता भी सिक्स जा रहा था लेकिन उस पेर को लगके फिर से आ गया इसलिए वो सिक्स कंसिरर नहीं किया गया लेकिन बाकरी में यहां पर राइट साइड में सिक्स मानना बहुत बहुत ही मुश्किल है लेकिन हितेश भाई की तारीफ करने होगी सलोगा टिंग के चलिए एक बहुत है मनोज भाई सौरी सौरी जो भी सिक्स आना बहुत इंपॉर्टिन है मनोज भाई ने इस बार माफ कीजिएगा ओवर्चेंज हो गया था मुझे ध्यान में दिता है एम सौरी फॉर्टिन मनोज भाई ने ने यह सिक्स मा रहा है कहने का मतलब है कि अ कर विभल जुद ओट कपर का इशाडा उइट और एग और डिक्लैर मतलब एक भी बॉल में उनको दो रण मिलते हैं चलिए मैच की तरफ रूप स्कूर एक बार बता दीजिए 21 ओर चल रही है दूसरा अब ये मैच लेगा करारा तकर ये वाइट बॉल फिर अंपायर का इशारा में सुख लेकिन सलोगा इस्टाइटर्स की कम नहीं सही में होगा एक आस्मानी तोला जाती हुई अंपायर का इशारा दो रन डिक्लेर जॉन बता दू अभी अभी जीट भाई अभी भी दो अवर भी नहीं हुए है और सलोदा ने अपना रंग रूप दिखाना शुरू कर दिया है पावर प्ले में क्या करते हैं सलोदा इसके ओपर पुरा मैच निर्वर करता है अभी जीट ये अनिशी तुरूप पर पावर प्ले में तो ये और एक्सिलरेट करेंगे लेकिन फिलाल 16 गेंदों में 19 रनों की जरूरत है बहुत अच्छी बल्ले बाजी हो रहे हैं 24 रन बना चुके है एक दशमलो दो ओवर की समापती हो चुकी ये तीसरी गेंद हलकी आतों से कलाईयों के सारे एक रन निकाल कर बहुत सेंसिबल क्रिकेट खेली है अभी स्ट्राइक पर होंगे हीतेश भाई सबसे ताकतवर खिलाडी अगर हम बात करें तो इनके जो कलाईयों में जो पावर है सिक्सिस बहुत बड़े-बड़े हिट करते है ओ हो हो ये कॉमेंटेटर्स करेंगे और कुछ नहीं क्योंकि अच्छी बल्ले बाजी की हम उम्मीद कर रहे थे लेकिन ऐसा स्टोक खेलने के तायारी में जरूर थे लेकिन कलाईया जब मुड जाती है बल्ला घुम जाता है तो गेन आटोमाटिकली ट्रावल होता है उचाही पर लबाज नहीं मिली विकेट कवाया हितेश बाई ने लेकिन एक बल्ले बाजी बहुत ही उंड़ा की हितेश बाई ने लेकिन हितेश बाई बैक टू पेवले नाते चलिए नए बैस्वेंग का नाम प्लीज नरेज भाई चलिए नए बल्ले बाज नरेज भाई एक फूल को जिलों चलिए एक आस्मानी टोला चलिए दो और के समापती के बाद रणों की स्तिती हुई है तीस बचेवी बारा बॉल में तेरा रण की जरुवत यह बहुत ही अच्छा रीपले हम देख रहे हैं जिस प्रकार से इस गेन को खेला गया बहुत ही अच्छी तरह से स्टोक गेन अच्छी वन बाउंस ओर दफेंच चार रोनों के लिए गई फील्डर के सरके ऊपर से बाउंड की तरफ यह गिन गई बारा गिंदों में तेरा रण की जरूरत सलोजा स्टाइकर्स की टीम को और यह ओवर होगा बाटिंग पावर प्ले चलिए मैं सबसे पहले तो देशूरियों और सलोजा स्टाइकर्स का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ समय के निधारित समय से आप खेल रहे हो मैं तहटी से आपका अभारी हूँ अभार व्यक करता हूँ इसी तरह से आपका सयोग मिले सपोर्ट मिले हम आगे भी इसी तरह से तुर्णमेंट करेगे चलिए मैच की तरह फूप लेते हैं यह शायद अगर मैं गलत नहीं हूँ अभी जी जी तो यह पावर प्ले ओवर है यह पावर प्ले ओवर है दो ओवर के सवापती के बाद स्कोर हुआ है 30 दिपेश भाई सामना कर रहे है मनोज भाई यह वही मनोज भाई है जिसने चक्का जागा था पहली ओवर में दूसरी ओवर की चलिए पावर प्ले की ओवर पहली मरतबा पावर प्ले की पहली बॉल बहुत ही शांदार स्पीन हाथों की कलोईयों का फ्लिक शॉट किया एक रन से दोना बले बाद संतूष्ट अब चाहिए 11 बॉल में 12 रन 11 में 12 रन बॉल टू बॉल है जादा कोई रिस्क लेने की आज सलोडा स्ट्राइकर्स को ज़रूरत नहीं होगी आपने बॉल टू बॉल है कोई एक अध बॉल में कोई मौका देखे चौका मारे तो मैच सलोडा की पक्षमा जूख सकता है यह बहुत ही उंदा मैच बहुत ही डिसिपिंट प्लेयर्स सिरिस्ली आए ओ टू देशुरी टीम एंड सलोडा स्ट्राइकर्स बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से खेल रही है जो डिसिजन दे रहे उस डिसिजन का हस्ते हस्ते एक्सेप्ट कर रही है मैं तहदिल से उंका बार बेक करता हूँ फिर एक बार आस्मानी टोला हो चुक है दो विकेटी के नुक्सान पर सिर्फ फांच रून की जरूरत फाइव रन्स पर एक बाल एक की तरफ से एक ही रन से चार रन चाहिए आठ बाल कितने बाल में कितने रन चाहिए सर आठ बाल में चार एक बाल फिर छोटा चलिए अभी देशुरी का मैच होने वाला है मैं आपको पाथ से साथ मिनिट का ब्रेक दे रहा हूँ देशुरी पाथ से साथ मिनिट का आपको ब्रेक दे रहा हूँ उसके बाद में देशुरी का मैच खेला जाएगा घाने राव टीम से पाथ से साथ मिनिट का आपको ब्रेक दे रहा हूँ सर बेटा लग नेक्स्ट टाइम बहुत ही उंदा खेले आप बल्ले बाजी बहुत ही उंदा की थोड़ी गेंद बाजी में आपको और थोड़ी फिल्लिंग में यहाँ पे थोड़ा मिसमैच देखा गया देशुरी की तरफ से अमपायर सर अमपायर सर पांच मिनिट का परेग है क्योंकि एक टीम कैंसल हो गही है तो दो मैच बाइब भाई मिल गए तो अभी देशुरी का ही मैच फिर से है हली पांच मिनिट का परेग चलिए अगला मैच होगा देशूरी और घाने राओ के बीच में मैं देशूरी से रिक्वेश्ट करूगा खाली एक बार टॉस उड़ा दिया जाए प्लीज रमेज जी धानावत देशूरी, देशूरी के कफ्तान खाली टॉस के लिए आजाए बिलस घाने राओ के कफ्तान लालोए घाने राओ के कफ्तान हलो चिक हलो अब बैठा आ रहा हमसे बैठा रहे है बैठा बैठा चलिए देशूरी के कफ्तान एक बार टॉस के लिए आजाए खाली केमेरमेन रूशब जेन हमारे घाने लाओ के कैप्तान और देशूरी के कप्तान हमारे बीच चलिए टॉस के शुरुबात हो रही है कॉल कॉन देगा रंसर हमारे टॉस के प्राउड पार्टर है निशी मेडकेर इनकी तरह से ये टॉस प्रोवाइड किया गया टॉस का बॉस निशी मेडकेर घने लाओ के कैप्तान निशब जैन कॉल देने वाले है निशी मेडकेर कोमल निशी मेडकेर इनकी तरह से ये टॉस जीत लिया है टॉस तो हम लोग हमेशा जीतते हैं टॉस का कोई इस्जू नहीं है इस बार थोड़ा सा चेंज ओफ डिसिजन इस बार फिल्डिंग करना चाहेंगे क्या अलग प्लान है कुछ हमारे पास कोई प्लान नहीं है हमारे पास जरने के लिए कुछ नहीं है अगर जीत गया है तो कौलिफाइ हो जाएंगे अरे वाह क्या बात है अब इनोंने बात ऐसी कर दिए कि क्या बात है दोनों ही टीम नजी के गाउं है और सारे लोग एक दूसरे को जानते है एक अच्छा नाता रिष्टा बन चुका है लेकिन क्रिकेट में हम एंजॉय करेंगे माच के लिए आपका अगर नए टेंडर बहतर है तो में भी आप कॉलिफाइ कर सकते इसके बाद हमें पता चलिए तो पहले आप गेन बाजी करेंगे थैंक्यू सो मच्छ सर टीम फोड़ो एफ के लिए वेट करेंगे हम बात करेंगे सर गाने राव शूटर इन से सर वेरी फर्स्ट मैच किल रहे है आपको पैटिंग के लिए आमंत रित का गया है क्या कहेंगे कितने रन आप बनाएंगे और इस पूरे प्रत्युविता के बारे में क्या चर्चाए चल रहे हैं पूरे गाउभर में ये मेच बैटिंग के बारे में ये ही बोलूँगा कि विल ट्राइ और बेस्ट वाट वी केंडू और जैसे मैंने मेरे टीम को रेडी किया है तो देविल प्लें आई तिंग सो विल वान विल ट्राइ तो वान तैंक ये सो मच श्री हमारे ओफिशल फोटोग्राफर है कोमल कप 2019 सीजन 3 के लिए हमारे ओफिशल वीडियोग्राफर है सतीज जादा 70-70 चाइनल डिजिटल स्कोरर चलिए मैच की तरफ एन सनी सादिस हमारे तीनों ही काविल अंबार शशी सर सुरेकान सर और कल्यानी सर इनका भी दिल से दन्यवाद स्पेशल टाइंक्स तू निलेश भाई जिनके प्रमुक सपोर्ट से हमने ये पूरी टोर्नामेंट का आवजिन किया है साधी साथ ये पूरा ग्राउंड हमें प्रवड कया है प्रभोधनकर बवन के इस स्टेडियम में हम ये मैच खेल रहे है दूसरा दीन चल रहा है विवान सर कुछ कहना चाह रहे अहिंसा गुरुप प्रेजेंस कोमल कप सीजन 3 2019 में यूटूब से जुड़े सभी लोग आपका स्वागत करता हूँ आज का साथवा मैच अभी खेला जाएगा गाने राओ और देसुरी के बीच में देसुरी ने टोस जीत कर पहले गेंबाजी करने का निर्वे लिया है और चैलेंज किया है गानेलो शुटर्स को पहले बल्ले बाजी करने में अभी देसुरी का और सलोदा के बीच में मैच हुआ लास्ट मैच जिसमें देसूरी ने 43 रंग का तारगेट दिया था सनुदा श्टाइकर से बहुत ही उम्दा तारगेट दिया था चार ओर में लेकिन कहीं न कहीं देसूरी फिल्लिंग में मिस मैनेजमेंट थोड़ी सी गेनबाजी में मिस मैनेजमेंट की वज़े से हम यहीं उमीद करते हैं आपका हर दूसरा मैच अच्छा हो पहले से बेतर हो और बेटर टीम जो अच्छी टीम है वो जीते है सारे लोग बहुत ही खुश निजार रहे गणे राव शूटर से सारी टीम विक्यान भाई पांच मिंट का बेक ब्रेक है एक्जैक्ली वन तर्टी हम लोग शुरुबाद करेंगे यह सो पांच मिंट में से तीन मिंट कतम हो चुके सिर्फ दो मिंट बच्चे है चलिए यह सो बेस्टोरे में रिक्यर्श करूगा फिल्निंग लेंग पर है और घणनराव शुटर से मैं रिक्यर्श करूगा अपने 2 बलेबाज तारम तोड बलेबाज विक्या मैं बेजीई Muslims क्योंतु टोर कुछ नहीं है वाल्ले बाल्ले पाज तार्म तोर कि सकता ने ताम तोर। वहा कि нужен मिल्ड़क on जलिए घंअ प्लिया में चलिए आपका नम मोनिल मोनिल बटम सर आईए आप ओपनिंग पे उतर रहें श्राइक नोन श्राइक श्राइक पे क्या रन निती रहेगी चार ओवर की हिसाब से आपकी और अपने अपने दवाई ले ली है और डोष पुरा है जोष पुरा है ओके क्या कहना है चाहेगी आप 45 to 50 45 to 50 का तारगेट देना चाहेगी आप बेसुरी के लिए किस तरह से रन निती होगी पावर प्ले का क्या प्लान है आपका पावर प्ले का बारा चौधा रन तो आने ही चीज़ रहा है चलिए थेंक्यूर बॉटम अल्डे बेस्ट अल्डे बस्ट मॉनी चलिए मैं देशो नी टिंग से झाले बस्ट आने ही चीज़ बस्ट प्ले कर दो आने ही चीज़ रहा है झाले बस्ट आने ही चीज़ बस्ट आने ही चीज़ बस्ट आने ही चीज़ रहा है कैले भी चीज़ जर प्ले कर दो आने ही चीज़ बस्ट आने ही चीज़ झाल झाल मैच की शुरुवात करें अभीजीट भाई मज़ा थक्या हो याद क्यों सर दो बॉल में सोचिए सर चार-चार ओर के मैच इस हमारे सारे प्लेयर्स कितने फिट है सिर्यस्टी मैच किल रहे हाई विद दू रिस्पेक्ट मैं अभीजीट भाई अभीजीट भाई दो बॉल में ठाग गया हूँ देशुरी ने चैलेंज लिया है दूसरा कंजीटी मैच खेलने करा वाकरी मैच था ताभीजीट भाई तो आगे पीछे उपर लीचे से सब जगों फट गई है हलो चिक हलो हलो चिक हलो चिक हलो चिक हलो थैंक यू चले लेट स्टाट दे मैच अमपायर्स हमारे तयार है ताभीजीटी मैच जब आगाई यू जब आगाई यू मिकर आगाई यू मिकर आगाई आगाई प्रत्राई बहुत बहुत शुक्रिया विवान भाई लगातार दो दिनों से कमेंटरी बक्स में हमारे साथ जुड़ो हैं बहुत ही जोश से कमेंटरी करते हैं और सभी का ख्याल रख रहे हैं यहां पर बिसिकली और अहिंसा गृप के मादिम से कमिटरी मेंबर है विकरन भाई विशाल भ बहुत अच्छी महनत करें और आज बर्ड़े है विशाल भाई का स्वापी बर्ड़े टो यह विशाल भाई मैच की शिवाद करेंगे यह मैच खेला जा रहा है गाने राव शूटर्स और SSJYM देसुरी की टीम के बीच देसुरी की टीम ने टॉस जेट कर पहले गेन बाजी करने का नेने लिया है और गाने राव शूटर्स शूटर्स इसलिए इनका नाम है क्योंकि बहुत अच्छी तरसे शूट करते हारे गेन को राकेश बॉटम के नाम से प्रसिद्ध राकेश भाई जिनकी बॉटम हैंड बहुत ही बड़िया होती है और बड़े बड़े स्ट्रोक के लिए माहिर है इसलिए उनको बुला जाता प्यार से राकेश बॉटम उनके साथ मोनिल खाटे रज प्रमुक बल्लेवाजी के लिए आए हैं सो दूने ही टीम को बहुत बहुत शुब कामने देसुरी की टीम और गाने राओ नजदी के गाहँ है एक दूसरे को बली बाती जानते हैं एक साथ प्रैक्टिस करते हैं कहीं रिष्टेदार आपसी जो एक नाता है इसी कोमल कप के माध्यम से हमें देखने मिले इसके बाद का मकाबला जैसे दूसरा ओर कम्प्रीटों काम टॉस के लिए आमनतित करना चाहेंगे सलुदा स्ट्राइकर्ज और मुंदारा यूथ क्लब मावीर भाई ओवर नमर नमर एक की शिरुवात करेंगे से जिवायम देशुरी के लिए राजिस्तानी जेन युवा के सभी कम्मुनिटी मेंबर्स जो हैं इस कोमल कप सीजन तीम में आईंसा गुर्प के माधियम से बहुत ही अच्छा संस करें 1.31 का टाइम है 15 मेट के अंदर देशुरी आपको चार ओर कम्पेट करने याद रखना है मावीर भाई 1.31 इस ओफिशल टाइम मैच की शुरुआत करें जलो देबाटल बिगिंस बटीन एसे जिवायम देशुरी अन गाने राव शूटर्स पहली गें मावीर भाई खी बड़ा इट कना चाहते थे बल्ले बाज और रेकेट कीपर पिरुतर से चुके और इसी की साथ 22 की रूप में यह पहला रन स्कोर बोर्ड में अरजित होता हुआ सनी इस ओफूरे कॉमल कप सीजन 3 का इतियास अपने सुवणा उक्षरों से अरजित करते हुए वेलकम सनी आपका दिल से स्वागत है साथी सत हमारे डिजिटल स्कोरर अमित अमित है पारस है एन विकास है जो डिजिटल स्कोरिंग कर रहे हैं सो इनका भी दिल से थैंक यू हमने वीडियो ग्राफर सतीशी और कैमरेमन श्री इस सारी हमारे टेकनिकल टीम है बहुत अच्छी तरह से इस नजाकत बरा स्टोक हलकियातों से खेल कर एक रन निकाला टीम का कुम स्कोर बढ़ता हुआ इसी एक रन के साथ दो पर दो गिंदों में दो रन हुए है मौनिल अब स्ट्राइक पर आएंगे मौनिल खाटे जो फेस करेंगे महावीर भाई को जल्दी करें पंगरा महीट के इंदर आपको चार ओर कंपीट करने इस अ काइन रिक्वेस्ट बहुत बढ़ी आहिट बहुत ही उमदा हिट सीधे वन बाउन स्वीपर के जो खिराडी तनाद उनके आतों में गेंगे बहुत अच्छी फिल्डिंग का प्रदरशन एक ही रन मिलता हुआ मौनिल को तीन गेंदों पर तीन रन हुए है प्रभधनकर भवन के इस सुन्दर ऐसे एतियासिक मैदान में आप सभी दर्चों का स्वागत है जो अब बढ़ारे है विशे शुरूप से हमारे कॉमेंटरी बख से सामने जो सभी मानुबव उपस्त है उनका दिल से स्वागत है अपने टीम का मनोबल उचा करते हैं चेयर करते हैं हर एक गेंड पर इस बेच बढ़ायट करने का प्रयास पुरी तरह से असफ़ल होते हुए राकिश बॉडम कोई रन नहीं डॉट बॉल यह पहरा डॉट बॉल आता हुआ चार गिंदों पर तीन रन बने है चार ओर का निर्जाज़त केल होगा पंदरा मिट केंदे कंपीट करना यह नियम है और इसको सभी को मानना होगा मेरी यह सभी टीम से दिल से रिक्वेस्ट है कि अपने जो चार ओर है पंदरा मिट में पूरे करें आज प्री कौडर फाइनल मैच तीम प्री कौडर फाइनल मैच मुकाबले केलने है इस बीच राकिश बॉटम का बहुत ही बढ़िया हिट देखना होगा गेंद आपी चार रन के साथ रनों के सिती बढ़ती हुई साथ रनों पर आखरी गेंद इस पहले ओर का महाविर भाई का ये आखरी बॉल चलिए कैच का मौका दिपेश के लिए वाड़ गूड कैच बाइब क्या बात है जैसे इंडी इटक की दौर कर ये कैच कम्रीट करना पड़ा 20 से 25 याड कवर किया दिपेश भाई ने और गेंग के नीचे ने और सुरक्षित हाथों में ये कैच को कम्रीट किया बाइब वाईब अबना आपनी पास हरुट तुरक्षित पाणी इंडी आपनी कुषल बहुत अच्छे गिंबाज है एक हुआ और बहुत इसांसी गिंबाज है कुषल शिरुवात करेंगे और नमबर दूसरा गुरेगाउ के इस सुन्दर नगरी में आप सभी का हार्दिक स्वागत है जो होटूप के मादम से जुड़े प्रिक्षक है उनका भी अईसा ग्रूप प्रस्तित कोमल कप सीजन तीन में हार्दिक स्वागत कुषल की ये पहली पढ़ती हुई गेन गुड निशीती पर SSJYM के लिए पहली बार कुषल गेन बाजी करने के लिए आये हैं पहली गेन पर बहुत अच्छी लेंड पर गेन किया है उन्होंने नेतिन ब्रैकन उनके सबसे पसंदीदा खिलाड़ी है देख रहा है हुआ कर रही से मत करो मेरे प्राइंगा ओर्टी मैं चाहरे हैं आ बहुत अच्छी गेम कैच का कर और कैच नहीं लेकिन फिल्डिंग बहुत भी बढ़ी है बहुत बढ़ी है फिल्डिंग इस दर्म्यान दो रन पूरे किये स्कोर बढ़ता हुआ नौर रन है विकेट का चांस जरूर दिख रहा है लेकिन बहुत डिफिकल्ट है जिस तरह से इस गेम को रोका गया फिर से एक बार छोटी गेन कैच का चांस नहीं और गेन पहुचेगी डेकलेर जोन में दो रनों के लिए दन्यवाद सर स्कोर बढ़ता हुआ दोहरे उनकों में 11 रनों पर हमारे जर्जी पार्टनर एसेस जेम्स एंड जॉलरी और नाइट वोक्स इनको दिल से दिनने हमारे टाउस का बॉस पार्टनर निशी मेड क्यार आगले गेन इस बार हाफ ट्राकर डिलूरी बहुत भी बड़ी पंदरा रन हुए है इस चार रन के साथ और गिंदे बची है दो कुशल का यह प्रयास विकेट लेने का लेकिन इस बार तुड़ी सी हाफ ट्राकर डिलूरी की गई और इसका पूरा फाइदा लिया हरशित ने एक उमदा चौका इस बार फुल पीच डिलूरी दूसरे रन के लिए लौर पूल नो निल और हरशित की अच्छी रनिंग बिट्मिन विकेट और दो रनों के साथ रनों की स्थिती पॉश्ट टीवी 17 रनों पर आकरी गेन दूस इस बार कैच का मौका और चूर्ट गया जो विकेट था वो विकेट हाथ से चला गया अच्छा चांस ता अच्छा मौका था लेकिन इस बार कि मिल एक रनिंग से संतोश होंगे दो और के समाप्ती पर रनों की सिथी है अठारा रनों पर एक विकेट के नुक्सान के बाद after 2 over score is 18 for the loss of just one wicket देशुरी 10 मिर्ट हो चुकिया फटावा वार्ट शुराब जानगा वेर्टS उस भुटावर शुटावाट शुट एंपायर का निनखीन प्राफथ होता हुआ टोनमेंड में ओवर नम्बर थीसरा यह बाटिंग प्रावर फ्ले हान जुटावाट, तौनमेंड उरंドव के सामापति के बाद 18 पारानुन हो है, एक विकेट की नुक्सान पर, ओर नमबर तीसरी शिरुवाद करेंगे, निखिल, लेक्षाद मैच, एसेस जेवाएं देशुरी, शिरुवाद करें, दो प्लेयर पूर्ना के, मैं आरो, अपिसाब उदर के, मनोर, पूर्णे, चलिए, एक रन तो बड़े आसानी से प्राप्त होगा, मोनिल भाई को, हरशित को प्राप्त होगा, मोनिल भाई स्ट्राइक पर आएंगे, ये कुछ खिलाडी जो देशुरी टीम से मूर्णे के, दो वुकाबला खेलने के लिए, यही एक किसी भी बड़े प्रतिवगीता की सबसे बड़ी बात है, सारे लोग हमारे, हमारे इस कम्यूनिटी के हर एक लोग, हर एक अलग-अलग जगे से आकर, इस टोर्नामेंट में पाटिसिपेट करें, जल्दी से करें, देशुरी टीम, बह होए है, मोनिल बैटिंग करें, दो रनों पर, अब हर्शित होंगे स्ट्राइक पर, हर्शित बड़ बैटिंग करें, बारा पर, बारा रनों पर, देशुरी लेट ना करें, प्लीज, बहुर बड़ी आए, इस बार कैच का मौका नहीं, कि आराम से दो रन पूरे किये, कोई फील्डर तैना ते ना क्यूंकि पावर प्ले है, पावर प्ले में सिर्फ तीन किलाडी तीस गर्श दाइरे के बाहर आप रख सकते है, और इसी का फाइदा उठाने की कोशिश की हर्शित में, इंसाइड आउट स्टोक खेला, लेकिन वो गेंड बॉंडरी पर पहुच नहीं पाया, टॉस के लिए हम आमन तृत करेंगे, इसके बाद का मकबला होगा, सलोधा स्ट्राइकर्स और एम वाइसी, इनके बीच ये कैच है, येस, क्या बात है, बहतरीन कैच, वल्डन, विंकेश भाई, गुट कैच, राकेश कीचिय नहीं बल्ले बास, राकेश भाई, बाइटिंगे लिए पतारे, राकेश भाई, रिकोस्टे प्लीज दौड कर जाए, राकेश भाई, थैंक यू सो मच, राकेश भाई, नहीं बल्ले बास है, समय का तोड़ा सा, यहां पर सबे लोग ख्याल रख रहे है, निर्दारी ते सा प्रफनाच के सारे मुकाबले भी कम्पेट कर सकते हैं, विकेट के पतनों तो हुआ, बाइस रन, दो विकेट, अगली गेम, लोफल टॉस डिलिवरी, कोई फिल्डर थैनात नहीं, और इस बीच, बहुत बढ़िया फिल्डिंग, बहुत बढ़िया फिल्डिंग, बहुत ब दो रन दाड़ कर पूरे किया, टोटल स्कोर हुआ है, चाववीस एक रगद, चलिए तीन ओर का खेल समाब, तीन ओर के बाद रन हुए, चाववीस, 2 Nósожет 2Beat की नुकसान पर, 26 रने, दो बिक्रे की नुकसान पर, थोच वाल्यूम कम करें हलो चेक्ट हरो, फिल्स केंद वाइट बेटन हंगा, या प्ली स्टाट करें ने हाँ हाँ हलो चिक हलो हलो बस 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 थैंक्यू थैंक्यू दिपेश नहार जिन्होंने एक अच्छा कैच लिया है अब उनको ओवर नंबर चौथा यानि कि आक्री ओर करने का निर्णे दिया गया है इसके बाद टॉस के लिए हम आमन्तृत करेंगे सलोधा स्टाइकर्स और वाइसी टीम के कैप्टन्स के लिए टॉस के लिए पधारे गुड़ थ्रो गुड़ थ्रो बहुत बढ़िया थ्रोइंग चलिए आक्री ओर में पहले दो गेंद उपर मात्र एक एक रन आये हैं सो रन बढ़ता हुआ 28 पर 28 अगर लिकीन दिपेश भाई की वो बहुत बढ़िया गेन विकेट लेने का मौका और विकेट मिलेगा यस वेल डन विशाल ने बलुबाज बहुत अच्छा हीट दो का कॉल दो का कॉल लेकिन थ्रोइंग बहुत बढ़िया वेल डन हलो चेक हलो हलो चेक चलिए अभी जी जी थेंक यू सो मच अगला मैच होने जा रहा है मुंदारा यूथ क्लब वर्सेज सलोदा श्ट्राइकर्स इस इनिंग के दो बॉल के बाद हम मुंदारा यूथ क्लब के कैप्टन से रिक्वेश्ट करेगे और सलोदा श्ट्राइकर्स के कैप्टन से रिक्वेश्ट करेगे कि प्लीज वो प्रेजेंटिशन एरिया में अपने तोस के लिए आ जाए और अभी अगर हम मैच का रूप ले तो मुझे प्लीज स्कोर में गाइड कर लीजिए 29 नल हो चुके है दो बॉल बची है खाली और विकेट गए है अब तक तीन चलिए बहुत उंदा जब तक मैं पढ़ पा रहा हूँ मैं अभी लंच के लिए गया था जब तक मैं पढ़ पा रहा हूँ जी जी जो देशूरी ने पिछले मैच में गल्ती की थी उसके में काफी सुधार है क्योंकि उन्हों साथ बॉल भी बचा था पिछले मैच में लेकिन सलोधा श्टाइकर्स ने तार्गेट पूला कर लिया था लेकिन यहाँ एक घानेराव शूटर्स के बल्ले बाजी पे बहुत लगाम लगाते हुए देसुरी के में एक बार जोरदा तारिफ रनने चाहूगा बहुत ही उम्दा गेन बाजी चलो इसी से स्कोर हुआ चाहूँ और के बाद तीस रन टू वीन तीस रन का तार्गेट देसुरी का चलिए मैं रिक्वेश करिए गानेराव शूटर्स को कि जल से जल फिल्लिंग तैनात कीजिए और देसुरी के दो तारंतोर बन्ले बाज श्राइक पे बेजिए बहुत ही उम्दा गेन बाजी बन्ले बाजों का आपने एक धम रोक लगा दिया और 29 रन पे पारी को समाप्त की बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत बदाई चलिए अब देखना ये है कम बॉलों में मैं सूचना दे देता हूँ वो रेन रेट सब लास्ट में कैलकुलेट होगा क्योंकि सेलम नहीं आने के वज़़े से घाने राओ को एक बाई मिला है और मुंडारा को भी एक बाई मिला है मैं अभी जीट से अरजेंग लिक्वेश करूगा क्योंकि ये मैच में एक-एक बाई मिला है घाने राओ को और मुंडारा को तो ये कितने बाईगे तो क्वालिफा होने की कगार पर रहेगे प्लीज वो जड़ा है फेल कीजिए जुना बॉल दीजिए जुना बॉल स्कोरर प्लीज जड़ा इसके ओपर वकाउट करके बताईए मैं बता देना चाहता हूँ मुंदारा यूथ कलब को एक बाई मिला है वो केलकुलेट कर रहे है चलिए तोस के लिए हम रूप लेते हैं मुंदारा यूथ कलब के कैप्टन और सलोदा श्टाइकर्स के कैप्टन से रिक्वेश्ट करता हूँ कि प्लीज प्रेजन्टेशन एडिया में पदारीए चलिए सलोदा श्टाइकर्स के कैप्टन रोनक भाई हमारे बीच मौझूद टोस के लिए मुंदारा यूथ कलब के कैप्टन गिरिश भाई हमारे साथ में है टॉस के लिए टॉस जीत कर पहले गेंबाजी का निर्णे करने का किया है और वही सांग ने मुंदारा यूथ कलब को चैलेंज दिया है पहले बल्ले बाजी करने का हमारे साथ जुड़े है गिरिश भाई क्या कहना चाहिए अब टॉस जीते तो हम लोग भी बॉलिंगी लेते पहले बिकॉस दिस इस लाइग वी हाव गुड़ बैटिंग साइड सो कोई भी स्कॉर हम लोग डिफेंड कर सकते थे चलिए थेंक्यू किरिश भाई रॉनक भाई आपका क्या कहना रहेगा इस मैच के लिए बस similar score पे वी वुड लाइक के ये लोग around 40-45 रहा तो भी आर प्रेडी गॉन्फिडेंट के विल बी अबल टु चेह टागेट तो कुशिश जही रहेगी कि इनको within 40-45 राप अप कर दें धेंक्यू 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 गिजिफ बाई धेंक्यू रानक भाई सलोधा इस्टाइगल में कहा है कि पहले अमंत्रित किया है मुंदारा को पहले बल्लेबाजी करने में और कहा है कि मुंदारा यूथ क्लब अगर 40-45 रन भी मारता है तो हम कोशिश करेगे और हम confident है कि हम 40-45 रन मार सकते है मैं request करूगा मुंदारा यूथ क्लब अपना प्रेजेंटेशन फोटो के प्रेजेंटेशन एरिया में अपना एक official फोटो ले लीजिए चलिए अभी मैस की तरफ रूप लेते हैं और देखते हैं क्या हाल है अब एक थाओ अधरी के वागर्ण आई है हालनी मुंदा प्रेजेंटेशन फोटो लेगे को फॉर्टेशन फेश्चिन फॉर्टोटो टॉर्टो लेगे उल्रा सीन उल्रण में अव्टोटो लेगे प्रेजेंटेशन लेड़ सामने खोटो करेद्गा अबाव? हलो, अभी अभी सूचना मिलिए, मुझे प्लीस करेक्ट कीजिए, गाने राउज शूटर्स के जो बॉलर है, अभी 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 आप लोग ने शाय देखा रहेगा, मैं दो बॉल खेला, तो मैं माइक पे बोलने लाइक नहीं बचा, सिरिसली, हट्स अफ टु यू, वंडरफुल स्पीरिट अड वंडरफुल स्वैमीना, स्कॉर प्लीज, मुंडरा यूथ क्लब और सलोदा श्ट्राइकर्ज रेडी रहे, सलोदा श्ट्राइकर्ज ने तौफ जीत कर, पहले गेंद बाजी करने का निर्दे लिया है, और सामने मुंडरा यूथ क्लब को चैलेंज दिया है, बैटिंग के लिए, बहुत यूथ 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 को बता दू दर्शकों को जो अभी यूटूब से जुड़े हैं, और जो यहाँ पे हमारे लाइफ दर्शक बैटे हैं, ग्रूप C के पहले जो कॉलिफायर टीम है, वो है चिंतावनी सादरी गाउसे, दूसरी टीम जो कॉलिफाय की है, वो है लुनावा गाउसे, और जो तिसरी टीम कॉलिफाय की है, वो है सावल्टा स्ट्राइकर्स अहिंसा गुरूप प्रेजेंस कोवल कॉप 2019 सीजन 3 इन अशोशियेशन विद कोवल ट्रेडिंग कोर्परेशन का दूसरा दिन जर्सी पात्नर SS जेम्स और जोलरी नाइट रोक्स हमारे तोस का बोस निशी मैड केर और फिलेर हमारे मैं अव दो मैच स्पॉंसर आप सभी मानुभाव का हम तहे दिल से अबार्यक करते हैं और SS जेम्स और जोलरी के रमिज जी रानावत हमारे बीच में मौजूद है आपका तहे दिल से स्वागत और अभी ननन प्लुबट लूम मौश बया हमारे भी मानुभाव प्लुबट जीस मानावावाववाववावद ये ये लूज़ववावव फ्लुबट लूम दो आपका फ्लुबट लूम से सब्सकाष़ मौशब ये दिल से भाभावश अब ये अब ये चलिए मुझे प्ली स्कोर में जड़ा हेल्प कर दीजिए सर एक ओवर की बार एक ओवर चार बॉल साथ रन एक आसमानी कोला ओवर की दिशा में फिल्डर तैनाथ दोनों बल्लेबाज एक ही रन से संतूश होगे स्कोर बरता हुआ आठ रन लेक की दिशा में गुमा दिया है फिल्डर तैनाथ एक आसानी से दूसरे रन की तयारी देखना यह होगा यस थ्रो सही में पहुचा इस चकमे में दोनों बल्लेबाजों ने दो रन पुरे किये वंडरफुल रनिंग बेटिन द वीकेट बेट प्लीज बेट प्लीज बेट प्लीज चलिए मैच का शुरू करें जल से जल जल से जल मैच शुरू कीजिए प्लीज समय की मरियादा को ध्यान में रखते हुए हमें जल से जल मैच शुरू करना है बिना कोई समय गवाए क्योंकि हमें लगबग लगबग पांच बजे के पहले और चार मैच खेलने हैं इसके बाद मुंदारह यूद कलब वर्सेज सलोदा श्ट्राइकर्स का फाइनल लिग मैच होगा उसके बाद तीन मैच होगे प्री गवाडर फाइनल के जो होगा एक नोकाउट सीरीज मैं आपको दर्शकों को जो हमारे साथ यूटूब से अभी जुड़े है और जो अभी हमारे दर्शक आये है उनको बता देता हूँ सी ग्रूप की जो पहली कॉलिफाइट टीम है वो है चिंता मनी जो साधरी गाउ से बिलोंग करती है दूसरी टीम है लुड़ावा गाउकी और तिसरी है साथिवली स्ट्राइकर नो चांच तु स्टॉप द बाल बाल कोसे जो बांडरी लाइन और फोर रूसाइड है तो दाही देसुरी टीम वंडर्फूल स्ट्रोग और स्ट्रेट राइवाई दो बैसमेन और स्कॉर मरता हुआ फोर्टीम्स तिसरो तिसरो वरे लिए चलिए चलिए फीर एक बार यस नो चांच तु स्टॉप बोल कोसे जो बांडरी लाइन बोल हो चुकी है दो दस बोल में बारा रन चलिए देसुरी को दस बोल में बारा रन चाहिए जीतिने के लिए चलिए ये एक फिर मैच करा एक इसमें से चौका और यह एक छक्का लग जाता है तो मैच पुरा जुख जाएगा देसुरी की तरफ मैं रिक्रेश करूँगा मुंदारा यूथ क्लब से फीर थोड़ ऐसा पीछे आ जाएए मुंदारा यूथ क्लब फीर एक बार चौका मुंदारा यूथ क्लब मुंदारा यूथ क्लब प्लीज गिरिश भाई क्लिए क्लिएwhere जाएफ लूब ह و नुवल में पर्था लाल्व और स्कॉर्रीज नौब न्व्हेट र्लाज क्लिए उन्म क्ली की जीए आढ़ में एक छर्शे ना यारी आभाई एक चलिये झारowe ईलो ऑलू हलो एलो हलो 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 है हेलो, हेलो, डीजे, हेलो, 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 है है लो हैलो है लोक्क्षेलिक चलिए को आपको क्वानिषा करने के लिए उपड़ आ जाओंगे चलिए दिखते हैं क्या होता है फिर एक बार बहुत ही करा दिखते हैं आसाओ हाव हाव आसाओ हृड़ एनाओ आसाओ हुड। आसाओ एक तर魚 घ सिखते हैं लेक साइड की धरव घुमा दिया है बहुत ही शांदार फिलिंग बहुत ही शांदार फिलिंग और इसी तरह से ओवर की समापती हो गई है तीन ओवर की समापती के बाद स्कोर हुआ है 25 रन जीत के लिए चाहिए 5 रन चलिए मैं घनेराव शूटर्स को बता दूँ जीत के लिए 5 रन चाहिए मुंदारा यूथ कलब और सलोदा शूट श्राइकर्स सलोदा श्राइकर्स तयार रहे सलोदा श्राइकर्स टॉस जीत के पहले गेंग बाजी करने का निर्मे लिया है और साथ ही मुंदारा यूथ कलब को चैलेंज दिया है पहले बल्ले बाजी करने का देखते हैं अगला मैच किस की तरफ बढ़ता है फिलाल इस मैच की तरफ आखरी बॉलर्स ने प्लीज दिपेश चलिए लाल hon लाल लाल पांच बॉल में चार रण एक बार हलका अस्वानी टोला दो रण लेने की जरूर कोशिश करेगे लेकिन यहाँ पर कॉल नहीं आया एक ही रण से दोनों बल्ले बाज संतुष्ट अब चाहिए चार बॉल में त्रीन रण बहुती सुंदर कट बॉल जा रही है डिक्लेर जोन की तरफ अमपार का इशारा दोरन डिक्लेर जोन चलिए अब चाहिए एक रण टायफ हो चुका है तीन बॉल में एक रण की जरूरत मैं आपसे रिक्वेश्ट करूगा घने रण का और देसुरी का अच्छाइब में आपसे चूपाइब में एक रणके रिक्वेश्ट करूगा रण ज्रीन में आपसे चूपाइब में पनायफेश्ट करूगा रण और इसी तरह से देसूरी ने एक आस यहां पे विकेट खला दिया देसूरी ने जो जीत गया है लेकिन यहां पे शायद विकेट कैलकुलेशन भी अगर हो तो आप उसमें देखना परेगा लेट सी मैं देसूरी की टीम को हाग देख बदाई देना चाहता हूँ जीतने के लिए और घाने लोगो बेटर लग नेक्श टाइम को चलिए देसूरी से रिक्ष्ट करूँगा जल से जल खाना खालीजे आराम से फिर हम कि हैं अब करेंगे में टीम को बता दूँ जो भी कंफ्यूजन है वह अमपायर से क्लियर कर लो विकोज अमपायर है वहाँ पे सबी चीज़ को आपको गाइड करेंगे रोलक भाई कि रोलक भाई तो शरुजन करते हैं अन्य सफ यह अमपायर से सब क्लियर कर लीजिए तो इसई को आपके खिश्ञ्यक्ष्ड से जो जोता हो अलोप्र जब से दिछ और आमपार से गे जिनीज बहां जाई जाया कि यहां हा जास जाकिर के देदा थे को चलू करते हैं तो गरना है तो वलेगा लोगा आप में बोलों आप में इफिर में बोलूगा कुछ और होगा एंपार से सामने समय आप कंफूम कर लीजिए शे बोला है नहीं कोछ नहीं बोलूगा आप यूए कि अपार के बाद कृट्शक अपार आप कुछ तो हम एम आई है को अन्य आए है अटरा है अई हम है अम आरे आप कि अमेरा अच्छाब आप अलो, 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 चेक, हलो, हलो, चेक, चलिए, मुंदारा यूद क्लब के दोनों बल्लेबाज, तारम तोर बल्लेबाज, पीछ में, सलोधा श्ट्राइकर्ज, जिसने पिछला मैच, देसुरी के खिलाफ जीता था, बहुत ही एतियासिक पारी खेली थी, सलोधा श्ट देसुरी में, लेकिन सलोधा श्ट्राइकर्ज, सिर्फ और सिर्फ 19 बॉल में, वो लक्ष पूरा करने की, और एक शांधार जीत होई, हेलो, हेलो, डीजे, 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 प्लीज, अर्जेन बैसिस पे डीजे, हेलो, चेक, हेलो, हेलो, चेक, चलिए हमारे साथ अभी commentator box में जूढ रहे है رमेज जी रानावाथ हमारे udah mess James and Jewelry के sponsors अफरे रमे जी रानावाथ जूढ चुके हैं चलिए ने ही नहीं मायक देना चाहूगा रमेज जी रानावथ को ध़निवाद जी दिगर मुंडारा का नागरिक होने के नाते में मुंडारा के प्लेयर को और चाहूंगा कि यह मेच हमारे पक्स में हो हमारे बल्लेबाज गिरिस रानावत और बव्य मनलेशा सांदार ओपनिंग जोड़ी हमारी गाव की अबिटा सतार अबिटार बोना वेस राद राद को अबिटाऱी हमारे डिवार यह को को एललो प्रिजियों में अप्रूंदर दस्पाना है पेजियों में अलिक कारी स्वेजियों चार रन के लिए बाविय मंदेशा के बेट द्वारा बहुत सुन्दर सुरात अच्छी सुरात और अगली बॉल नर्यस द्वारा अगली बॉल ओवर की कौन सी बॉल है भाई चौती फॉर्थ बॉल ओवर की बविय मंदेशा फिल्डिंग का मुवाना करते हुए अगली बॉल नर्यस द्वारा सांधार स्टॉक दो रन के लिए डिक्लेर वेरी गुड बविय धिरे दिरे इसकर बढ़ता हुआ चार बॉल के अंदर इसकर कितना हुआ भाई सेवन रन अच्छी सुरुआत बहुए यह दिल मांगे मुझे एक चौका चाहिए भाई यह और में और यह लो आस्मान की और आस्मान की और उड़ती होई बॉल वेरी गूर रनिंग बिट्वीन दे विकेट तीन रन के लिए वेरी सुंदर बहुए सुंदर रनिंग बिट्वीन विकेट बहुए सुंदर अच्छी सुरुआत पाच बॉल दस रन अच्छा इस टॉक निकलता हुए भाईय के बैट से पाच बॉल दस रन बिना किसी नुक्सान के अच्छा इस फेस किया दो रन दो रन तो पक्के है वेरी गूड रनिंग बिट्वीन बहुत अच्छी है एक वर की समाप्ति पर बारा रन अच्छी सुरुआत चाहेंगे कि इसी तरह बरकरार रहे एक पच्छा का टोटल साइद अच्छा रहेगा चेर्स सामने वाली टीम के लिए तो चाहेंगे कि फुट्टी तो बने ही बने और जिस तरह से सुरुआत हुई है फुट्टी होना ही चाहिए मैं मेरे पास में बेटे संजे में तरह इनसे पुछूँगा कि आप क्या स्कॉर एक्सेप्ट करते हैं पच्छास के लगवग होना चाहिए कम से कम पच्छास तो चाहिए एक रन तो पच्छास तो बनी जाएंगे जिस तरह से सुरुआत मुंडार के प्लेयर द्वार की गई है साथ बल अग्यार रण 1.1 ओर तेरा रण स्वरी तेरा रण अच्छी बल ब्रदर गानवाई अच्छी दिलिवरी इतेस द्वारा अच्छी बॉलिंग कर रहे है चौंगा कुछ दिलि बॉले डाले वेरी गुड शॉट बॉल जा रही है चार दन दो रन दो रन दो रन डिक्लेर पन्रा रन इसकोर बढ़ता हुआ पन्रा रन बिना किसी नुक्सान के मुंडा रदवर अच्छी शुरॉत बविय मनलेसा गिरिस रानावत अच्छा प्लेस्मेंट क्या है दो रन के लिए बागते हुए बहुत सुंदर विक्रिटो के बीच में दोड़ते हुए दोनों बल्लेबाज सुंदर मुआना और सत्रा रन बिनी किसी नुक्सान के फिल्डिंग में कुछ चेंजेज करते हुए ये तेस द्वारा अगली बॉल रॉंद विकेट वेरी गुट सॉट लेकिन एकी रन के द्वारा संतोस करना पड़ेगा हाँ एकी रन बढ़िया फिल्डिंग इस तेस द्वारा अगली बॉल का सामना करतो हुए गिरी स्राणावत वेरी गुट अच्छा सॉट एक रन के लिए दोड़ पड़े बल्ले बाज और पूरा किया दो और की समाप्ति पर उन्नीस रन बिने किसी नुक्सान के मेरे साथी प्रविन मेता से पने जानना चाहूंगा कि आप दो और के अंदर और कितने रन बन सकते हैं क्योंकि यह हमारे क्रिकेट के गाओं के हैड है इन्होंने दो तिन मेच गाओं के और्गनाईज किया है तो मैं चाहूंगा इनसे पूछूंगा कि बही दो और के अंदर कितने रन बन सकते हैं के लिए गुट रनिंग अच्छा शॉट गिरिश राना बत दोवरा 21 2.1 बाल 2.1 ओर 21 अगली बाल सुंगर परियास चाहर रन के परियास नहीं लेकिन अच्छी फिल्दिंग एक रन से संतोस करना पड़ेगा बल्यवाज अच्छा खेल हुए है गिरिश रब हुए अगली बाल का इंदिजार करते हुए पहुए और यह उटा दिया है यह चार रन कम से कम होने चाहिए और यह एमपार कर रही सारा चार रन के लिए वाइल गूड शाट बाववया किप इट अप 2.2 ओवर के बाद स्कॉर बढ़ता हुआ 25 गन 26 और 24 ओर चाहिए बावया इसी तरह बाल को उटाओ और अगली बाल भी चार रन के लिए चाहिए पर ये चुके बलेवास पूरी तरह से चकाया बालर ने बाट बाल अगली बालर का इंदिजार करते हुए बहुए अच्छी बालिंग लेकिन 22 का एक रन दो रन मैं फिर एक बार बताता हूँ मुंडारा यूथ कलब को एक मैच बाई मिला है घनेडाव शूटर्स को एक मैच बाई मिला है उसका सिफ दो पॉइंट्स दिये जाएगे उस मैच को जो बाई हुआ है उसके कभी भी आपको अनरार नहीं दी जाती है यह एक आप दिमाग में लेके चलिए इस मैच के बाद इस मैच के बाद इस मैच के बाद टॉप अफ डी ग्रूप सेकेंड अफ डी ग्रूप थर्ड अफ डी ग्रूप विल बी डिसाइडेड फर्स्ट अन पॉइंट्स बेसिस seconds on NRR basis ठीक है यह खास धहन में रखिये Mundara को भी points मिले है Ghanela shooters को भी points मिले है जो match में buy मिला है NRR उसमें calculate नहीं होता है total number of runs you have made that will be divided by the total number of balls you have played make sure total number of runs you have made will be divided by total number of balls you have played ठीक है thank you 3 over की समापती पर 30 run गिरीस और रोगय अंतीम over please score कुछ bondry चाहिए हमें दिल मांगे मोड 3 over की समापती के बाद score हुआ है 30 3 over की समापती के बाद score हुआ है 30 और आपको जैसे ये match आप हमको please समझ लिजी एक बात ये match जैसे ही खतम होता है match app पे सब updation हर ball to ball हो रहा है जैसी ये match खतम होगा आपको NRAR सामने ही दिख जाएगा तो please आप लोग ही समझ जाना कि आप knockout series के अंदर हो या बाहर थेंक यू सो मच थेंक यू अंती मुगर की पहली गेन गिरिस रामवत दुवरा चकाया ball और ने अच्छी ball डॉट बाल हमें भाई पच्चास के लिए अभी बीस और चाहिए और इस तरह से लगता है नहीं पच्चास फिर भी उमीद कायम है सुन्दर स्टाक दो रण के लिए दोड़ पड़े है बुलेवास और दो रण कंप्रिट करते हुए अगली बाल एक रण के लिए दोड़ पड़े है बुलेवास और दुसरे रण के लिए भी दोड़ पड़े है थर्टी फोर चार गेंदे बाकी इस ओवर के अगली बाल का इंतिजार करते हुए बविवे मनले सा मुंडार के लिए एक अच्छी ख़वर अभी तक एक भी दुक्सान नहीं वेरी गुड सॉट उठा दिया है चार गेंदे के लिए साइद नहीं और ये चौका एक अच्छान सा कैज डॉप किया और वहीं पर उन्हें चार गेंदे तोफे में दिये अच्छा सॉट तोविए अभी तीन गंदे बाकी है और दो गंदे बाकी है इसी तरह थर्टी एट तीन दो गंदे दो शिक्स तो फिप्टी पुरे होता है बहुत अच्छी बैटिंग मुंदारा दोरा विकेट के लिए तरस्ते हुए सलोजा और एक उठा जिया एक बार फिर दो रन के लिए दो रन फोर्टी एक रन थर्टी नइ कितना भाई जराब कन्फर्म कीजिए एक या दो एक थर्टी नइन रन अन्तीम बाल मेच की आखरी कैन फोर या सिक्स भविय उठा दो और बल्ला बड़ी तेजी से गुमया लेकिन बेट और बॉल का संपर्क नहों सका बाईज का एक रन और दूसरा रन के लिए दोड़े लेकिन चालिस रन फोर जिरो चार ओर में चालिस रन फोर्टी वन फोर्टी वन टो विन अच्छी सुरुआत किये मुंडारा ने अब पुरा दामोरदार गैन बाजी पर और फिल्डिंग पर मुंडारा के लिए कहूंगा All the best Thank you मुंडारा यूथ क्लब ने पहले बल्ले बाजी करके 41 रंग का तार्गेट जड़ा है सलोदा श्ट्राइकर्स को देखना यह होगा कि सलोदा श्ट्राइकर्स ये मैच 41 रंग का लक्ष पूरा कर पाती है कि नहीं और मैं बता दू NRRB आपको इस मैच के बाद ही कैलकुलेट किया जाएगा NRRB मैं फिर से एक बार देशुरी टीम मुंडारा यूथ क्लब और गौने लोशूडर्स को बता देता हूँ ये मैच खतम होने के बाद ही NRR पता चलेगा Thank you मुंडारा के सांदर प्लेयरो 41 का टार्गेट कोई कम नहीं है अच्छी बालिंग और सुस्थ फिल्डिंग के द्वारा इन्हें तीस तकी सिमित कर सकते हैं वह आप पहला और सनी द्वार पहला उवर इन्डिया वारा मार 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 इस उने वारा वार अगर हां दिमाग से ख़िलना दोस्तो हो और खिल भावना से खिलना भई को ने वो बताएंगे सनी पेला और उनार के और से सनी करते हुए और ये पेली गैन सनी द्वारा राउंड दो विकेट अच्छे से उटा दिया है अच्छा थरो लेकिन अच्छे से कवर न कर पाये सनी और बाल बाल बचके बले बाज पेली गैन दो रन दूसरी बाल और की ये वाइड प्राविन भाई से तो मैं सवाल नहीं करूँगा रमेश भाई कैसा लग रहा है अब? बुरा ही लग रहा है दोस्त जब अपने गाउं के बच्चे हाव है तो अच्छा तो अफिसली नहीं लगेगा बुरा ही लग रहा है लेकिन मैं सामने वाली टीम का भी अच्छा कहूंगा कि उन्होंने अच्छी बेटिंग की सांदर बेटिंग की और कुछ वाइड बॉले भी हमारी तरब से डाली गई वो भी उनको एक एडवांटेज मिला तो अभी जी जी पहला ओवर है अच्छी शुरुवात है अब दूसरी ओवर लेकर आ रहा है MYC के लिए कपिल कोटारी कपिल भाई और आउट होते हुए अच्छी बॉलिंग कपिल वेल ड़न पहले ही गैन पर उन्हें विकेट ली गिरिस दुवारा कैच आउट दोले दोल ने कैच लिया दोल ने कैच लिया वेरी गोड एक आस्तान सा कैच और बले बाज पविलियन की और अच्छी लाइन और लेंड पर गेन बाज दी कर रहे हैं कपिल भाई ने की बले गाज आई हितेश इनको पहली की इन पर तो कोई मौक़ा मिला नहीं और ये देखिए है मौके का लिकेश आई है केज़ है, वेरी गोड केज़, वेरी गोड ए, वेरी गोड आउट है, अभी एमपायर का decision देखेंगे, एमपायर ने, एमपायर ने decision दिया, आउट, सुन्दर, सुन्दर केज, बहुआ सुन्दर एक हाथ से जस जस दुआरक कैच किया हुआ असानदार एक हाथ से करीब करीब 6 को उन्होंने कैच में कनवर्ट किया बहुत सुन्दर कैच धन्यवाद रोनक आउट होते हुए पविलेन के और और कपेल वेरी गुड़ कपेल कपिल कोटारी एक ओवर और एक रन दो विकेट वेरी गुड़ और मुंदारा ने कमबेक किया है अभी जीज दी आप क्या कहेंगे जस ने अभी जीज दी अभी क्या कहेंगे मुंदारा ने कमबेक किया है साहे दो विकेट लेकर जी हाँ मैच का रुख तोड़ा सा बदल दिया है और ये बहुत जरूरी है ये नहीं कैच चूटा तरी कुछ बात नहीं अगर है ट्रिक विकेट मिले कहने कि तीन विकेट मिले इस ओर में तो निश्चीत रूपर एमवाईसी के लिए बहुत बड़ी बात होगी चार गेंडों में एक भी रन नहीं दिया है और दो विकेट प्राफ्ट कर लिए कपिल भाई कोठारी इनकी गेंबाजी की हाँ तारिफ करना बिल्कुल बनता है आ लेट कट के लिए कोशिश एक रन तो आसानी से पूरा करेंग स्कोर बढ़ता हुआ इस सिंगल के साथ 18 पर सिर्फ पहला ही रन आया है इस ओवर का दूसरा ओवर प्रगती पर है आकरी गेंड लास्ट बॉल टुगो अठारा रन इतेश भाई किसे उमीदे जरूर थी लेकिन कहीं न कहीं एक बहुत ही बहतेरीन कैच जश ने लिया बॉंडरी कितिक समीप उस कैच को कम्प्रीट किया ओ अड़ा बॉल क्या बात है यह उड़ा तालिया कपिल भाई के लिए एक रन देकर दो विकेट अपने नाम पर किये मुझे लगता है एमवाई सी ने बेक किया है अभी जिद जी आप क्या सुचते है अपने सर बहुत बड़ा कमबा किया है एमवाई सी की टीम ने और कपिल भाई इन्होंने गेंदबाजी में सबको खुश कर दिया दो ओवर के बाद रन बने है अठारा और विकेट गिरे हैं दो बहुत सुदर वापसी मुंडारा दौरा कोशिक मेता एक समर्पित क्रिकेटर मुंडारा के तौना से आते हुए कोशिक मेता यह रमीज भाई यह बहुत अच्छी बात है कि इस प्रतिविता में हिस्सा लेने के लिए ना केवल सिर्फ मुंबई बट मुंबई के आज़ पास की जो सिटीज है वहां से आये क्या बात है वाह और यही एक तातपरिय है इस पूरे टोनामेंट को आयोजिन करने के लिए हमारे समाज के जितने भी लोग जोड़ना चाहते इस प्रतिविता से वो सभी लोगों को आमंतरित किया गया और इसका मुक्या उदेश्ट भी यही है अच्छा एक आये जन किया मिस्टर परमाद ने और यह बॉल को उटा दिया है कोई बात नहीं कोशिक अगली बॉल में विकेट यह बिल्कुल सही गाभी दस में उन्निस दस में उन्निस की जरूरत कोशिक लाइन और लेन का ध्यान रखे पटकी हुई गेन इस बार इतनी ताकत नहीं या इतना स्टोक जनरेट नहीं हो पाई सिर्फ एक रन गुड़ त्रो बैतर ही त्रो वेल ड़न नौ गेंदों में 18 रन जितने गेन उससे डबल रन प्रती गेन पर 2 रन बनाने बहुत ही ज़रूरी 9 गेंदों में 18 रन ओ अट्साइड एच एक रन केवल एक रन से यहां पूरा करेंगे एक रन एक रन से संतुष्ट गुले बाज कि यह पहला मुकाबला हम देख रहे कि जहां पर एक ते सही हम जिनकी गेंद बाजी बहुत अच्छी रही और इसके बाद इन्होंने सबसे पहले कपिल और फिर कौशिक इन्होंने बहुत अच्छी तुसे गेंद को बाउंस दिला है पटक रहे गेंद ऊचे कत के ले रहे आप सही कह रहे है अभीजित अपनी हाइट का पूरा उपयोग किया है और कुछ अच्छी गेंदे डाली है और यह डॉट बॉल वह सुथ अर वाइड वाइड गेंद पहला एक्स्टा रन इसकोर बढ़ता हुगा दिले जिले 26 रन ओपर 26 इस दे स्कोर यह गेंद बहुत अच्छी थी लेकिन मातर दो रन मिलेंगे और यह दो रन बहुत ही फाइदे मन रहेंगे ओवर कि समापती इसकोर 28 जिया 28 रन छे बॉल बारा तेरा रन गिरिस चे बॉल तेरा रन चाहिए कुछ इस तरह की फिल्डिंग की सजावट करो कि वेट्समेन एक एक रन के लिए तरसे यह हमारी उम्मीद है लेया एक दिया माच्ट की शुरूओ करे में ओएक थी लग्जी मच्श की शिरुऊ आ मैच्श की शुरूओवट करें ज्यादा समय नाले एक शीरा कि द्यूओढर जादा समय नाले माफ बॉल लई फ-" चृरावड में हो बैसमे लिए कुक थैरा कि thank you शुरुबाद करें फ्लीज समय उच्छी का है ठीक, 2 बच कर 40 मिनिट वेदिन 5 मिट्स ममें मैच कंप्रीट करके, नियू मैच स्टार्ट करनी है वेड़ीगूड जवर्तस कि बीड़ानडार की बीड़ानडार बिल्कुल तहीगा पहली वालपरी विकेट की बॉस सुन्दर बॉलिंग ये एमवाई सी पाच बॉल में तेरा रन देखते है आगे आगे क्या होता है भाई पाच बॉल तेरा रन टॉस नेक्स ड़न वेड़ीगूड चिराग जदावत बॉस सुन्दर बॉलिंग पहली बॉल पर विकेट और दूसरी बॉल करते हुए मिस्टर चिराग एक रन के लिए बहले बार दौरते हुए चार बॉल बारा रन इस दिर बहुत ही कड़ा मुकाबला चल रहा है ये बहुत प्रेशर में है चार बॉल बारा रन की जरूरत है सलूदा स्ट्राइकर स्ट्रूरत बॉल बॉल प्रेशर में है वाइड एक के दो येस वाइड प्लस वन चार गेंदे दसरन चार गेंदे दसरन जरूरत माइंड सेट करो चार बॉले और ये उटा दिया है ओ बॉल इन प्ले बॉल इन प्ले बागिये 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 वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड ये के तकदीर तकदीर उने आपको नहीं नो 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 पहले से ये पहले से है भाई आपके लिए अलग से नहीं है नो आर्गिमेंट बॉल अंदर आया तो आपको भागना है अगली बॉल और फिर उटा दिया है दो रण के लिए दो रण के लिए अच्छी गेंद बाजी दो गेंदे आट रण की जरूरत सलोधा स्ट्राइकर्स दो बॉल आट रण की जरूरत वेरी गुड बुन्दा रहा दो बॉल आट रण की जरूरत चले एक बॉल साथ रण की जरूरत वेरी गुड बुन्दा रहा वेरी गुड एक बॉल साथ रण की जरूरत जिस तरह की शुरुआत की थी एक ओवर सत्रा रण बिना किसी नुक्सान के तिम बॉल और उन्हान उटा दिया है और मुंदारा जित गई यही ज़िए जित गई है चार रण से पाच रण से जी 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 चे रण से मुकाबला जीत लिए जिस तरह से उन्हें सुराद की ती अभी जी लगता था सत्रा रण पहले और में बने थे तो लग रहा था कि वन सेड नहीं हो जाए यह गेम अभी जी जी जिस तरह से शुराद की ती लग रहा था कि यह वन सेड हो जाएगा गेम जी यही दना कभी भाई की उस ओवर ने मैच में पूरा रुक बदल दिया जाहां पर सिर्फ एक ही रन दिया पहले और में 17 रन दूसरे और के समापती में 18 रन उसके बाद तीसरा और और बहतर किया गया और चौते और में पूरा प्रेशर बैटिंग करने वाले टीम पर ब इस तरह के होते हैं वेरी गोड़ एम बाइसी गोड़ लख पर नेस्ट विकेट के लिए नेस्ट मेच के लिए अब ही आजिए सुनिए मेरी बात एकड़म ध्यान से सब लोग मेरी बात एकड़म ध्यान से सुनिए गए लाए लोको में रिक्वेश करो प्लीज एक बार सुन लिजे सब लोग गुरूप डी में मुंदारा को एक बाइ मिला था उसका दो पॉइंट और ये मैच जिता उसका दो पॉइंट तो डी गुरूप में सबसे टोप पे आईए मुंदारा ठीक है नमबर बन नमबर टू सलोदा एक मैच जिता है एक मैच हा रहा है एनरार कैलकुलेट किया 1.90 डैट इस अन सेकेंड पोजिशन सलोदा श्ट्राइकर्स SS YGM देशुरी एक मैच जिता है दो पॉइंट से उनका एनरार जा रहा है 1.57 जो थर पोजिशन पे है तो देशुरी क्वालिफाई किये घाने लाव शूटर को एक मैच बाई मिला है लेकिन रन रेट के सबसे वो पीछे है 1.21 तो फोर्थ पोजिशन पे है घाने राव अग किलब गुरूब डी में टॉप पोजिशन पे सलोदा स्ट्राइकर्स सलोदा स्ट्राइकर्स ने एक मैच जीता है एक मैच आरा है दो पॉइंट उनका एनरार है 1.90 तो डेट इस सेकेंड पोजिशन ओफ गुरूब डी देशुरी ने एक जीता है एक आरा है दो पॉइंट एवरेज है 1.57, तो कौलिफाइ कर दिये, और टीम नमबर 3, ओके, अपका मैच किसके किसके साथ है, अभी बताता हूँ, चलिए, मैं आपको बता रहा हूँ, अभी, चिंता मनी साधिरी का मैच होगा, देसुरी के साथ में, चलिए, तो टोस्क कर दिजिए, विक्रान भाई औ के वहाँ पे, कैप्टन, निलेश कांतेर जी और देसुरी के कैप्टन, प्लीज कर लिजे, सुने, एक बात और सुन लिजे, अभी तक हम राइट टाइम पे है, प्लीज, अभी अपने आदम सिर्फ कोने दो घंटे है, कोने दो घंटे में, तीन मैच कम्प्लीट करना है, आ देसुरी का, दूसरा मैच होगा, लुनावा और सलोदा श्ट्राइकर्स, तीसरा मैच होगा, सावलता श्ट्राइकर्स वर्सेज, मुंडारा यूथ क्लब, सावलता, सावलता श्ट्राइकर्स, अभी सुनो मेरी बात, एक मिनिट, एक मिनिट, अभी यह जो है ना, नोकाउ सब्सक्राइब बहुत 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 बदाई आप सबको बहुत बहुत कॉंग्रेचुलेशन जो टीम हाले है इस गेम देशुरी क्या प्लीज अभी साधिरी वर्सेज देशुरी चलिए शुरू करें बीना पर समय गवाए करें वर्सेज करें इस बहुत बहुत डाया है है घस्तुरी करें इस प्लीज प्लीज करें ल 실िहरा करें लूगर की मृभी सीथिस payment sounds बहुत भूख मैं करें प्ली दिधन बहुत बहुत का झेवक सवीत बहुत साजू क्यों वनके बहुत हेलो हेलो चलिए मैं सबसे पहले रमेज जी बहुत बहुत आपको बढ़ाई देता हूँ आपकी गाउ की टीम आई है आपको भी सहीद में उमीद नहीं थी कि अपना गाउ टॉप पोजिशन पर आएगा चलिए तो शुरूत किजिए निलेज भाई कॉल दे रहे कोमल निलेज भाई ने दूसरा ही कुछ अनौन्स कर दिया जी जी ओकी तैंक्यू सो मच इसके बाद हम मैं आप दे मैच ट्रोफी प्रेसेंट करेंगे मैं आप दे मैच जा रहा है कि ने बहुत अच्छी केन बाजी भाई मैं आप देards का लिया कपीरा के लिए कपील चोरफी सोचेंट सार बहुत बड़िया बहुत वड़िया पाद अच्छी बहुत अच्छी बहुत बढ़िया बढ़िया निने मैच सोपर-े辛苦 एकर डेकर 2 विकेट लिय ए जी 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 चलिए फोटो ग्राफ क्लिक के प्लीज ओडात आले कपील भाई के लिए मैच टर्निंग मोमेंट सिफ एक रन दिया और मैच को पूरिता से एम वाई-सी के पास कीच के लाया वेल डन, कपिल भाई, क्या कहेंगे रमेश भाई, प्रविन भाई, सब लोग आपकी बॉलिंग के लिए बहुत ही बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं तो आपने कमाल कर दिया, दमाल कर दिया, क्या कहेंगे इस पूरे टोर्नामेंट के बारे में और अपने इस MYC टीम के बारे में बाज विकेट पे बेजिए, और साथी साथ देसुरी को मैं बताऊगा कि प्लीज जल से जल अपनी फिल्लिंग सेट कीजिए, और ये प्रीकोटर सी ओर्डी ग्रूप का पहला नोकाउट मुकाबला, जो मेंट कितेगा, वो आगे जाएगा, जो मेंट हारेगा, वो भी आएगा, वो कल इदर याएगा, सर, टूर्णमेंट के हम दूसरे लेवल पर आचुके, क्या जोश, क्या माहूल, मैं बताना चाहूगा, प्लीज दीजे, थैंक्यू, क्या बाद है, सर, लुप C और D का प्री कॉटल लेवल अब चूरू होने चाहरा है, सबसे पहला मैच, देशुरी वर्सेज, चिंतामनी सादिरी, रुके, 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 आरे, श्री भाई, श्री भाई, ज़रा कैमरा इस तरफ लाईए, क्या पिछले दो दिन से, जिनको देखकर मुझे बहुत एनरजी फील हो रही है, वो विवान बाई है, प्लीज तोड़ा जूम, अच्छा हम इधर आए, इधर आए, प्लीज, देखिए, जिनकी एनरजी, विवान बाई के लिए प्लीज, जोरदार तालियार, क्या एनरजी प्लेयर्स को भी दिला र क्या होता ना, अगर हम दोनों माईक पर सिफ चिलाते रहें, तो मतलब नहीं है, बट यह एनरजी दो रहें, तो हम टेकनिकल बाते आपको जादा समझा रहें, तो यह अलग हमारी जोडी है, और हमारे यह कूमल कब की जोडी है, निशीत कल इस जोडी में और एक खुबसू अगरी जोडी है, तो बोलेगा, अपने को पॉइंट वाइन समझ में आता है, अपने को छिला के लोगों के अंदर खिलारी के अंदर जोज भरना आता है, खुद मोटीवेटेड है, दूसरों को मोटीवेट कर सकते हैं, बाकि वो कवर में मारा, लेग में मारा, इतना अपन चिंटा मनी सादिरी से हार्दिक निवेदं करता हूँ, जल से जल, अपने दो ओपनिंग तानम तोड़ बल्लेवाज मैच में बेजिए, और देसुरी से मैं रिक्रेश करूगा, जल से जल, पिक्पिल लेशा करूगा, क्यूंकि मैं रहूंगा देसुरी टीम के साथ, आप मैं आपको बता देता हूँ, डी गुरूप की जो देसुरी की टीम की धरकने उपर हुई थी, उनको पता नहीं हम एनारार से पीछे रहेगे, आगे रहेगे, और दूसरा घाने ना, ये कन्फ्यूजन लास्ट तक चला, बढ़ हमेशा जब एनारार पे हम गेम खेलते हैं, तब एन मैच तक हमको वेट करना पड़ता है, तो कैलकुलेट दा इंटायर, अभी तख हम ये समझ रहेते हैं, ग्रूप D में सलोदा टॉप पे, लेगे पता नहीं कब MYC मुंदारा यूथ क्लब ने टॉप मार दिया, तो अव्यस है, ये सारी चीज़े हमको कंसिलर करनी है मैं बहुत-बहुत मुंदारा, यूथ कलब को, टींग को, जिरिश फाई के कैप्टन को, बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ मैच जितने के लिए, all the best for your pre-quarter final, be ready, keep rocking and keep winning, चलिए, मैच का रूप लेते हैं, मैं request कर रहा हूँ, चिंता मनी साधिरी के, तानम तोर बल्यब मैच, हाँ सर, तो ओपनी गाइड करें चलेगा सर, अगर कोई इशूज नहीं हो तो, हाँ, मो काई को, अरे, मैं क्या बोल दो सर, अपका मैन आफ़ दे मैच एक बाकी, बात में करेंगे, चलेगा, कमान तो, जोज तो मेला, हाँ, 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 जोज जोज, हाँ, हाँ, हाँ थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, बोल, बोल है, यस, चलिए, अमपायर जी, रिक्वेश्ट है, तीन मैच हमको करने है, अभी तक हम टाइम पे है, पानी का में बंदोस कराता हूँ, ठीक है, विक्रान भाई, विशाल भाई, विक्रान भाई, विशाल भाई, अमपायर के लिए अक पानी का वो लड़के को बोलो बंदोस करके रखे, प्लीज, जल से अंदर एक बोटल भिजवा दीजिए, सर, देशुरी की टीम और चिंतामनी टीम, समय को ध्यान में रखना, अपने हाथ में, सर जी, अमपायर जी, डेर घंटे में, तीन मैच फूरे करने हैं, फास्ट आप, थोड़ा श्ट्रीक रहे न, और कैप्टन को हर एक एक दो दो बोल में बताते रहे न, ये ध्यान रहे, बिंदा, चलिए, इसके बाद, लोनावा टीम से मैं रिक्वेश्ट करूगा, लोनावा टीम, आपके प्लेयर को जल से जल बुला लीजिए, प्लीज, अइसका अपर पर इदर से थो लेश्ट, तो तुमको यूटिव चेक करना जा हुए, SindNDर अच्छे, तो हमेसे अदर रही लारे, फास्थ अब एक मिन दो ना यूट्यूब रखाए ना आप उन्चेक कर जाए ना डबल चेक तीजिए थादरी टीम और महिर भाई के साथ बावेश भाई विकी है कौन है स्ट्राइक पर महिर भाई के साथ बावेश आजे याजे प्लीज एक सप्लेश भीजो महावीर भाई गेन बाजे की शिरुवात करते हैं पहली गेन इंसाइड आउट के लिए कोशिश मेड़ आफ तेना दे महिर एंड बावेश भाई ओपनिंग जोड़ी पर दूसरा बाली था रही है से दूसरा इस तो बाले यही से दूसरा इस तो बाले मुकाबला शुरूर हो चुका है महिर भाई इस ओवर की तीसरी गेन का सामना करने जाएंगे महावीर भाई ने बहुत अच्छी गेन बाजी अभी तक कि तोड़ा सा डिफिकल चांस कैप्टन के लिए एक और रन लगातार तीन गेन्दों पर तीन रन बने है इस चोटी गेन था तोड़ी सी गुडलन की बर गेन और क्या कैश लिया है वह जो लो जाएंगे जो लाएंगे लातर गाने चाहिए तैंक यू रिशब भाई तोड़ा सा जल्दी करें रिशब भाई सो बहुत बढ़िया कैच लिया निखिलने वड़क कैच रिशब जो कि सबसे बहतरीन खिलाडियों में से एक गिने जाते है लीग मुकाबले में इतना अच्छा प्रदेशन नहीं कर पाये लेकिन ज़रूरी है ऐसे बड़े खिलाड़ी नॉकाउट स्टेजिस में बहुत अच्छा परफॉर्मस करते है चले इस बार रिशब ने हलकी हाथों से खेल कर व्यक्तिकत कादा खोलाए में स्पीलिग आप गेन पहुचे की देखना अंपार करने लेड़े चार अरों के लिए हलो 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 थैंक्यू डीजे अभी अभी हमारे सलोदा उड़र से मेरी बात हुई वो एक्चुली सिक्स था बट मेरी कमेटी की वज़े से मैं आप से तह दिल से हाथ जोड़के माफी मांगता हूँ उस डिसीजन के लिए वी अपलोजाइस पॉर डेट डिसीजन दूसरी बात ये अभी सादरी और देशूरी का मैच चल रहा है और ये पॉंडरी पॉंडरी लुनावा टीम और सलोदा टीम चलिए अमपायर समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए आपको देखना है कि अगले 15 से 17 मिनिट में एक इनिंग पूरी हो जाए प्लीज चलिए बहुत ही सुन्दर बहुत और सबसे पहले तो मैं सलोदा स्टाइकर्स को फिर एक बार माफी मांगना चाहूगा फिर एक बार अपनी तेहदील से गलती मानना चाहूगा जो हमारे साइड से हुई है हम उमीद करेंगे कि नेक्स टाइंग में ऐसा ना हो मैच में हम डेफिनेटली अगर आपकी क्वेरीज है तो डेफिनेटली यूटूब पर रिप्ले देख के हम और ये चार रन थोड़ी मिस्स फिल्लिंग देशुरी के फिल्टर की तरफ से और चोका चर दिया थैंक्यू चलिए कितनी बॉल कितने रन्स थोड़ा गाइड कर लीजे प्लीज सर चलिए साथ बॉल में चिंता वनी सादुरी का स्कोर हुआ है पंद्रा रन में ओवर टू अभीजीद जी को पूरा विश्वास है कि दो रन के लिए दो लेगे यहाँ पे नहीं लेकिन एक ही रन से दोलो बल्ले बाद संतूश्ट स्कोर बरता हुआ सोलारन हुए है स्कोर चिंतामणी सादुरी जैसे बड़ी टीम प्री कॉड़ फाइनल मैच में आ चुकी है टॉप पर रही इस गुरूप से गुरूप सी से सबसे टॉप पर रही चिंतामणी सादुरी इसके बाद जो दूसरे नंबर पर रही वो लनावा की टीम रही और तीसरे नमबर सावलदा स्पार्टन्स की टीम रही और ग्रूप D में MYC की टीम टॉप पर रही पहले नमबर पर सलोदा स्ट्राइकर दूसरे नमबर पर तीसरे नमबर पर देसुरी SSJYM सो यह बहुत ही कड़ा मुकाबला चल रहा है नॉकाउट स्टेज के एक लेवल अब मैच इस अब हम देख रहे हैं चार ओर के मैच रहेंगे इस बार हाफ ट्रैकर डिली और यह दिखिए पावर फूल हेंट स्ट्राइट चल अगली गेन और इस बार स्ट्रै ड्राइब और बैदरीन बैदरीन काच कि अगर चुका है 22 पर पहला विकेट गिरा दूसरा विकेट गिरा माफी दूसरा विकेट गिरता हुआ रिशब एक सिक्स लगए और रहसल लग रहता कि आज रुशब इस ओवर में बहुत बड़े हिट खेलेंगे लेकिन एक गलत स्ट्रोक और विकेट गवाना पड़ा रिशब को तो दूसरे विकेट का पतन 22 रन दो विकेट दूसरे वर की आकरी गेन मुकाबला शुर करें देशली जादे समय नहीं है प्लीज इस काइन रिक्वेस चलिए निलेश भाई अकरोस किलना चाहते थे रन नहीं है तो तो ओड़ असा उपर जरूर था चलिए डाट बॉल सुदोर की समय अपत की बाद रन हुए 22 और विकेट गिरे हैं दो बहुत अच्छी शुरुआत जिनतावानी साधरी तीम के लिए एक बहुत बड़ा मौका है हमेशा इस टीम का नाम बड़े प्रत्योग्यता में लिया जाता है कुमल कप जीतने की पूरी कोशिश करेंगे निलेश भाई का सपोर्ट इस पूरे टौर्नमेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है और अब अपने टीम के लिए जो न बैटिंग पावर प्ले गेन बाजी करेंगे डीजे से रिक्वेस्ट है की चौकरे निखिल लिसनी बॉलर बैटिंग पावर प्ले में गेन बाजी करने आएंगे निखिल सामना करेंगे मयूर अरम बहुत बड़ी आईट कैच का मौका टीपेश भाई के लिए इस बाहर कोशिशना कामियाब गेन जाती हूथी बाँडरी के बाहर चार रनों के लिए क्या डांस है जबर्दस अरम का डांस देखिए चली रुशेब काम डांस भी देख रहे और एक जबर्दस प्रहार मयूर के बल्ले से उता हुआ भी देख रहे शॉट वाड़ शॉट आउन अर्ट आउन देख रहे देख रहे के अगणि घंव के लिए और अधिन अबनाफ चल रहे चे रण कर देख बालिंग कर रहे हुंड़ी बालिंग कर रहे है 38 रन 38 रन क्या बात है ताकत वर इंसान ताकत का प्रदर्शन नहीं करेगा तो क्या महीर भाई ने दिखा दी असली ताकत इस बार आज ये लगता हुआ और ए सूपर सिक्सर ओहो क्या बात है क्या बात है तीन लगातार सिक्स है ट्रिक सिक्स और एक चौका इस बार इस बार में लेगा और एक चौका 48 पावर प्ले में असली पावर दिखाई है मयूर ने इस बार में स्टाइन किया है जरूर स्टोक को लेकिन दिपेश पावर जानते थे कि ये कैच नहीं है तो केवल एक रन से संदुष्ट होंगे मयूर क्या बाते जोरदार तालिया मयूर के लिए तीन बड़े सिक्सिस दो चौके और आकरी गेन पर सिंगल रन रन की सिथी फॉर्टी नाइन डो विकेट के नुखसान पर रन बने हैं 27 जोर बार तालिया मयूर के लिए वैल डान मयूर बल्ले बाजी करें 34 पर कि देशुरी टीम तोड़ा जल्दी करें जिस तरह से जल्दी जल्दी गाने प्ले करें डीजे उदे ना नासिक डोल के साथ पूछो जरा पूछो अरे दुनिया से पूछो क्या चल रहा बाजू के देश में हंगावा हो गया है 20 मिनिट में सबकी हवा टाइट कर दी है और यहां मयूर ने तो इस ओर में बहुत ही जबर्दस कारदामा कर दिया है पावर प्ले में कैसे बल्ले बाजी करनी है इसका ताजा उदारन मयूर ने दर्शाया है दिल खोल कर बल्ले बाजी करो ओओ अब भी चालू है कर दो कि क्या बात है हवा के साथ साथ गेंदे भी जा रही है चौके के पार पाज बाज बाज वाह यह लग रहा है च्छे कामेंटरी बाक्स के उपर से गेंग गई बहुत ही मजा आ रहा है अभी जी तरम तोर बल्यों बाजी मजूर भाई की शाहन दार पारी ला जवाब पारी कोई शक नहीं कोई दो राई नहीं मजूर भाई फिर एक बाज सामना करें मानने की कोशिश लेकिन बल्ले से संपर्क नहीं हुआ पुरान भाई 44 पर बैटिंग कर रहे है बारा बाल में 44 स्रन बनाये मजूर भाई ने ला जवाब पारी ला जवाब पारी है फिर एक होगें सर पचासर वेल डन इसको बोलते है बल्ले भाजी इसको बोलते है अट्रू मैन मैयूर भाई ला जवाब पारी आपकी तारीफ लाइक बहुत उम्दा आपकी बल्ले भाजी बहुत उम्दा माहौल बना दिया आपने तेरा गिंदो में पच्चा लेकिन इसमान नहीं फिलर तेनाथ दो रन की पुरी कोशिश करेंगे और दो रन लेने में सफल है जवर्दास 52 पर बैटिंग करेंगे अब 14 गिंदों में 52 पर बैटिंग करें मैयूर भाई और टीम का टोटल है 68 आज लास्ट के दो बाल बचे हैं लास्ट के दो बाल देखना ही होगा महीर भाई का रूप चलिए पांचवी मर्दबा दोर रहे सामना करना महीर भाई फिर एक बार आस्वानी दोला और देखना होगा शीक्स शांदार पारी में दर्शक जितने भी देख रहे जितने भी एक बार जोर्दा तालिया महीर भाई के लिए इसको बोलते है अस्ली में इसको बोलते है अस्ली बन्लेवाजी आखरी मर्तबा दोर लगा रहे सामना करें महीर भाई एक श्ट्रेट ड्राइब किया और फिल्डर तेनाथ और यहाँ पर निरेश भाई का विकेट का पतर हो लिएगा चलिए स्कोर्ट लोटल 75 तो विन I have not seen such a huge target in last year सर कोमल कप का यह हिस्ट्री है इतने कम गेंदो में रन बनाए है प्लीज जोर गार तालिया मयूर भाई के लिए मैं मयूर भाई से एक बार परसनली मिलना चाहूँगा seriously man मयूर भाई मयूर भाई मैं seriously true inspired हुआ आपकी यह बल्ले बाजी देखके seriously मुझे bottom जब मैं खेल दा जब 10 मिल का break लिया था मैं दो बॉल खेला मैं कॉमेंट एटी आदे घंटे तक नहीं किया पॉवरफूलने सबके शौट में कैसे सर टीम वाक है बस मला जैसे बॉल के मैरिट पर आके मारना है बस और कुछ नहीं करना है उसके इंदर बॉल जोन में दिया हिट किया इस वादर फॉट वाई भाई पॉरे सीजन में सबसे बहुत परी पारी है बात को All uh बहुत हो बात बहुत बहुत किया बहुत है या बात है सर यह यह प्लेयर आट सब्सेल फिस्पोर जोन ग inside विख घे सवेól परस्ट विशल भाई परस्ट हलो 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 चलिए बहुत ही उंदा पारी काका हमारे बीच तगदगर के बहुत ही बहुत ही सिनियर प्लेरे माई भाई अभी जो पारी खेलिए उसके लिए आप क्या काईगे एक नंबर सूपर बीनिंग सूपर बीनिंग रियली इट इस रियली सूपर बीनिंग माई ब्लोईग पहला ऐसा टूर्णामेंट जिसमें पचास रन किसी व्यक्तिगत रूप में माई भाई के हुआ है विवन सर नेक्स्ट मैच के टॉस के लिए मामंत्रित करेंगे लुनावा वर्सेज सालोडा स्ट्राइकल्स दोनों टीम के कप्तान से टॉस के लिए पदारिए मैं रिक्वेस्ट करूगा कि आप प्रेजेंटेशन वाक्स पे अभी जी जी टेक ओवर करिए थैंक्यू जे लुनावा श्री लुनावा यूद ग्रूप और सलोड़ा स्ट्राइकर के बीच अगला प्री काड़ फैनल मैच हम शुरू करने जा रहें तोने टीम के कैप्तन से रिक्वेस्ट से टॉस के लिए पदारिए पर यूदारिए पर फैनल मैच की शुरूबाद करें साधरी और देसुरु टीम प्लीज मैच की शुरूबाद करें 3.16, 3.16 is your official time, 76 to win sir, Rishabh bhai, 76 to win, Manish bhai, Lunawa gao ke Manish bhai, क्या बाफ है, क्या बाफ है, लुनावा gao ke captain, Manish bhai, मैं आपसे तहर दिल से request कर रहा हू, जल से जल, presentation area के वहाँ है, for the toss, for the next match, Toss के लिए बदा रहें, Manish bhai, श्री लुनावा यूद्ग्रूप, बनाम, सलोदा स्ट्राइकर, के बीच, अगला pre-court of final match, शुरू होने जा रहे, उसके पहले हम, Toss का boss, हमारी Toss के boss के proud partner, Nishi Medcare, इस बीच ये, बहुत ही अच्छा स्टोक के लागया है, प्रकाश भाई, इनक दो फर, अभी जीत जी, Toss के लिए, लुनावा गाउ के कैप्टन मनीश भाई, और सलोदा स्ट्राइकर के कैप्टन रॉनक भाई, दोनों हमारे सामने मौजुद, चलिए, कॉल कुन देगा, टॉस कि दर भी लगेगा, जो फाइनल डिसीजन हैगा, वो फाइनल डिसीजन, कोमल का कॉल दिया है और निशी मैरिक्या टॉस जीत चुके है लुनावा की टीम और लुनावा की टीम ने तहे किया है सबसे पहले गेन बाजी करेगे और अमन्त रन दिया है सलोधा श्ट्राइकर्स को बल्ले बाजी करने के लिए सेर वेट करें एक फोटोग्राफ फोटोग्राफ तो बनता है प्रीकॉर्ट फाइनलिस्ट के विक्रान सर विशाल भाई विवान भाई प्लीज एक फोटोग्राफ तो बनता है ताइमके सो मच श्री हमारे ऑफिशल कैमेरा परसन जो कॉमल कप 2019 के सारी जो याद है अपने DSLR म केवल एक ही रन से संदुष्ट होना होगा पावर प्ले एक ऐसा तगड़ा ओवर चाहिए जिसमें की ज्यादा रन आए यह बहुत जरूरी होगा टीम SSGYM देशूरी के लिए के दो गाओं के बीच मुकाबला है दो खिलाडियों के बीच मुकाबला है और यह दोनों ही टीमें बहुत ही तगड़ी टीमें है हमारे सभी राजस्तान जैन कम्यूनिटी के सभी प्लेयर सभी होनार सभी काबिल खिलाडियों के बीच यह मुकाबले चल रहे हैं सोला गाउं के 20 टीमें पार्टिसिपेट कर रही है कोमल कप सीजन 3 में और अब इस दो गुरूप की टीमें प्री काट फाइनल मैच में भेड रही है इस बीचे तकडा एट देखना है मयूर भाई कैच बहुत ही सुन्दर कैच बैदर इन कैच वेल ड़न 50 रन भी किये और कैच भी लिया प्रकाश ट्राइक पर है नहीं वहले पास आएंगे महावीर अगली इंड राहूल की वाड़ा हीट लेकिन रिश्रफ तैना थे और रिश्रफ कैच नहीं छोड़ते और एक विकेर का पतन बैक टूबाट दो विकेट मनीज भाई टॉस के लिए मनीज भाई टॉस के लिए ये अगरा चारा पाकरा पाकरा नकरा चारा अगला मैच खेला जाएगा लूनावा वर्सेज सलोधा स्ट्राइकर्स दूसरा नकराउट मैच सी ओडी ग्रूप का फिर एक बार आसमानी टोला और ये एक बहुत बेत्रिक मुझे लगता है जब चिंतामनी सादरी टीम ब्रेक के लिए गई थी तो निलेश भाई ने कुछ जादू टोना किया है बॉलर पे और बैट्समेंट पे सिरियसली एन अनबिलिवेबल अनकम्पारेबल इनिंग फ्रॉम चिंतामनी सादरी और वैसे दो चिंतामनी सादरी का ये होम ग्राउन है, No doubt उनका performance अच्छा ही होगा बर स्टिल कभी-कभी होम ग्राउन भी काम नहीं आता है चिंतामनी सादरी के टीम ने बहुत अच्छा performance दिया है batting के level पे भी bowling के level पे भी और filling की तो दाथ देनी पड़ेगी केंच की दाथ देनी पड़ेगी निलेश भाई आप headrick लिए आपनी राइट निलेश भाई का headrick हुआ राइट राहूल भाई का बहुत ही बहुत congratulations राहूल भाई आपको super bowling from you चलिए निलेज भाई एक सीरिस बॉल मिस कर दी बॉल जापोची विकेट कीपर के हाथ में चलिए अगला मैच होगा नुनावा वर्सेज सलोधा श्टाइकर्स उसके बाद हमारे डी गुरूप के फर्स्ट टॉपर मुंडारा यूथ क्लूप सावलता ब्रदर्स स्पार्टन्स स्पार्टन्स सर एनरजी डाउन होगी यस सर की तैंक यू विवान भाई चलिए निलेज भाई आए हैं पहली गेन पर कोई रन नहीं दूसरी गेन पर एक रन कोमल कप सीजन तीन की पहली है ट्रिक राहूल भाई को चलिए आगया राउल भाई इस दो फॉर्स ट्रीक क्या बात है बहुत ही अच्छी गेन बाजी वह प्राउड ओफ चिंदमने साधेरी टीम जिस प्रकार से आज यूनेट सभी प्लेयर बहुत अच्छी परफॉर्मंस करें पहले मैच में जो उन्हें कडी बाज कोई रन नहीं डाउट बाल चलिए एक लेवल अब हम पहुँच चुके है कोमल कप सीजन त्री में ये सारे प्री कौटर फाइनल मैच यनि की नॉकाउट मैच की शिरुवात हो चुकी है बहुती बड़ा भव्य लक्ष रखा गया है 76 का टीम देसुरी के लिए ये अ चलिए इस बार फ्लिक अफ दरेस कलाईयों का बहुत ये अच्छा इस्तमाल करते हुए एक रन प्राप्त किया रनों के सिती बढ़ती हुई इसी एक रन के साथ 12 रन 12 बारा बाल में 64 रनों की जरूरत पॉसिबल है 12 गेंदों में 64 रन की जरूरत 12 बाल में 12 रन बने है अभी का अवर पावर प्ले अवर होगा और मेरे पसिंदिदा गेंबाजों में से एक सायम गेंबाजी के लिए आए है वन अव दो बोस्ट एकोनोमिकल और मोस्ट डिसिप्लिन बालर और कोमल कप सीजन थी सेयम गेंबाजी के शुरूरत करेंगे साधरी टीम रिकोस्टे प्लीज जल्दी से मैच शुरू करें इसके बाद का मुकाबला दोनी टीम में तयार है येगा गट बालेंग मिलेश बाई के सरके उपर से गेंड जाते हुई रिशब देखिए पाच्चे स्टेप में पहुँच जाते हैं उचे कटके बड़े किलाडी और बहुत ही बड़ी आत्रों रिशब का सिर्फ एकरन प्राप्त होगा लकी नमबर थरटीन पर बढ़ता हुआ स्कोर टीम देशुरी का इस बार सिर्फ दिशादी गेंड को हरे गेंड जिस प्रकार से आई साइट के यहां पर डालते हैं एक जो उच्छाल उनको प्राप्त होता है वो काबीले तारीफ वेल ड़न स्वयम बई बहुत अच्छी गेंड इस बीच एक रन एक रन डिकलार जोन में हैं चौदा रन पर बढ़ता हुआ स्कोर बड़े सिक्सिस की जरूरत है टीम को जीतना है तो क्योंकि यह पावर प्ले चल रहा है जहां सिर्फ तीम किलाडी तैना थे तीज़ गश दाइरे के बाहर इस बीच कैच का मौका और कैच छूटा अच्छा चांस लेकिन डिफिकल्ट चौट रहा है जाता है और वही हुआ इतने अच्छे किलाडी होने बावजूद यह कैच कलेक नहीं कर पाए बट एफट्स के लिए दाद देनी होगी सत्रा रण अगली गेंद बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है इत क्लासिकल ड्राइव और यह लगता हुआ चोका बहुत ही बहतरी है सुन्दर खूपसूरती नजाकत बेटर स्टोक खिलाई है रिंकेश भाई ने अगली गेंद रिंकेश भाई के लिए इस बार बहुत तेज गेंद की थी कुई रन नहीं डॉट बॉल अच्छा कमबाक या से यम भाई ने इसके साथ फ्लेर वार अव्दा माच्छ के लिए एक अलग तौफ़ा चिले चे गिंदों में 55 रनों की जरूरत चे गिंदे 55 रनों की जरूरत भावेश भाई आकरी निर्णाएक ओवर करेंगे प्री कोड़ फाइन मुकाबला है जो जीतेगा वो सीधे सीधे कोड़ फाइन माच्छ भावेश भाई प्ली स्टार्ट प्ली स्टार्ट भावेश भाई राइक रिक्वेस्ट है सर् वाद शाट दाट ए बेग्वान शिक्सर गरई रूस था कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि लिए एक बहुती बड़ा लंबा हिट छेर उनके लगाया इसबार सीदे एसीस आओ अप्लम बाइं फ्रेड फ्रेट प्रेड विक इस आओ अओ जैवर विए नव्ल्ली बाज़ समिटेश इस्च ये सरे इस वाह यह गाना मेरा पसंदीता गाना गुट बॉल यह डारेक्ट नहीं चैलिए एक और रन अब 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 बटीस पर है स्कोर जी बहुत अची गेंद अपने हाथ में अभी सिफ थोड़ा ही समय बचा है लुनावा की टीम से रिक्वेश्ट करूगा कि आप तयार रहे सलोधा श्ट्राइकल्स की टीम से बोलूगा आप तयार रहे जल से जल मैच शुरू करना है और हमें ये मैच खतम करना है अब दो मैच आच के बचे है नॉकाउट सिरीज अभी होगा लुनावा वर्सेश्ट सलोधा श्ट्राइकल्स जी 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 रिक्वेश्ट होगा दुस्ता होगा नामी बूल जा क्या बूल जी देखना होगा लुनावा टीम और सलोधा टीम से ये दिल से रिक्वेश्ट के भी जाधा समय ना ले क्यूंकि आपको उसके बाद खेलने के लिए तोड़ी डिफिकल्टी होगी क्यूंकि सारे जो ओपन स्पेसीज पब्लिक के लिए पब्लिक आ जाएगी दिफिकल्ट होगा खेलने के लिए लुनावा टीम बी रेडी सलोधा स्ट्राइकर्स चलिए आजाएए चलिए मुकाबला शुरू करेंगी चलिए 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 लुकावर नेक्स टाइम और चिंता मनी आगे एक लेवल बढ़ते हुए बहुत बहुत बदाई चलिए प्लीज लुनावा टीम जल से जल मनीश भाई आपकी है पहले गेंदबाजी सलोधा जल से जल अपने दो ओपनिंग तारम को दुबले बाज जल्दी से विकेट पे बेज़ दीजिए थैंक्यो डीजे श्री या स्कोरर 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 मयूर भाई मयूर भाई प्लीज आईए मयूर भाई मयूर भाई प्लीज आईए और देशुरी टीम देशुरी टीम का एक जो पहले मैन अफ दमाच जो पेंडिंग ता पहले हम उसे देने जा रहे है विवन भाई क् फ्लेर, डिजाइनर, फ्लेयर की तरह से हम ये Man of the Match की ट्रोफी, डिजाइनर हाउस बैर, फ्लेयर की तरह से Man of the Match ट्रोफी हम प्रेसेंक कने जा रहे हैं, आइए विशाल भाई ने, प्लीज आईए, आपके शिवाद उसे, संदीप भाई संदीप इस मैच का चिंता मनिक का मैन ऑफ दो मैच दिया जाएगा चलिए मैन अच्छी परफॉरमंस रही इसके पहले मुकाबले में लेकिन प्री कोड़ फरनल मैच में इतना च्छा योगदान नहीं कर पाए संदीप भाई बहुत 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 शुक्रिया इस मैच के मैन ऑफ दो मैच यह मुमेंट मैं कभी नहीं बूल पाऊंगा प्रवेजा गेंदो में पचास रन मारेकम घसीटे जादा जिसमें छे सिक्से और चार फोर क्या बादे जोरदार तालिया मैयूर भाई अनबिटेबल बहुत ही उंदा खेले आप महीर भाई बहुत ही उंदा खेले आप चले जोरदार तालिया और मैन अब दो मैच ट्रोफी के साथ साथ हम फ्लेर डिजाइनर हाउस वायर की दरसे ये एक उपसुरूत सी बॉटल आपको प्रेजेंट करेंगे प्लीज जोरदार तालिया फिर जोरदार तालिया मान अब दो मैच दो मैन अब दो मोमेंट चिंदा मने इसाधरी टीम सर बात तो हम करेंगे सर आपको ऐसे नहीं चोड़ेंगे सर क्या बात है सर आपने आईए सर आपने हिस्ट्री क्रिएट किये सर आपका फिवरेट सब्जेक्ट है कभी स्कूल में अब ही तक तो नहीं था अब लग रहा है कि बनाना पड़ेगा पहले माइंड ब्लॉइंग सर पावर प्ले में किस तरे से बाटिंग करने यूर टेक्निक यूर स्ट्रेंड अपकी स्टाइल मुझे बहुत पसंदे सर आपकी प्रतियोगीता के बारे में और आपकी टीम पर हम लोग हर साल आए यह चीज खिलने के लिए हम यही जाते हैं मैं कोच सुरत से ही आ रहा हूं यहां पर खिलने के लिए इसलिए मुझे को भी पसंद आया है काफी अच्छा है सब अरेंजमेंट किया हुआ है अमपायर प्लीज जल से जा एक लास्ट सवाल सर हमें सूत्रों के हवाले से यह खबर मिली है कि आपने लेंच में जो छे गुलाब जामुन काये थे उसी का नतिजए का यह बस सही है आँ बोल सकते हो चीज के लिए नहीं मजा कर रहा था लेकिन सर वेरी वेल बैटिंग सर यादगार बैटिंग हमने देखिए जितने भी कमिनिटी कामेंड हर सल खेला जाएगा आपका नाम सबसे पहले आएगा यह मैं आपका आशुशन आज दिलाता हूँ थैंक्यू सो मज महीर भाई रेली अग्रेट परफोर्मांस एंड अन बिटेबल परफोर्मांस भाई यू जुगर भाई आशुवासन देरे अगले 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 टीम से जल से जल मैच शुरू कीजिए बिना कोई टाइम गबाए पहली मरतबा शोट एक स्ट्रे ड्राइव शोट फिल्लर के हाथ में दोनों बल्ले बाज एक रंद पुरे करने में शक्षम ओवर टू अभी जित भाई अभी सर लगाता है दो दिन से हमको सुनकर तो बोर हो रहे है सब लोग तो थोड़सा गाना वाना भी रहेगा बीच बीच में तो मजा आ जाएगा क्योंकि यूट्यूब पर यह गाना नहीं सुनेगा लेकिन जो लाइव आडियन्स है उनको थोड़सा एंटेटेन्मेंट के डीजे उदय है बहुत ही धमा के दार म्यूजिक प्ले करते हैं इस बहुत अच्छी गेंद प्लीज एक अतिरिक्त खिलाडी लुनावा टीम का प्लीज एक अतिरिक्त खिलाडी बढ़ारे फ्लैर डिजाइनर हाउसवेर हमारे प्राउड मैन अफ दमाच पार्टनर है सो इनको बहुत बहुत शुक्रिया क्लीन बोर्ट क्या बात है क्या बात है विवान भाई क्या ठुमके लगा रहे सर जवर्णस क्या बात है एंटर्टेन्मेंट ही एंटर्टेन्मेंट है कोमल कप में एक तरफ से महूर भाई हमको एंटर्टेन्ट करें राहूल भाई जोनने हैट्रिक ली और अब विवान भाई का ये ठुमके दार परफॉर्फॉर्मन्स चली मुहीत अब बल्ले बाजी पर आए हैं सलोड़ा स्ट्राइकर्स के लिए तोड़सी लोपल तोजी लूरी कैच चूटा मनिज भाई के आतों से रेरली ऐसे कैच चूटते है बढ़ी गाइन थीरिक मारेगा ते फिरे मारे गाणि कि येस सा कैच जी सिन मैच इडिफिकली जरूर्थ था लुकिन जबर्दस एफ़ट ओटर्ष वॉर्ट कैक जबर्दस एफ़ट रोटए क्या बात है देखी हम रीप्ले में देखें जरूर बहुत अच्छी तरसे इस स्टोक को खेला गया क्या बात है इंसाइड आउट उसी पर खेलाडी तैना जरूर था लेकिन क्या बहतरी इन स्टोक 6 रन हुए यानिकी 8 पर पहुशता हुआ स्कोर इस बार फिर से आट्राक्टिव स्टोक लेकिन एकी रन मिलेंगे इस दर्मियान यानिकी पहले ओर की समाप्ति के बाद रन हुए है 9 एक विकेट के नुकसान के बाद तो ये पहले ओर का खेल खतम 9 रन एक विकेट आज के दिन का जो आकरी प्री कौटर फाइनल मैच खेला जाएगा वो होगा MYC MYC बनाम सावलता डोनोई टीमों के कैप्टन से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज आप तयार रहिएगा दिन का आकरी प्री कौटर फाइनल मैच यह मैच के बाद हम तुरंट शुरू करेंगे टॉस किया जाएगा बिफोर बिफोर थे सेकेंड इनिंग्स बॉलर जीम सर अक्षित हरशित चलिए शुरूआत की हरशित ने वाइड गेन के साथ यानिकी वाइड बॉल के साथ एक एक्स्टा रन यानिकी टैन पर पॉस्टा वा स्कोर चलिए एक वाइड के बाद एक अच्छी गेन एक रन ग्यारा पर बढ़ता हुआ स्कोर एक विकेट एक पॉइंट एक तो चार एक्के आपको दिख रहे हैं वाट अच्छाट क्राकिंग दाट इस अ बिगी छे रन छे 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 अच्छाट अच्छाट करें चलिए शुरू करें फिल्डर शुरू करें हेलो च्छाट क्या बात है यह कॉट है कॉट है बहुत ही अच्छाट का पतन मोहित इस आओट तेंके सो मच उदें इस नरेश नहीं बले बाज इस बीग पड़की के इन बहुत बढ़ी आगें बाजी अर्शित की स्कोर में कोई बदलाव नहीं सत्रा पर है स्कोर दो विकेट के नुक्सान पर और इस बार और बहुत आगे आचुके थे फील्डर अगली इन बड़ा हीट करना चाहते थे लेकिन एकी रन मिलेगा अनुच भाई को इसके साथ दूसरे ओवर का खेल कतम दूवर के बाद 20 रन दो विकेट के नुक्सान पर लुनवर टीम जल्दी इत्ति है तर्ड बॉलर लाईए सर तर्ड आफ़ लाईए सर तर्ड बॉलर मनीश भाई प्लीज थोड़ा सा जल्दी करे मनिश भाई, रिक्वेस्ट है, थोड़ा सा जल्दी करे तर्ड बॉलर लिकर आए, प्लीज स्टार्ट करें, मैच स्टार्ट करें, लुनावा, मैच स्टार्ट करें, प्लीज बैट्समें, आज़ेए, बैटिंग के लिए आज़ेए बैटिंग पावर प्ले, बैटिंग करें, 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 बैटि बहुत अच्छी गेंद, अरशित के पास गेंद गई, चिले केवल एक रहने हैंगी 21 पर बढ़ता हुआ स्कोर, मितिल एक बहुत अच्छे तेज गती के गेंद बाज है, स्पीड उनकी सबसे बड़ी बात, लेफ्ट अंडेट बोलर और इस बार विकेट का चांस होगा, और मितिल अपने गेंद बाजी पर कैच नहीं चुड़ेंगे, विकेट का पतन होता हुआ, आउट होंगे नरेश, थैंक यू, हितेश भाई, बड़ी आइट, बड़ी आइट, बहुत ही बड़ी आइट, दोड़ने की जरुती फिल्डर को मिलेंगे, चार, क्या बाते, बहुत ही बैतरी न चौका, जो कवर ट्राइब हमने देखा, मनोज, जिनका बल्ला बहुत ही अच्छी तर से बोल रहा है, इस प्री कॉटर फरनल माच में, 17 रन पर बल्ले बाजी कर रहे हैं, इस बीच लोगर वांटी और चकमा दिया, आउट होंगे मनोज, स्टंप आउट, वैल ड़न मिथिल, चलिए, रॉनक भाई आएंगे, बैटिंग के लिए, रिक्वेस्ट करने को रॉनक भाई से प्लीज, तोड़ से दोड़ कर जाईएगा, रॉनक सर, थैंक्यू, थैंक्यू, चलिए, सिल्वर जुबली हो चुके है, सलोडा स्ट्राइकर्स की, दो गेंदे बाकी, बहुत बड़ी हैट, और एक विकेट का बतन लगातार, दो गेंदों पर दो विकेट, तैंक्यू, चलिए, हाट्रिक पर होंगे, मिथिल, पहली हाट्रिक हमने देखिए, इसके पहले मुकाबले में, और मिथिल के नाम पर ये दूसरी हाट्रिक, वैल्डर मिथिल, जोरदार तालिया मिथिल के लिए, उदे, घग उदे, हाट्टे, वे, जदे, हाट्रिक पकोणरत। 25, 25, 25 तैंक्यूँ तीन ओर के बाद रन हुए है 25, विकेट गिरे है 6, कॉंग्राजुलेशन्स, मिथिल और टीम लुनावा हाट्रिक है, ये सीजन तीन की दूसरी हाट्रिक पहली हाट्रिक राहुल भाई, चिंता मने साधरी टीम और इसके बाद दुलावा टीम की तरफ से मिथिल ने हाट्रिक लिए, वेल डन चलिए इस आखरी ओर में पहली गेन पर एक रहन आता हुआ, स्कोर बढ़ेगा 26 पर 26 इस दे स्कोर, सलोधा स्ट्राइकर्स कम से कम 40 तरफ से अगर बनते हैं, तो इट विल बी ऐ फाइटिंग टोटल, 14 सलोधा स्ट्राइकर्स अगेंस टीम लुनावा बहुत बढ़िया हेट है लेकिन फिल्डर, मजुदे कैस ले लेंगे, बढ़िया कैचिंग, वेरी गुट कैचिंग, अश्विन बाई को और एक विकेट कुण स्ट्राइकला उता थे ह। रीच सुन्तों तर्मुब् preciso को, निम ऐ तर्मुब chesh. आ रों मा कसमॠ निमेश . अटेशी मत नायों जुक जुदाब, सब्सेद निमेश हो निमेश जया. व little स вже भाला रुड़ा रुन हो बाँ कर में हैं स्कोर बना हुआ है 28 पर आकरी की दो गेंडे बची है अश्विन के इसे निंगी दो गेंड बाकी ओ लेट सी अमबार डिसिजन इस आउट लेट सुविकेट नंबर एट टॉस के लिए दोने टीम है N.Y.C.N. सावलता आंबर एट नंगर जो लेट मुदकन के लोगा सावलता है इससर laying करति है की तो कर दो मेंड बाकी दोने शो इस दोरा कि रष्गना जो दोने वागज के लो क्वेट वीवाना है कि वाड अविकेट वाड विकेट अविकेट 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 करेंगे अच्छेट करने का इसालो शनाइकर जल्दी से आप फिलिंग लगाएं लुनावा टीम से रिक्वेश्च करूगा जल से जल बिना समय गवाएं दो अपने ताडम तोर बल्ले बाच को विकेट पे बेजिए, टोटल स्कोर हुआ है 28 29 रनों का लक्ष दिया है सलोदाने मुनावा को मनीश भाई मैं आपसे रिक्वेश्ट करूगा, जल से जल जैसे आप वहाँ पोचे, वहाँ से दो प्लियर्स निकालिए तानम तोर बल्ले बाज बेजिना पहले जीतू भाई, एक तो श्राइक पर आएगे, आएगे राइट चलिए, हम टॉस के लिए बुलाते हैं जीवन भाई अगला मैश होगा, मुन्दारा वर्सेज सुचिए, सुचिए, सुचिए चलिए, दोनों कफ्ताहन से मैं रिक्वेश्ट करूगा प्रेजेंटेशन एरिया में आजाए प्लीज तॉस के लिए पदारे अभी चित भाई आप भी आजाईए तॉस के लिए आईए मैच शुरू कर जाए श्रीपाल भाई और हमारे MYC टीम के कैप्टन प्लीज पदारे तॉस के लिए गिरिश भाई मुंदरा यूथ क्लब के कैप्टन गिरिश भाई और श्रीपाल भाई से रिक्वेस्ट करूगा कि टॉस के लिए प्रभीन सेर प्लीज आईए प्रभीन जी मेता मुंदरा गाउं के एक जानव माने समाच स्युव crate हमारे गाउं में बहुत आगे है हर चीज में तन मन्द से सेवा करते है गाउ की इनकी सेवा अंडिफाइंड है यह और बिल्कुल देखिए कितना अपना कीमती समय निकाल कर हमारे इस कोमल कप सीजन तीन में उपस्तित है वरकाना के हमारे विश्वस्त है ट्रस्टी है वो भी एक बहुत बहुत अपने आप में बहुत बढ़ी बात है वैसे भी प्रवीन जी महता को कौन नहीं जानता है गिरिश भाई गिरिश भाई यह प्लीज गिरिश भाई तालम तोड़ बलने बाज मुंदा रागाओ के अब बाई-सी के तावर तोड़ भलने बाज गिरिश भाई इनका स्वागति इस सट कौन कॉल करेगा गिरिश भाई आप श्रीपल भाई आप करेंगे श्रीपल भाई कॉल करेंगे हमारी टॉस के बाऊस के प्राउड पार्टनर है इनकी तरफ से टॉस का बॉस कोमल इस दे कॉल कोमल इस टूपल भाई क्या करेंगे प्री कॉट फाल माच ठीके डिसकस कर लीजिए एक ही मौका है जीतेंगे तो आगे जाएंगे, हारेंगे तो घर जाएंगे हम बात करेंगे गिरिज भाई आपका सपोर्ट इस टोड़नमेंट के लिए बहुत ही एहमियत रहा है MYC के आप after all हमारे चीफ है प्रवीन भाई सर क्या कहेंगे अपनी पूरी टोड़नमेंट है आज जो हमने परफॉरमेंस देखे क्या कहेंगे सर प्लीज मैच राट की दिया जल से जल समय की मरियादा को ध्यान में रखते उन दा समय पे आज सब मैच शुरू हुए और सब मैच खतम हुए इसके पीछे अगर कोई PC का बड़ा योगदान है तो सभी टीम कैप्टन्स और टीम प्लेयर्स का थैंक्यू कर भाए घिर्टीम के नम? ऑफाबर स्ट्बाइो और लॉं स्ट्राइक अब गॉरु आत बता दो स्रिपाल भाई त्म मेन नो लौस पहले रह स्टेयर में एक उसे इक पाभाँ और परेशी अच्छी बैटिंग बेनाप्स nurse एतπόud मैं आपका जादा समय नहीं लेना चाहूँगा तयार हैं चार और के मैंचे फटा फटा आप करेंगे अच्छाने तो फिर सारे प्लेयर्स आ जाएंगे तो अल्ड़ बेस्ट जादा समय नहीं अगर हम आच की शिरुगने प्लीज फूड जल्दी मिधिल भाई प्लीज तैंकी शो मच श्री चलिए लाइव एक्शन की तरफ हम बढ़ते हैं तैंक्यू हमारे वीडियो दादा सतीज भाई पूप लेते हैं गौरव ऑन दर श्राइक एक आस्मानी टोला कोई शोट नहीं कोई शक नहीं और नहीं यह होते हैं लक कभी कभी लक काम नहीं करता है और पेर को लगते बॉल फिर से ग्राउन में आच चुकी एक बहुत ही उंदा शोट गौरव ने खेले गौरव हमारे ब अभी जित भाई लाजवब बल्ले बाजी करते हैं जिस दिन इंका बल्ला चला उस दिन सिर्फ यह दौरते रहते हैं और रुकते रहीं क्या खाईगा अब यह बिल्कुल सही गौरव और यह देखिरे हैं इनका बल्ला चला और इस बार गेंड बार्टरी के बाहर साही का च इसा चला कि छे रन बहुती उंदा शौट बहुती लाजवाब शौट गौरव की वाके में जितने तारिफ की जाए उतनी कव हैं 29 रनों का पीछा करना है और अब तक 11 रन बनाए गौरव का बल्ला बहुत ही अच्छी तरह से बोल रहा है लुनावा की टीम यानि की हमारी ये जो टीम है निशीत रूपर इस टीम ने श्री लुनावा यूद गुरूप की टीम ने इस बार सबसे बड़ी प्रत्योगिता है उसके फाइनलिस्ट रहे थे कोमल कप फाइनलिस्ट बनने के लिए बे तयार है स्पार्टन ने तॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का निरने लिया है और चैलेंज किया है मुंदादा यूद कलब को पहले बले बाजी करने का बिना समय गवाई गिरिश भाई और स्पार्टन के टीम जैसे ये मैच खतम होता है आप लोग जल से जल अपने तायम तोड़ बले बाज मैदान पर उतार दीजिए चलिए मैच की तरफ रूप लेते हैं फिर एक बार लेफ्ट हेंड़ बैट्समेन गौरब भाई हमारे स्ट्राइक पे नोन स्ट्राइक पे जितू ये एक बार फिर शॉट फिर वाल ती घुवाने की कोशिश किये लेकिन संपर्थ नहीं हुआ और इसी के बीच में LBW आउट चलिए और क्या बहतर गाना प्ले करें डीजे उदय डीजे यू डीए वाई चलिए पहले और की समाप्ति की गोशणा हो चुकी है और रन हुए है 12-29 से रनों का पीच्छा करना है कौटर फाइनल में दाखिल होने के लिए पहले कौटर फाइनल ने पहुच चकी है टीम चिंतामनी साजरी की टीम जहां एक बल्लेबास ने हाफ सेंचुरी लगाई वो है मयूर भाई तेरा गेंदो में हाफ सेंचुरी बनाई नया इतियास रेकॉर्ड बनाए अपने नाम पर और एक रेकॉर्ड बनाए बोलिंग में राहुल बाय ने हाट्रिक लेकर और इस मुकाबले में टीम लुनावा के लिए मिधिल ने हाट्रिक लेकर अपने नामबर और एक रेकॉर्ड बना दिया एक सांदार स्वाट मार के दो रन दोनों बल्ले बाज कामियाव रहे फिर एक बार घुमाना चाह रहे थे बल्ले से बाहरी की नारा लगा और बॉल जाए विकेट कीपर के हाथ में कोई रन नहीं इस बॉल पे समय की मरियादा को ध्यान में रखते हुए जल से जल सलोदा स्वीम से रिक्वेश्ट है कि थोड़ी पेसे पेसप रख करें अपनी बॉलिंग पे ताकि अगला मैच लास्ट और फाइनल आज का मैच खेला जाए फिर एक तपक खाया और बॉल ग्राउंड के बाहर और अमपायल का इशारा चार तरफ क्या बात है जबर्दस अंदा से स्टोक के ले जा रहे हैं और जबर्दस अंदा से गाने भी बज़ रहे हैं बढ़िया हेट इस बार एक फीलर तैनाद जरूर किया है टोड़्ड तक वरिजन एक रन मिलता हुआ इसी एक रन के साथ कुली मिला कर रनों की संक्या पहुची है 19 से रनों पर और 10 रनों की अवशक्ता है प्रीज़ पानल मैच जीतने के लिए सर 10 रन लेक साइट की दरफ घुमा रहे थे बल्ले से संपर्क नहीं हुआ और बॉलर ने बिट कर दिया कीजिए यहीं पर रहिए जैसे मैच शूरू होता है अपने तारम तोर बल्ले बाजों को मैदान तो उतार दीजिए एक ओफ ड्राइमे शॉट फिल्डर तेहनाथ एक दो रन की कोशिश पूरी करें गए और दो दो रन सफलता पूर्वाक पूरे किये बहुत ही शांदार रनिंग बिटिन दवी के दो बल्ले बाजों की तरफ से चलिए स्कोर बनार आगे बरता हुआ चलिए दो और के समाप्ति के बाद 21 आने वाले 12 गेंदों पर 8 रन की जरूरत बारा गेंदों में 8 रन चाहिए मैं लुनावा टीम को बता देता हूँ बारा गेंदों में 8 रन की आवश्यक्ता जीतने के लिए और कौर्टर फाइनल में कौलिफाई करने के लिए चलिए आगे बरते हैं तिसरा ओर पावर प्ले जल से जल ये मैं शुरू किया जाए प्लीज बिना समय गवाए चलिए जल से जल बिना समय गवाए बारा गेंदों में 8 रन की आवश्यक्ता चलिए बहुत अच्छी नेदार ये गट्टरों के चांसेस थे एक मुक्सान होता था लुनावा को लेकिन बज गए बहुत ही कड़ा मुकाबला है 11 गिंदों में आप 8 रनों की जरूर थे बहुत ही कड़ा मुकाबला है अभी तक कुछ बता नहीं पाएगे जब तक को एक बना श्ट्रोक ना लगे चलिए 11 बॉल में 8 रनों की आवशकता लुनावा को एक आस्मानी तोला बॉल है पीछ के वहाँ पे यहाँ पे फोर दिया जीतू भाई का ये फिर एक बार स्पार्टन के लिए सलोदा के लिए बहुत बड़ा जटका बहुत बड़ा जटका जी हाँ विवान भाई ये ऐसे कैच इस पकड़ने चाहिए क्यूंकि आप पकड़ोगे कैच तो जीतोगे मैच क्या बाद है अब पकड़ोगे कैच तो जीतोगे मैच इस पकड़ोगे तो नहीं करूंगा कुछ सर ने तो मार पड़ेगी और पगार भी कड़ जाएगी सर चलिए एक बार बहुत बड़ी आएट आसमानी तोला बोल को देखना होगा नहीं रोक पाए और बॉल ने बॉलरी लेंग क्रोस कर दी चार रन के चार रन खाते में लुनावा तीम के और यहाँ पे मैच थोड़ा पलड़ा भारी होता हुआ लुनावा तीम का और अब चाहिए आट बॉल में नौ बॉल में तीन रन लुड़ावा टीम जितु भाई और मैं बता दू नौ बोल में तीन रन चाहिए नौ बोल में तीन रन चौती मर्दबा दोल लगा रहे गेंपाट सामना करें बले बाई एक आस्मानी तोला फिल्डर तेनाथ बहुत ही शांदर फिल्लिंग एक रन दूसरा रन लेने को जितु भाई बहुत उम्दा दोले है और यहां पे मैच इकवल अप लुड़ावा के टीम को आप सिर्फ आठ गेंदों में एक रन चाहिए बस एक लिए मैच तो जीती लिया है और चारिकता पूरी करनी है मुंदारा टीम विश्यों अल बेस्ट, स्पार्टन टीम विश्यों अल बेस्ट पूर नेक्श्ट मैच प्लीज आप रेडी रहिए बांडरी लाइन पर आ जाईए प्लीज MYC, मुंदारा, मुंदारा एन स्पार्टन इसी तरह से लुनावा ने एक असान सा मैच जीत लिया है मेनी मेनी कॉंग्रेशलेशन तो लुनावा एन बेटा लग नेक्श ताइम सलदा, चलिए मुंदारा और स्पार्टन, प्लीज चलिए, स्पार्टन तीम, मुंदारा, मुईसी, आपकी पहले बल्ले बाजी है, ठीक है आपके दो तानम तोर बल्ले बाज विकेट पर भेज दीजिए चलिए, स्पार्टन तीम पिल्लिंग मिल्लिंग सब सेट कर दीजिए, जैसे आता है, स्टार्ट कर लेगे ठीक है, चलिए, एक पार जोर दाथ दीजे हो जाए ऊचलिए, पार जीजे हो एक है जैसे हो जैसे का सुड फार्स दीजिए, एक है कि आपको थेखे थेंग यू डीजे थेंग यू निजे थेंग यू थेंग you thank you thank you thank you विक्रान भाई यहां कई भी यो स्टेज के वाँ पर पोच जाए प्रेजेंटेशिय नहीं रहे कि हम पर आए प्लीज विक्रान भाई चलिए जल से जल हमें मैच सुरू करना है सलोधा का एक मैच पहले का बाकी है राइट सलोधा टीम ने ने दिया ना सबका एक बाकी है शायर एक मैच बाकी है राइट प्लीज चेक करके अभी जी पाई एक मुझे बता है यह किसका मैच बाकी है विकास सनी एक मैच पेंडिंग है क्या सलोधा स्ट्राइकर्स यस यस प्लीज रुख जाई जल्दी दो तारम तोड़ बल्ले बाज MYC के विकेट पे थैंक्यू टीजे दो मिन टीजे सलुदा स्ट्राइकर्स सलुदा स्ट्राइकर्स का जो सेकेंड मैच ना उसका मैंनो तो मैच फेंडिंग है चलिए मैं मेरी family मेरी मम्मी और वाइशाली बावी और मंता बावी से request करूगा जल से जल कोमेंटरी बॉक्स में आजाए CAPLEANS मैं रीक्वेश करूगा मेरी family से सब काम धिलना चोड़ के प्लीज कोमेंटर बॉक्स में आजाए CAPLEANS सार जी बाहर आजाए contamination ये 네요 सब घन को है चलिए को सोब कि चलिए मेच्छ शुरू हो रहा है कि लुनआवा टीम रिक्वेस यह और कमेंट्र पुक्स के सामने आ高श कि biz excel कि लुट्व लुट्वा ट्व मत्मीर है है चलिए मैच शुरू कर रहे हम तारम तोर वल्लेवाज मुंदारा यूथ क्लब के अपने आ चुके है और विवान भाई स्पार्टन के फिल्लर तेनाथ हो गए है बॉलर पे चलिए सलोडा वर्सिस देशुडी स्स जिवाय में मनुझ भाई मैन अफ दमाच जी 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 बॉलर नें बॉलर नें मनीच भाई प्लीज पदारे स्वरी बॉनिच भाई फ्लेयर मैन अफ दमाच ट्रोफी हम प्रेजेंट करें मनुच के लिए जुर्दा तलिया मनुच अब फाइनल इसके जो प्री कौडर फाइनल मैच खेला गया इसका मैन अफ दमाच फ्लेयर फ्लेयर डिजाइनर हाउसवेर एक स्पेशल बॉटल जो है बीपीए फ्री बिग हाईड्रो इंसुलेटेट वाटर बॉटल प्रेजेंट की जा रही है जिसने हैट्रिक ली मितिल भाई प्लीज आईए प्लीज आईए मितिल भाई इस आर फ्लेयर मैन अफ दी मैच मितिल बहुत ही शांदा रणिंग बिटिन दविकेट बहुत ही शांदा रणिंग गिरिश भाई की और मितिल बहुत चा रहे हो यह एज में नाम अपना और अपने टीम को और समाच का लेके जा रहे हो यह एज में और मितिल वो बॉलर है जिसने पाच बॉल में पाच सिक्ष भी खाए बड़ उसके बाद जो कमबैक किया है मुझे लगता है मितिल ने वो दिंट लागे आजते सब्सक्राई है सब्सक्राइब कर देना मितिल बोलना थो पड़ेगा है मितिल बोलना पड़ेगा कि मितिल अफ पुरेक लेक पर यह ज्यादा अच्छा के डलते हो लेक कर द न बॉन मिथिल के लिए जिस गेंद्वास ने पहले पाच सिक्सिस का है लेकिन आज उनकी पर्फॉर्मंस बढ़ चड़ कर बोल रही है जोड़ार जोड़ार तालिया मनीश भाई प्लीज आए एक फार्मिली फोटोग्राफ तो बनती है थैंक यू श्री मिथिल आईए मिथिल आईए फ्लेर मैन अफ़ दमाच है मिथिल जिन्नोंने है ट्रिक ली इस सीजन की दूसरी है ट्रिक और उनको यह मैन अफ़ दमाच का स्पेशल प्राइज दे जाए थैंक यू सो मच निलेश भाई मनीश भाई जिघर से ओवर टू यू थैंक यू चलिए मैच की दरफ रुख बढ़ाते हैं शांदार कट करने की कोशिश हुई लेकिन बल्ले से संपर्क नहीं हुआ गेंजा पची सीरी विकेट कीपर के हाथ में अब तक का स्कोर क्या है पांच बॉल आट रन ओके आ चलिए पहली ओवर के समापती के बाद स्कोर हुआ है आठ विद दा लॉस ओफ जीरो विकेट कल हमारा अहिंसा गुरूप कोमल कप 2019 का कल आखरी दिन है आप सभी जो टीम हारी भी है मैं आप से रिक्वेस्ट करूगा कि आप देखने आईए मैच सभी का स्वागत है कल आखरी दिन कोटर ए और बी गुरूप का प्री कोटर वाकी है कल सुबह पहले वो होगा उसके बाद में कोटर कल के पूरे मिला के 10 मैच होगे आज हमने कम समय में जी सिसाफ से टीम ने सपोर्ट किया है आज हमने 11 मैच पूरे किये है सुबह साड़े आठ वजे एक्जेक आठ पैतीस को आठ चालिस को मैच स्टार्ट हो गया था बॉलर्स नेम प्लीज वहोती शानदार लेक की दिशा में घुमा दिया है और बॉल सेडियम के बहार अमपायर का इशादा दो रन दो रन डिक्लेर जोन चलिए स्कोर बरता हुआ 10 रन बॉल हो चुकी है एक बॉल चलिए अगे बरते हुए बॉलर नेम क्या बताया बहुती शानदार काट ओफ की दिशा में वन बाउंज एंड दो रन दोर के तूरे की है शायद आपको अभी जीद भाई पता नहीं है आज विशाल भाई को बड़े है पताएं? ओके चलिए एक आस्मानी तोला देखना ये होगा एक दम आसान सा सिंपल सा कैच फिलनर के हाथ में और गिरिश भाई एम वाई सी के पैविलियन लोटते हुए नए बल्ले बाज आपका नाम सर कोशिक भाई कोशिक भाई हमारे नए बल्ले बाज कोशिक भाई बुना वाले चलिए मैच का रूप लेते हुए गिरिश भाई फिर पैविलियन की तरफ लोटते हुए अच्छा श्ट्रोक था लेकिन श्ट्रोक में मेरे जिस साब से वो ताकत नहीं थी कोई बात नहीं कि दिश भाई वेल्कम बैक टू पैविलियन वेल डाइन जिगर भाई बहुत बढ़िया फिर एक बार पिछे की तरफ मार दिया है डिकलेर जोन में देखना होगा अंपायर का इशारा लेसे एक ही रन डिकलेर है वन रन डिकलेर डिकलेर जोन में बॉल जा चुकी है अंपायर का इशारा एक रन चलिए मैच का आगे रूप लेते हैं भव्य भाई हमारे स्ट्राइक पर सामना कर रहे गेंद बाज को स्कोर हुआ है बारा समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हैं जल से जल ये मैच पूरा कीजिए और इसी दिशा में अंपायर का इशारा आउट भव्य फिर से पैविलियन लोटते हुए और हमारे नए बैट्समेन जीगर अब लड़ेगे जीगर भाई और कोशिक भाई देखना ये हैं एमवाईसी कितना तारगेट स्पातन्स की टीम को दे सकती है अभी फिलाल कुछ कहा नहीं जा सकता है क्याकि दूसरा ओर चल रहा है और स्कोर हुआ है तेरा रन जीगर सामना कर रहे लेक की दिशा में घुमा दिया है विकेट की पर तेनाथ भाग रहे दोनों वल्लेवाज जीगर और कोशिक एक रन से संतुष्ट पीछे जा बटा आपको यहां ही बैटना है आपका बले सातों में चे आप तो मॉनिंग से आने वाले ना से रंग को बता है निलेश भाई यह सबसे पहले ग्राउंड पर आते निलेश भाई ऐसा होता है कि कुछ लोग होते हैं जिनको हम समय नहीं देते हैं उनको जब मैं शुरू होता है तब उनको यहां पर आना है और आखरी जब शुरू किया है हाथ पकर के तो खतम भी करना है हाथ पकर के अभी जीत भाई क्या बोलते हो बिलकुल से और निलेश भाई का सपोर्ट वो तो अनकंपेरेबल या अनबिटेबल है जी चौदा रन दो और चौदा रन समापती हो गई है तीसरा और पावर प्ले बॉलर का नाम कीरती बाई सामना कर रहे है जीगर एक बार लेकी दिशा में कुमा दिया है कैच मीस कर दिया यहां पे और यहां पे और रन आउट होता हुए जीगर बहुती शान दार बॉलिंग बहुती शान कि बाकरी में तरिफ करना चाहूगा बहुती उंता खेल रहे बहुती उंता खेल रहे है जारा इस चार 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 और है तो आज को दोजिखे घुटाए घरखुव से मने कि आज बोला पवर भिक जालना की यह जो जो चल्ब तेंक्यू डीजे चलिए फिल्लिंग में फिर से आगे पीछे किर्थी भाई दूसरी मरते बाद दोड लगा रहे हैं सामना कर रहे हैं कोशिक एक फुल टॉस डिलोवरी बाहर की तरफ गई मिस हुआ विकेट कीपर से अमपायर का इशारा वाईड और एक रन दौर के लिए जिरो बॉल में इंको दो रन मिलेगे बहुत ही उमदा आखिर में चोटी ओवर की पहली बॉल में कोशिक सफल रहा एक छका चुड़ाने में ला जवाप तेंक्यू डीजे इसी चीज का इंतजार था कफ़से शान बेटे दे मायूज बेटे एमवाईसी के सारे पियर्स इसी चीज का इंतजार था दूसरी बॉल आस्वानी टोला, छोटा आस्वानी टोला बहुत ही उंदा फिलिंग, बहुत ही उंदा फिलिंग बहुत ही शानदार ठो, विकेट की बहुत ही अच्छे से कलेक किया एक रंट पुरा कर पाए और स्कोर बरता हुआ, 27 अफ्टर टू बॉल्स उर फोट और चलिए चार बॉल और बची है मैयूर भाई थोरी बॉलिंग फास कीजी सामना कर रहे है जश 27 रन यह लगया लेकिन एज लगा और यहाँ पे मिस तेख हो गई दोनों प्लेयरों में कैट छुटा और जहाँ पे विकेट था वहाँ पे दो रन दोड़ने में एमबाई सी के दोनों प्लेयर दोनों बल्ले बाद जश और कौशिक सफल रहे इसी के साथ स्कोर वरता हुआ 29 रन और आकरी ओवर की तीन बॉल उची है चलो मैं आपको बता दूँ युट जश कबसे एक शॉट की ट्राइ कर रहे है शॉट की बल्ले से संपर्थ नहीं हो रहा है देखना है कि आने वाले तीन बॉल में संपर्थ होता है कि नहीं नहीं फिर एक बार नहीं हुआ फिल्डर तैनाथ और बॉल गई अंपर का इशारा स्कोर बरता हुआ तीस रन और आखरी दो बॉल इसी लिंग की चलिए जल्दी करें प्लीज तो रफास कीजिए देखना है कि ये मैच समय पे पूरा हो पाच्वी मर्तबा दोट लगा रहे बहुत ही समझदारी लिखाई जोश ने बहुत ही जोरदर समझदारी दिखाई वाइट का इशारा स्कोर बरता हुआ चलिए कल पहला मुकाबला खेला जाएगा ठकड़गर जाइन चैलेंजेज वर्सिस बीनमाल इनके बीच पहला मुकाबला खेला जाएगा सब परता हुआ लेकिन बहुत ही उन्दा फिलिंग चलिए लाश्ट बॉल स्कोर हुआ है ठर्टी टू चलिए लाश्ट बॉल मयूर भाई लाश्ट बॉल सामना कर रहे है कोशी देख रही है होगा क्या रंग लाता है एमवाईसी के लिए आखरी बॉल अखिर में ये रंग ला दिया कोई मौका नहीं कोई चांस नहीं स्पाटन को रोग नहीं पाए और आखरी बॉल में कोशी ने छक्का जारते हुए लक्ष दिया थर्टी नाई रंस का बहुत ही उन्दा पारी अभी जीद भाई उन्दा दो छक्के जड़े है कोशीक ने आखरी ओवर में क्या कहे गया सर विल्कुल सही बड़े ही आत्मविश्वास के साथ अंतिम्चन तक बहुत अच्छी बल्ले बाजी की कोशीक ने दो बड़े प्रहार किये और यही टर्निंग पॉइंट ऑफ तर गेम रहा और आकरी गेन पर जब भी आप 6 मारते है आपका मनोबल बहुत ही पॉजिटिव रहता है यहीं कि सकारात्मक रहता है और यहीं सकारात्मक रवया टीम MYC की तरब से हमें देखने मिलेगा सावलता स्पार्टन, श्रीपाल भाई, फटा और बैट्समन देखी MYC से रिक्वेश्ट है जल से जल लोगने मेलिंग तहनात किजिए स्पार्टन से रिक्वेश्ट है त्यों तारम कोर बल्ले बाच अपने में मैच शुरू करना है थर्टी नाइन टू विन है तीन मिनिट में मैच शुरू करना है MYC गिरिश भाई फटा फिल्डिंग लगा दीजिए थर्टी नाइन टू विन MYC के गिरिश भाई और स्पार्टन के कैप्टन को मैं बता दू अपने हाथ में सिर्फ और सिर्फ पन्रा से अठ्रा मिनिट है अभी तो जल से जल मैच शुरू किया जाए प्लीज थैंक यू चलिए स्पार्टन के दो तारम तोड़ वल्लेवाज पीच पे वेज़ दीजिए जिरिश भाई से जल से जल अपने इग्यारा सेनिक तेनात कर दीजिए बॉलर पे ये भी एक टाइप की जंग होती है मैं आपको बता दू नो डाउट ये स्पोर्स है लेकिन ये भी एक टाइप की जिवर भाई होती है जीतना होता है सामने वाले को हराना होता है हम कितने भी भाव से खेले विकर सर साथ मेरे ये ना आप इधर से भाई है ना कामेरे के दर फाई है ना जीतना है और सामने वाले को हराना है तो ये भी एक टाइप की कोल वार है जो हम ताकत दिखाते हैं मैच खेल के नहीं कि सामने वाले को नुकसान पहुचा के तो ठीक इसी तरह से MYC ने अपनी ताकत दिखाई है और जड़ दिये 38 रन और लक्ष दिया है स्पातंग टीम को 39 का देखना ये होगा कि आज का ये आखरी मुकाबला क्या रंग लेके आती है क्या ये शाम जब सूरच धलेगा तो देखना ये है पातंग का सूरच धलता है कि मुंदारा का सूरच जड़ता है जब सूरच धलेगा तो विशार भाई की बड़े की पार्टी कितने बज़े से शुरू की वह सबना चाहीँ है मैं विशार भाई से पूतना चाहूगा, इस मैच के बारे में आपका क्या खायल है, अभी तक का? देखते हैं अभी कौन जीता है, लास्ट बॉल तक कुछ नहीं बोल सकते हैं सही का, ये बहुत सही का, the match is never won, kill the last ball is bold, थलिए, मैच का रूप करते हैं MYC बॉलिंग कौन करेंगे पहले? चीराग बाई स्ट्राइक पे है अक्षे और नौन स्ट्राइक पे है मितेश, चलिए पहली मरतबा दोट लगा रहे हैं MYC के तालम तोड़ के इंदबाज सामदा कर रहे हैं तालम तोड़ बजले बाज, अक्षे बहुत ही उम्दा बॉल, बहुत ही उम्दा बॉल ओवर टुई अभी जित भाई जी हाँ पहली ओवर की शिरुवाद चिराग भाई ने की और बहुत ही तगड़ा मुकाबला हुगा आखरी गेन तक ये मुकाबला चलेगा यही हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं पहली गेन पर कोई रन नहीं टारगेट रखा गया है 49 रनों का बहुत ही बढ़िया कैच अक्षे होंगे आउट वोड़ट कैच सुंदर अप्रतीब मैं आपको बता दू मुन्दारा किसी से कम नहीं जब हम अपने आप पे आजाते हैं तो फिर पता नहीं क्या करते हैं तोड़ा सा। में ताकत की जरूरत लग रही थी जो एकदम बॉंट्री के किनारे कैश पकड़ लिया और एक बरा नुक्सान अकशे के नाम से स्पाडन्स को जिलना पड़ेगा यह बिल्कुर सही का आपने क्योंकि स्टोक बहुत अच्छा खेला जरूर था लेकिन मैदान में कहीं आज हवा नजर नहीं आ रही अगर यह हवा होती तो शायद ग्रिन इजीली ट्रावल हो जाती थी अक्षे की बहुत ही नीचले हिस्से में लगा इसलिए गेंद अपने नतीजे पर पहुची नहीं सुरक्षित फिल्डर के हाथों में आई सही काभी जी जी अपने लेकिन हवा की बाद ऐसी है कभी भी हमको किसी में निर्वर नहीं देना चीए शौर्ट में वो दम होना चीए हाँ हवा मिल गई तो वो अपने शौर्ट में एडिर वैल्ली हो जाएगा वाइड बॉल अंपायर का इशारा वाइड बॉल चलिए देखते हैं स्कोर जा पहुचा है एक रन गेंद हो चुकी है दो बहारी किनारा शाहिद लगा देखना होगा अंपायर का इशारा यस बहारी किनारा लगा एक रन दोनों बल्लेबाज निकालने में कामियाव यह सिर्फ दो रन और विकेट गिरा है इस ओवर में मात्र एक बहुत बढ़िया गेंद, बहुत अच्छी गेंद सीधे ब्लॉकों में करने की कोशीश और बहुत बढ़िया रनिंग बिटून दो विकेट क्या बात है, गुड रनिंग बिटून दो विकेट बहुत अच्छी रनिंग बिटून दो विकेट मितेश और अमित की कल सारे मुकाबले ठीक सवा आठ बजे शुरू होंगे आठ बजे चले पंदा मिट पहले शुरू करेंगे हम आठ बजे सारी टीमें जल्दी अपने निर्दारित समय से पहले पहुँचे पहला मैच केला जाएगा ठगडगड जैन चैलेंजर्स बनाम जै गुरुदेव बिनमाल की टीम दूसरा मुकाबला केला जाएगा सतीमाता खिवांदी और कॉस्मोस बाली ये पहले दो मुकाबले होंगे इसके बाद कि जो सारे मुकाबले रहेंगे उसके बारे में आपको वाटसप के माद्यम से अपडेट किया जाएगा बूम बूम स्वागत है चले एसी के साथ और पहले और के समाप्ती रन होए है छे और अटारा गिंदो में ते तीस रन की जरूदिए ज़रुदे हैं कि ग्यारा की आउसेट से इस पर समय अमारी साथे स्कोर सनी बता रहे यहार ओर में ग्यारा रन बनाएंगे तो अठारा गिंदो में ते तीस रन बना सकते हैं जल्ली करें इजाधा समय ना ले प्लीज डेटे स्टार्ट डवाच काका ग्यारा गिंदे ते तीस रन सरी अठारा गिंदे ते तीस रन ग्यारा की असद तेरी कुट रिशब कल तले रिशब कमेंटे सिख जाएंगे कोई टेंच आजाओ रिशब आजाओ कौशिक मैन फ्रम फूने कौशिक मेता सामना कर रहे सामना कुन कर रहे है श्राइक पे मितेश एक सामना कर रहे हाफ मेंगे दूसरा बड़ा जटका स्पार्टन्स को स्पार्टन्स को बहुत बड़ा दूसरा जटका चलिए समय की मरियादा को ध्यान ने रिखते हैं गिरिश भाई जल से जल शुरू की थिये और जल से जल हवाई टाटोला खेला जरूर था लेकिन सीधे फीलर के हाथ में सुरक्षित हमारे की रिवर स्वीप के की करल मैंने इनकी बल्लेवाजी देखी है रिवर स्वीप में सीरियसली जो ताकत है अनवीटेबल मज़ा आगे आपकी इनिंग देखे सरी ये ताकत रोज प्रैक्टिस करने से आती है सर इनके पास ताकत, इंटलिजन, जबर्दस है ये अब हमारे कोमल कप के बारे में बात करेंगे प्री कॉर्टर फाइनल मैच है स्कोर हो चुका है सर छे रन छे रन बढ़ाइट करने की कोशिश अमपायर का इशारा एक रन डिक्लेर जोन चलिए, आज का ये आखरी इनिंग और आखरी मैच 16 गेंदे 32 रन की जरूरत 22 रन की जरूरत कल सवेरे 12 हवाई फाइर किये थे यहाँ पर दो तीन गेंदे ये पास्तानी टोला देखना ये होगा एक असानी सा कैच और तिसरा मरा जटका स्पादन्स की टीम को यहाँ पर आप मैच बहुत ही तफ होने लगा स्पादन्स के टीम के लिए और मैच थोड़ा सा जुकते हुए MYC मुंडारा यूथ कलब के पक्ष में जा रहा है यही स्पिरिट अगर MYC आने वाली बोलों में दिखाए तो यकिनन MYC की टीम जिरू जित सकती है लेकिन अभी विशाल भाई ने बोलाता कि मैच इस नेवर वन तिल दे लास्ट बोल इस बोल आखरी बोल तक हमें वेट करना है दो पिन सिक्स लग गए तो मैच पूरा का पूरा बदल जाएगा बस स्पादन्स की टीम को एक प्लियर को यह चमतकार दिखाना होगा अफसाइड के दाब ड्राइव किया है थर्मेंग की दिशा में और यहाँ पे अमपायर का डिसिजन दो रन अप चाहिए पंदरा बौल में 14 बौल में 30 रन राफ कीजीएगा 14 बौल में 30 रन की जरूरत स्पादन्स को जीकने के लिए में क्रिफार करने के लिए एक ओफसाइड में गुमादिया है शौर्ट को टेकना यह होगा चार रन बहुत ही उम्दाश शोर्ट और अब चाहिए तेरा बॉल में 26 रन तेरा बॉल में 26 रन राइट चलिए एक सिंपल सासा निशा शोर्ट मारा है एक रन लेने में दोनों बल्ले बाच काम्याब और इसी ओतरह से दो ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर हुआ है 14 रन और दो ओवर में अब चाहिए 25 रन 12 बार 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 25 रन तीसरा ओवर ये पावर प्ले ओवर है स्पाटांस की टीम को में बताना चाहूगा इस ओवर का जादा से जादा फाइदा उठाए और इस ओवर में कम से कम 12 से 15 रन निकाले तब जाके आप शायद चौते ओवर में 10 रन निकाल पाएगे चलिए पावर प्ले ओवर शुरू हो रहा है देखेते हैं क्या रन लाती है स्पाटांस की टीम के लिए ये पावर प्ले और M.Y.C. कितने शक्षम होते हैं बल्लेबाज को रोकने में कि पावर प्ले का बल्लेबाज को रोक लगाते है या नहीं हमारे बीच A.B.J.S. के मालिक भैरू जेर आये है बहुत बड़ा योगदान रहा है उनका इस टूनामिन में तन, मन, शाम, दन, भेद सब लगा दिया है इंदोंने क्या बात है स्वागत है आपका भरू भाई आपका दिल से स्वागत है बारा गिंदों में पच्चीस दिल की जरूरत क्या बात है भाई आपका स्वागत है लुकें बाई सा एक और क्या बात है बख्ष में ये मैच घुनता हुआ धैरू के आने से मैंने अभी अभी बताया यह तिक नहीं है कैस लिया है बहुत ही उम्दा कैस बहुत ही उम्दा कैस ऑंपिटेबल एंड रियली अनस्पेक्टेबल उम्दा कैस देखिए रीपिय में हम देख रहे है यह वही कैच है जो मुझे फिर से एक बार 1983 वर्ल्ड कप की याद दिला रहा है कपिल जो भाग रहे तो वो कैच लेकले सर्वी में रिजट का और इसी तरह से यह कैच भी लिया गया और बॉलिंग में कपिल ही कर रहे है क्या बात है वाँ सुन्दर सुन्दर अब चाहिए ग्यरा बॉल में 25 जी चलिए मेच की तरह पॉल फले का दूसरा बॉल ये बहुत ही उपर बॉल अमपायर का एक वानिंग का इशारा वन वानिंग का इशारा क्या बाद है कपील भाई ने पहले दस बॉल में 25 रन पहले मुकाबले में उन्होंने सिफ एक रन देकर दो विकेट लेते ये टर्निंग पॉइंट था और इस प्री कॉर्टर फाइनल मैच में भी इनकी बॉलिंग पर नेवर करेगा मैच का पूरा रुक मैच का पूरा नतीजा दस बॉल 25 रन एक और साइड ने गुमा दिया बहुत ही लाज वाफ शॉट देखना ये होगा कि बॉल रुके की नहीं रुके बॉल नहीं रुकी अंपायर का इशारा चारल बहुत रुमदा अनेश्पेक्टेड अन्पिरबल शॉट बाए दा बैस्वन ओस पाइडन टीम चलिए अब चाहिए नो बॉलों में 21 रन राइट अब भी भी एमवाई सीचे जीता नहीं है सर आपके फैन फॉलोंग बढ़ रही है दिन बादिन दिन बादिन फैन फॉलोंग बढ़ रही है सिर्फ नो गेंदे बच्चे प्रीज राइए नो बॉल में 25 रन और ये इसी तर संपर का आउट आगे-ागे मारना चाहा लेकिन बल्ले से संपर्ट नहीं हुआ गेंज आप पहुची विकेट कीपर के हाथ में और विकेट कीपर ने कोई वाका नहीं छोला और सीधा स्थम्पिंग करके स्वादं के बल्लेवाज को फिर से पैवली में भेजते हुए आड़ बॉल 25 रन 24 21 रन 21 रन से आड़ बॉल 21 रन चलिए श्रीपाल अगर नाइगान पर रहते तो शायद कुछ करिश्मा करते शायद कुछ जादू करते लेकिन ऐसा नहीं हुआ श्रीपाल तुए स्टंप आउट और चोटे विकेट का फतन यह देखे क्या बहतर इन विकेट के पीछे गिरिश बाई गिरिश बाई ना क्या बात है गिरिश बाई लव यू बहुत जबर दस मतलब पलग जपेकते ही आपने विकेट ले लिया सुन्दर चलिए 8 बॉल 21 रन सर्दोनी से भी फास्ट है देखना यह होगा लेकिन बल्ले से संपर्ट ने हुआ क्या बात है कपें भाई साथ बॉल 21 रम थोड़ासा थोड़ासा एमवाईसी के पलने में जुखता हुआ अभी तक मैच पुरानी हुआ हमें बात नहीं भुलनी चीए विशाल भाई की दो सिक्स लग गए तो शायद यहाँ पे एमवाईसी को भी एक करारा जवाब जेना पड़ेगा पिछला वर्ल्ड कॉप हमें याद आता है काल्स ब्रेट्वेट थे बैटिंग करने के लिए पूरी दुनिया में किसी को ने लगाता है कि वेस्ट एंडी जीतेगी लेकिन उन्हें चार तगड़े सिक्स मारे तो यह उदारेन है सावलता स्पार्टन की तीम के लिए हमारे कोमर कप के MSD यानि की गीरिश भाई ने विकेट लिया, स्टमपा उठ लिया, वेल डन चलिए, आखरी ओवर रंच आईए 21 जल से जल अपने नए बैस्पेंग को बेज दीजिए सिर्फ छे बॉल बचे है और रंच आईए स्पार्टन की तीम को जीतने के लिए 21 हमारे वीच भैरुबाई मौजूदे में भैरुबाई का अहींसा गुरुप प्रेजेंस कोमल कप 2019 सीजन 3 में तेहदीर से स्वागत करता हूँ भैरुबाई आप क्या कहना चाओगे इस टूर्णामेंट के लिए देखो आपको बोलना पड़ेगा आपके गाउ की टीम खेल रही है आप एक बहुत थी शक्षम उबर के सितारे आ रहे हो हमारे वीच भैरुबाई गया गया एक और बड़ा जटका स्पाधन की टीम के लिए अब चाहिए पांच बोल में 21 रण जो ना मुम्किन तो नहीं लेकिन मुश्किल जरूर है भैरुबाई भैरुबाई आपके भैरुबाई के आने के बार आप आओ तो सही यहाँ पर भाग खादे हो पॉलर जीम प्लीज पॉलर का नाम क्या है सर डवल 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 जी जी एसेंस जैम्स के डवल बाई बॉलिंग पहली गेन पर विकेट मिला पाच गेन पर 21 रण की ज़रूरत यहाँ पर मिस कर दिया एक स्टंपिंग और दोनों बल्ले बाज एक रण लेने में कामियाद अब चाहिए चार बॉल में 20 रण जो मुश्किल नामुम्किन तो नहीं लेकिन मुश्किल जरूर है हमारे बीच हमारे छोटे वी करान चलिए गर पे चलिए चार बॉल यह एक बॉल काफ़ी उपर से गई अभी जीत भाई अब तीन बॉल में तीन छक्के भी लगे तो भी अब यह मैच नामुम्किन है नो या कुछ गया तो एक बात अलग है बाकी चलिए आखरी तीन बॉल मुझा अब लग रहा है और यह बहारी किनारा बहुत ही सुन्दार और छे रंग जर दिया असपार रंगे बले बाजने छे रंग दो बॉल में चोदा रंग की जरूरत दो बॉल में चोदा रंग की जरूरत बिना समय गवाई मैं आम वाई सी के टीम से जल से जल मैच शुरू करे मैं विनंती करता हूँ चलिए दो बॉल चो दादा लास्ट बॉल और तीरा रनों की जरूत यानि काउटर फाइनल में पहुचेगी डूसरी टीम जिसका नाम है अब भी भी नाम लेना बागी है अब चाहिए एक बॉल बारा रन और एक रन दिक्लेर दो रन हो गए दो रन हो गए जी हाँ एक बॉल एक बॉल ग्यारा एक बॉल ग्यारा एक बहुत एक बड़ा शोर और यहाँ पे छेरन MYC जित्ती हुई बहुत बहुत बढ़ाई MYC को और बेटर लग नेक्स टाइम स्पार्टन की टीम को बहुत बहुत बढ़ाई थैंक यू सो मच राकेश भाई थैंक यू सो मच चलिए प्रकाश भाई थैंक यू सो मच प्रकाश भाई थैंक यू सो मच चलिए मैं रिक्वेश करूगा एक बार एक दो मिनिट के लिए आप सब MYC, MYC और स्पार्टन, अम्पायर, कैमेरा मैन, फोटोग्राफर दो मिनिट के लिए स्टेज के बापर आ जाए रहे, केको है, लालो है चलिए, दो मिनिट, MYC, MYC, MYC और स्पार्टन, अम्पायर, फोटोग्राफर, कैमेरा मैन एक बार सेलिब्रेशन के लिए आप यहाँ पर आ जाए, प्लीज, विशाल भाई, विशाल भाई, जहां कई भी योच स्टेज के बापर आ जाए चलिए, अम्पायर, राकेश भाई, विशाल भाई का आज बड़े है, हमारे बड़े भाई का, तो एक केक कटिंग सेरमनी रखिए, स्पार्टन्स के टीम, सभी लोग, कैमेरा मैन, विडियोग्राफर आप भी आ जाएए हमारे रिवर स्वीप के दादा, एक बार आप आ जाएए प्लीज अपका नाम सर्थ, रवी भाई हमारे अहिंसा ग्रूप के कमेटे के बड़े भाई, विशाल भाई का बड़े है, तो हमें एक सेलिबरेशन दख रहे है, प्रकाश भाई प्रकाश भाई, प्रकाश भाई स्टेज के वहाँ पे आ जाए प्लीज पकिया भाई, एक बार स्टेज के वहाँ पे आ जाए प्लीज, पकिया भाई, प्रकाश भाई चलिए Spartans की team Spartans की team से request करूगा दो मिन्ट के लिए रुख जाए प्लीज के cutting ceremony हो रही है आपसे request कर रहा हूँ चलिए Mundara Youth Club से मैं request करूगा आगे आजाए DJ प्लीज चलिए प्लीज आईए विशल भाई आईए Spartans की team से request करूगा Spartans की team 2 मिन्ट आजाए सर SPARTAN team MYC प्लीज आगे आजाए Šृिपल भाई और पूरी team प्लीज आईए रभी भाई आँए कपी भाई कपी भाई प्लीज आगे आईए कपी भाई प्लीज आगे आईए शृिपल भाई सावलता स्पार्टन सलिए चलिए रभी भाई यहां के लोक्ते क्लियर है जो डेली खेलते हैं उनका भी सवागत करते हैं जी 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 टृबने खाह्मिली है नहीं है विशल बाई मेरे मम्मी विकरान बाई जिन अर्गराइज किया है और दोनों भाविया और में आई आइए सर उसार आई चलिए है तो ऑप सब्सक्राइगे अब बूस्त कर रहा है अगे प्लीज प्लीज फ्लीज है आई आई यह सब प्लीज आई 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 जोड़ना तले है विशाल भाई जनन गुन के आपको बहुत बहुत शुप काम ना है आईसा गुर्प के माध्यम से यह पहली बार हम बड़े सलिबरेट करें विशाल भाई का लाइव और सब लोग देख रहे हैं विशाल भाई का बड़े इसी तरह से आप और आगे बढ़े और बहुत सारे सक्सेस आप प्राप्त करें वाहा अजय काची अग बहुत सारे सक्षा अगे अगे आगे प्राप्त करें अगय जाँ बदें आगे इसी प्राप्त कि वाह इसी तर्ण बवाद बार बार दिल ये कारे थैंक यू थैंक यू विशाल भाई विशाल भाई विशाल भाई विशाल भाई विशाल भाई अब आज के दिन का final man of the match, flare man of the match toffee हम present करेंगे Thank you everyone for celebration of my birthday Yes, thank you, thank you so much and one second happy white day Vishal भाई हम flare man of the match की toffee and special gift प्रेजिट करने जा रहा है MYC, MYC प्लीज आए, MYC, MYC team प्लीज आईए MYC, MYC team, कपिल भाई, कपिल भाई, गिरिश भाई प्लीज आगे बतारे आगे बतारे प्लीज श्रीपाल भाई भाई टीम सर, अक्षे भाई, तोड़ से, क्या मैं ना MYC पुरी टीम आईए, प्लीज कपिल भाई, गिरिश भाई, प्लीज आईए गिरिश, अप्लीज, सरी, गिरिश में, आईए प्लीज श्री, श्री, चली, Man of the Match विकरन भाई, इनके शुबातों से हम प्रेजेंट करें फ्लेर, Man of the Match, ट्रोफी, हमारे Man of the Match के प्राउड पार्टनर और फ्लेर, डिजाइनर हाउज वेर की दरसे ये स्पेशल गिफ्ट या, थैंक यू सो मच्छ, फ्लेर, डिजाइनर हाउज वेर की दरसे ये स्पेशल बाटल, बीपीए फ्री और होट इनकोल, बीग हाईडो, इंसुलेटेड वाटल है ये यह special gift जा रहा है the man from Pune please आईए sir, kaushik ko जाएगा man of the match का यह prize Zordar Taliyah man of the match की यह toffee and a special gift please आईए come on Zordar Taliyah quarter finals में प्रवेश कर चुकी है team MYC जी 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 thank you चली अक्षे kaushik भाई yeah thank you kaushik भाई हम बात करेंगे आपसे Pune से यह tournament किलना है और क्या जानदर performance आपके team के लिए बहुत इस सई performance कैसा फिल हो रहा है sir आपको बहुत अच्छा it's very good to perform on the team and it's all the team support team support और इस पूरे tournament की बारे में क्या कहेंगे आप इस team को बिलॉंग कर रहें जो हमारी good organizer है विकरन भाई इनकी team में बहुत अच्छे से organize किया है very well maintained and the umpires also very good and the coordinating team is also very good thank you thank you so much kaushik it is indeed a pleasure to have such a good player so thank you so much हम मिलेंगे कल ठीक 8 बजे इसी मैदान पर कल का दिन होगा आखरी आज के दिन दो टीमे कॉटरफायल में पहुच चकी है चिंतामनी सादरी टीम लुनावा टीम और अब इनके साथ जो तीसरी टीम पहुची है वो है MYC की टीम आज के दिन का केल यही समाफत होता हुआ मैं अभीजीत और मेसा जिगर भाई हम लोग साइन आफ करें मिलेंगे कल ठीक 8 बजे इसी प्रबोधन कर क्रीडा भवन में तब तक के लिए मजा लीजे क्रिकेट के लिए और आपको सुरक्षित रखेए द्यान रखेएगा कि तोड़ा सा भारत में थोड़ा माहोल तोड़ा सा गड़वड़ी वाला है तो आप सतर्क रहिएगा जो आमनागरी के ओपली सतर्क रह गया जैहिन थैंक यू